येस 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 गाइज वेरी वेरी गुड आफिनून कैसे है सबी लोग और क्या आम सबको मेरी आवाज आर ही है वेल्कम यू आल टू अन अक्याडमी सी ए इंटर गुरूप टू चानल येस गाइज चलिए तो दोसों फाइनली वो दिन वो घड़ी आ चुकी है जब हम करने वाले है ए ए एफ एफ चाप्टर नमर टू पब्लिक फाइनांस का फूल रिविजिन वैसे मैंने सोचा दे विटा कि हम इस सेशन में चाप्टर टू और चाप्टर टू दोनों को करवा सब्सक्राइब करते हैं यहां पे आपको स्पेशल क्लस फ्री मिलती है लेकिन अगर आप दोस्तों हमसे फुल को स्ट्रक्चर्ड में में प्लैंड मैंने में पढ़ना चाहते हैं तो आप अनकर्विट या इकाॉनिक का स्ब्सक्राइब सकते हैं लोंग होती है लेकिन प्लसमे आपको PDF note tessories मिलती है ऐन आइकॉनिक में प्लस के सारे benefits के साथ साथ additional benefits आंको भूलते हैं would to one life mentorship printed books सब्सक्राइब अभी जो है हमारी एकाग रता नमेंबर 22 जो बैच है वो स्टार्ट होने वाली है पेटा 2nd of June से जो चलेगी टोटल 31 ऑगस्ट तक इस बैच के लिए दोस्तों को बदा सकते इस बैच में इन्रोल करने के लिए इसमें जो है आप जैसे देख सकते है नितिन सर आपको अब अधर्शन सर मिलके आपको एफम एफफ पढ़ाने वाले है तो बहुत ही जबर्दस हमारी यह बैच होने वाली है इसका शेडिूल आप यहां पे देख सकते है यह शेडिूल इस बैच का इसमें धाई बचे से साढ़े चार बिजे तक में आने वाला हूँ आपको बढ रहे है तो अब हम बात करेंगे किसके बताइए एफफ चाप्टर टू की और जो है चाप्टर टू को नाम है पटा पॉब्लिक फाइनांस है ना मुझे मुझे अब भी याद है वो दिन जब जो है मैंने यूट्यूब पर इस चाप्टर को पढ़ाया था पहले और उस समय पे मैं पूरा स्टडी मंडल के थ्रू पढ़ा रहा था है ना हमारे इस चाप्टर को तो मैंने या सोचा फिर मैंने इसको आपने नोट्स बनाया थे जि मैंने इसके माइन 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 में हर एक पॉइंट को मैंने कवर किया है जितना भी है चाप्टर डू में हर एक चीज को कवर किया है और वो माइन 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 को यूज करके ही मैं यहां पर आपको करवाने वाला हूँ तो आप जैसे देखते हैं यहां पर 25 चार्ट्स है यह 25 चार्ट्स जो है इसमें पूरा का पूरा एफ चाप्टर टू कवर्ड है हर एक पॉइंट कवर्ड है हर एक पॉइंट राइट 25 चार्ट्स हर एक पॉइंट इसमें कवर्ड है तो चाप्टर टू फिर चाप्टर तू यूनिट वन का सारी से आपको आप देख पारे होंगे तो यह हर एक चीज अपन यहाँ पर आज इस सेशन में कवर करने वाले हैं तो इन चार्ट्स के थ्रू ही हम आज पढ़ने वाले हैं ठीक है तो मैंने सुझें कि कुछ नया करते हैं इस बार चाप्टर 3 के भी नोट्स बनने के हैं जैसे बन जाएंगे तो उसका भी हम सेशन ले लेंगे आप प्री एक्जा मैराफन में आपको करवा दूआ ठीक है तो इस प्रकार के को चार्ट्स बनाए हैं ठीक है आप जो है क यूज करेंगे आप यह चार्ट्स देख सकते हैं जैसे देखें यूनिट 4 में हमारे कितने टोटल है टोटल हमारे इसमें जो है 7 मेजर टॉपिक्स है तो जो भी है हम सारे डिसकस करेंगे ठीक है आ अच्छा और एक चीज़ जैसे यह कहा है मैंने क्या किया कि पहले ना हमन तो इसमें आप देख सकते हर एक चार्ट एक यूनिट का है जैसे यह यूनिट 1 का चार्ट है पिर यह यूनिट 2 का है यूनिट 3 और यूनिट 4 बस यह चार चार में पूरा खतम होगा लेकिन इसमें हर एक प्वैंट चूपी कवड है तो एकड़ जो है एक अच्छा चार्ट है पहले इससे में आपको सारे टॉपिक्स बता दूंगा हर हमारे यूनिट के और फिर हम डीटेल चार्ट में जाएंगे ठीक है तो चलो बात करते सबसे पहले सबसे पहले बात करते बिटा एफ चाप्टे टू अच्छा हम देखो इसमें जितना जूम करेंगा इसके क्वालिटी खराब भी नहीं होती क्या जोरदार बात है बताइए है ना चली आए तो स्टार्ट करते बिटा जल्दी से तो सबसे पहले है एफ चाप्टे टू जिसका नाम है बिटा पॉब्लिक फाइनस है ना तो इसका जो है यूनिट वन है फिसकल फंक्शन फिसकल मनलब क्या गवर्मेंट तो इसमें हमारे इस यूनिट में क्या है देखो इस यूनिट में हमारे मेजर दो ही पॉइंट है इस यूनिट में हमारे मेजर दो ही पॉइंट है एक है बेटा बेसिक्स एक है हमारे इस चैप्टर के बेसिक्स जो हम कवर करेंगे और दूसरा इसमें redistribution function and stabilization function इसके बारे भी हमें unit 1 में पढ़ना है तो अब हम आ जाते हैं हमारे detail charts में आए चले तो start करेंगे जल्दी से आजाओ तो EFF chapter 2 unit 1 दो major topics basics सबसे पहले और बाकी जो है रेचर मस्वेब के तीन functions तो सबसे पहले basic की बात करेंगे तो हमारे इस chapter में हमको वापस से याद दि of the processes by which the relatively scarce resources are allocated to satisfy the unlimited wants of a society economics क्या है बोलते हैं बोलते हैं economics उस process की पढ़ाई है जिसमें हम यह सीखते हैं कि कैसे हम हमारे limited resources को use करेंगे हमारे unlimited wants को satisfy करने के लिए है ना फिर हमने इसमें आपको बताया था हैना CA foundation की बात है हमने आपको बताया था कि यार देखो resources जो है हर type के economy में resources जो होते हैं वो limited ही होते है scarce होते हैं हमारे wants के comparison में है ना तो the resources available the resources available to any society cannot produce all goods and services और इसलिए हमें choice करना पड़ता है इसलिए हमें 4 central basic questions of economy का answer दिना पड़ता है बोलता है है economic system should exist to answer the four basic questions of the economy what to produce हमारे पास जो available resources है इसको use करके हम क्या production करें तो what to produce कौन से goods and services बनने चाहिए then अगर हमने decide करें क्या बनना चाहिए फिर हमें सोचना पड़ता है how to produce है इसको labor intensive method से बनाए capital intensive method से बनाए कैसे production करें then तीसरा question आता है for whom to produce and चौथा question आता है how much resources should be set apart for future growth है ना अगर हमने सारे resources आज के ही हमारे consumption में use कर ले तो फिर future का क्या तो कितने resources हमें future के लिए safe करके रखने चाहिए यह भी हमारा क्या होता है central economic question या four basic central economic questions of the economy कई आते बोलते थ्रीं टो की इकनामी होती है आप सबको बता है ना क्ली स्वुस्य करते में चोबर्मेंक यह सारे हैं socialist economy में क्या होता है government सारे decisions लेता है कि resources को कैसे हमें allocate करना चाहिए कौन से goods बनाने चाहिए ये सारे चीज़े government decide करता है and mixed में क्या होता है कुछ resources के बारे में government decision लेता है and कुछ resources के बारे में हम price mechanism को भी use करते है तो mixed economy ठीक है इसके बाद next बाद आते है चली अगली बाद आते है इसमें Richard Musgrave ने अपनी book उन्होंने एक book लिखी थी बिटा The Theory of Public Finance 1959 में जिसने इन्होंने बताया था कि government के तीन तरह के functions होता है जिसे ये fiscal functions बोलता है तो सर फिर वो fiscal functions क्या है आईए वो बात करते है तो देखे अब हम इसके अंदर जा रहे हैं अब मैं इसके अंदर जा रहा हूं चली तो देखें यहां पर तो हमारे functions हैं बताईए तो बोलते हैं देखो Richard Musgrave का बोलना था कि देखो The objective of any, the objective of the economic system and the role of government is to improve the well-being of individual and households हमेशा government क्या चाहेंगा कि कैसे हम कैसे ऐसी policies वगरा बनाएं जिससे हमारे जो लोग है उन सबका welfare बड़े उनकी well-being बड़े तो बोलते हैं कि government के दो प्रकार के functions होते हैं एक होते हैं micro economic functions and एक होता है macro economic functions Micro economic functions में क्या आता है आपका allocation function and redistribution function and macro economic function में आता है stabilization function क्योंकि economy as a whole के लिए होता है correct आगे बढ़ते है next उसके बाद है ना उसके बाद जो है अब हम कहा जाएंगे बताईए अब मैं जो हूँ बेटा इसमें यह allocation function है ना अब इसकी बाते हम करने वाले है कि allocation function में क्या बताएं आइंसिटूट में तो यह allocation function के अंदर यह सारे पॉइंच से देखो यह पहला point है यह basic सा allocation function का ओके फिर यह है कि market failure due to inefficient allocation resources क्यों होता है market failure इससे then allocation functioning government then allocation instruments which government can use to inference resource allocation and इसमें और क्या आते है बिटा government failure in allocation function तो एके करके सारे हम topic पढ़ते है allocation function के अंदर सबसे पहले हमें allocation function में पढ़ना है कि इसका मतलब क्या है बोलते देखो कि allocation function का aim क्या है बोलते है it aims to correct these sources of inefficiencies in the economic system बोलते अगर हमने market को उसके हाल पे छोड़ दिया if the market is left to itself it may lead to inefficient and miss allocation of society's scarce resources मतलब होता क्या है बेटा कि अगर हमने market को अपने हाल पे छोड़ दिया अगर government ने कुछ भी intervention नहीं किया तो इससे क्या होगा कुछ ऐसे goods होंगे जो लोगों के लिए important है पर उसका under production होगा कुछ ऐसे goods होंगे जो लोगों के लिए उतने important नहीं है फिर भी उसका over production होगा मतलब कि जिए क्या बताएए optimum outcome हम achieve नहीं कर पाएंगे resources का optimum allocation नहीं हो पाएगा अगर हमने market को उसके हाल पे छोड़ दिया तो तो बोलते है in absence of appropriate government intervention इसके वज़े से ही क्या होता है market failure होता है तो allocation function क्या बोलता है कि जो भी inefficient and mis allocation of resources हो रहा है economy में उसको ठीक करने के लिए government intervene करता है तो यही क्या है this provides the rationale for government's allocative function question आता है कि government को allocation function conduct करने के जरूवत क्या है तो बताना पड़ेगा अगर government ने appropriate intervention नहीं किया तो क्या होगा society की जो resources है वो inefficiently and क्या होगी inefficiently allocate होंगे या mis allocate होंगे जिससे कुछ products over produce होंगे कुछ products under produce होंगे बस ठीक है तो अगर आपको दो माक्का सवल आता है write a short note on allocation function तो यही चीज़ आपको लिखनी है correct आगे बढ़ते हैं next अब इसमें अगली बात क्या है पीटा देखेंगे बोलते है market failures due to inefficient allocation of resources बोलते हैं कि inefficient allocation of resources के वज़े से market failure कब होता है तो अब आपका सवाल आसकते है कि सर्तो फिर market failure क्या होता है तो यह हम पढ़ते है unit 2 के अंदर यह हम कहां पढ़ते है unit 2 के अंदर बोलते है market failure का मतलब क्या है यह ना बोलते है कि market failure का मतलब क्या बोलते है देखो market failure क्या होता है it is a situation in which the free market leads to misallocation of resources in the sense that either there is overproduction या underproduction of goods यह वापका से market failure क्या है यह एक ऐसा situation है जब हमारे market के अंदर कुछ goods का overproduction होता है कुछ goods का underproduction होता है तो यह होता है market failure अब बोलते है कि inefficient allocation of resources के बज़े से market failure कैसे होता है ऐसा बोल रहे है तो market failure due to inefficient allocation occur due to क्यों ऐसा होता है बोलते है देखो majority markets में generally imperfect competition ही देखने को मिलता है या presence of monopoly power होता है मलब अगर किसी एक firm का monopoly है है ना तो वो क्या करेगा वो जान मुझके ज्यादा prices charge करता है लोगों से जान मुझके कम production करता है ताकि उसकी scarcity उसके product की scarcity maintained रहे और वो ज्यादा price charge कर सके लोगों से है ना तो जो product लोगों को चाहिए वो under produce होता है monopoly होने के वज़े से है ना इसके बार हम detail में आगे देखने वाले next बोलते हैं अगर हमने market को अपने हाल पे छोड़ दिया तो जो collective goods होता है collective goods मतलब क्या है ऐसे goods जो सब लोग mil bar के use करते है है ना जैसे public parks, roads, bridges बोलते हैं अगर हमने market को अपने हाल पे छोड़ दिया तो market जो है right quantity of collective goods हमें provide करेगा ही नहीं market जो हमें right quantity of merit goods provide ही नहीं करेगा merit goods क्या होता है जैसे कि आपका health, जैसे कि education यापका merit goods में आता है ऐसे goods जिसमें हमें profit loss के बारे में नहीं सुचना चाहिए ये लोगों के basic necessity होती है तो हमें provide करना ही चाहिए ये merit goods होते हैं तो अगर हमने market को अपने हाल पे छोड़ दिया तो market हमें right quantity के collective goods provide नहीं करेगा under produce होंगे collective goods अगर market को अपने हाल पे छोड़ दिया government ने कुछ में नहीं किया तो merit goods जो है वो right quantity में provide नहीं हो पाएगे जिससे इनका under production होगा जिससे market failure होता है बोलते है जो भी common property resources होंगे वो overuse हो जाएंगे उसे exhaust कर देंगे individuals है ना तो जो common property common access resources होते हैं जैसे कि क्या बदाई आपके है जैसे आपके forest है ना जो आपके city में lakes वगरा होंगे यह सब क्या है यह common access resources है जो भी natural resources होते हैं अब इसको use करने के लिए कहीं पे पैसा नहीं देना पड़ता है तो लोग क्या करते हैं से ज्यादा use करते हैं overuse करते हैं है ना तो यह जल्दी जल्दी अगर exhaust हो जाएंगे तो फिर से future generations के लिए बचेंगे ही नहीं है ना तो इससे भी market failure होगा next externalities के वज़े से market failure होता है यह क्या होता है externality इसकी बाते हम unit 2 में अभी adjust करेंगे कुछ देर में next and inequalities inequalities in distribution of income and wealth के वज़े से भी market failure होता है कि जो अमीर लोग है वही चीज़े सब खरी सकते है गरिब लोगों की सारी इच्छा है पूरी हो ही नहीं सकती क्योंकि निके पास उत्रा पैसा ही नहीं होता है इसलिए तो market failure due to inefficient allocation resources अकर डिए तो यह अकर सवाल आया तो आपको इसमें यह लिखना है next आगे बढ़ेंगे इसके बाद हाँ बेटा यह charts कहीं भी नहीं मिलेंगे यह charts को क्योंकि आप print नहीं कर सकते है ठीक है चलो आगे बढ़ेंगे next बोलते हैं हम allocation function को government budgeting में कैसे use कर सकते हैं है ना तो हम government budgeting में allocation function कैसे use होता है government सोचता है कि who and what will be taxed है हमें किस पर tax लगाना चाहिए and कितना tax लगाना चाहिए यह हम क्या करते हैं government budgeting में जब decide करते हैं तो it is a part of allocation function right and जो हम पैसा जो हम tax government कमाएगा उस tax को अब कहां पर खर्चा करना चाहिए तो how and on what the government revenue will be spent तो यह क्या है this is allocation function in government budgeting कि who and what will be taxed पहले यह determine करो and then जो tax से पैसा आएगा वो हम कहां पर खर्चा करेंगे यह आप decide किजे तो यह हो जाएगा allocation function in government budgeting next फिर आपको यह बहुत important यह यह आपको आ सकता है यह आपको सवाल आ सकता है आपको आ सकता है कि what are the allocation instruments using which the government can influence resource allocation तो government ऐसा क्या कर सकता है जिससे economy में resource allocation influence हो सके समझ मारे चली ध्यान देंगे हाँ चली ध्यान देंगे सबसे बला क्या बताई बोलता है कि देखो अगर कोई product ऐसा है जो market market मतलब क्या जब हम बोलते हैं if market is left to itself मतलब क्या हम बोल रहे हैं कि अगर हमने market को private participants private individuals के हाथ पर छोड़ दिया तो वो क्या करेंगे वो collective goods, merit goods ये सब right quantity में बनाएंगी ही नहीं तो government अब क्या कर सकता है इसमें बोलते है government एक काम करो जो products private individuals private firm वाले नहीं बना रहे हो तुम खुदी जबना लू तो पहला point क्या है कि government resource allocation कैसे influence कर सकता है एकनॉमी में government खुदी कोई good produce कर सकता है तो अगर कोई ऐसा merit good या collective good है public good है जो private participants नहीं बना रहे है sufficient quantity में तो government खुद उसे directly produce कर सकता है government जो है influence कर सकता है private sector के resource allocation को कैसे अगर government चाता है कि कोई product ज्यादा बनना चाहिए तो government क्या करेगा बताईए उन पे incentives उन पे क्या करेगा बताईए incentives बाटेगा कैसे करेगा incentives कैसे बाटेगा बोलता है उनको मिलेगे tax concessions तो government क्या कर सकता है private sector वालों को tax concessions दे सकता है कि अगर तुमने ये प्रग बनाया तो हम तुमको tax में क्या बताइए कम rate आपको देना पड़ेगा tax का हैना subsidies हम खुद आपको देंगे जिससे आप क्या कर सके बताइए जिससे जो है आप ज्यादा production करें तो tax concession and subsidies ये आजाएगा incentive में ये ना dis incentive में क्या आएगा dis incentive में आ सकता है कि government जैसे चाहता है कि cigarettes alcohol इसका production ज्यादा नहीं होना चीए तो government क्या कर सकता है ऐसी चीजों के उपर tax rates बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा जिससे वो बहुत ज़्यादा मेहंगे हो जाए और उनका demand ज़्यादा आई ही नहीं तो ये dis incentive मालेंगे next government में also influence allocation through its competition policies अगर ऐसा हो रहा है किसी market में monopoly create हो रही है किसी एक organization की तो government ने ऐसे competition policies बनाई है जैसे कि competition act ये ऐसे organizations को रोकता है monopoly create करने से तो government में also influence allocation through competition policies अगर government monopoly create होने ही नहीं देगा तो under production हो गाई नहीं monopoly के वज़े से under production होता है ये भी हम बताएंगे आपको unit 2 में तो अगर monopoly हमने create होने ही नहीं दिया तो market failure होने से बचा सकते हैं next government regulatory activities such as licensing control minimum wages तो government licensing controls rules and regulations लेके आ सकता है जिससे resources सही तरीके से allocate हो government में set legal and administrative framework same वही बात है कि laws वगरा set कर सकते है for resource allocation and छटबा point के है any mixture of the above methods तो उपर के 5 methods में से कोई भी mixture मतलब कि government कुछ goods को खुद produce भी करेगा साथी साथ taxes में भी changes करेगा तो any mixture of above methods भी कर सकता है next ये question important है याद रखेंगे next इसके बाद इसके बाद आते है गवर्मेंट failure गवर्मेंट failure इन क्या बता है ये allocation function तो हमने आपको बताया था ना कि मैंने कल वेटा CA foundation के बच्चों को बोला हाँ मैंने कल CA foundation के बच्चों को बोला था कि यार आज है क्या मदस्ट है आज है क्या मदस्ट है तो आपको अपनी मम्मीों के लिए कुछ तो भी करना चाहिए जिससे वो खुश हो जाए उनको लगें कि चलो हमारा बच्चा हमारे बाद में इतना सोचता है तो उनको थोड़ा कुछ तो भी आपको स्पेशल फिल खरा अचाहिए क्योंकि अज मदस्ट है और हमारी मम्मी ने जो चीज़य और उसका कोई पताए उसका कोई यह नहीं है रईट तो मैंने फिर उनको ऐसा आइडिया दे कि आप क्या कर सकते हैं काम करने में, क्योंकि जनरली करते नहीं बच्चे, तब उनको help कीजिए आज की दिन काम करने तो उनको अच्छा लगेगा बिल्कुल, है ना, तो ऐसे ही क्या बताईए, ऐसे ही ना बेटा, क्या होता है, कि मोहित मेरी बात मान लेता है, और मोहित जाके, अपनी मम्मी को help करता है काम करने में, क्योंकि आज क्या है, Mother's Day, तो मोहित जो क्या करता है, help करता है, अपनी मम्मी को तो इसने क्या-क्या दाल की जो गंज थी, वो एक टेबल से दूसरे टेबल में रखने गाने तो उसने वो दाल का गंज गिरा दिया, अरे भाई साथ, काम कम करने के बिज़ए तुमने तो काम बड़ा दिया, है मोहित कुछ काम के नहीं तुम, समझमारी बात है क्या पर रहो हाँ तो यह मैंने क्रिश का एक्जाम लेया था क्लास में अब मुहित की बिजदी होगे चलो आगे तो क्या है बदाए गवर्मेंट फेलियर का मतलब क्या होता है कि भहिया गवर्मेंट तो हेल्प करना चाहता था गवर्मेंट चाहता था कि रिसोसे सही तरीके से अलोकेट हो पर गवर्मेंट के हेल्प करने के वज़े से चीजे और बिगड़ गवे तो यह होता है क्या गवर्मेंट फेलियर तो देखो क्या लिखा है गवर्मेंट फेलियर इस सेट टू अकर when government intervention in the market creates inefficiency हम तो inefficiency को हटाने के लिए government ने intervene किया था पर government के intervention के वसे और inefficiency बढ़ रही है और misallocation बढ़ रहा है resources का इसे बोलता है government failure होना तो बोलता है कि government failure क्यों हो सकता है तो यहाँ पर आता है आपको ऐसा question what are the possible sources of government failure कि government failure क्यों होता है बोलता है बहुत बार government के पास ही inadequate information होता है उनके पास ही market का full information नहीं है जिसके वाज़े से वो गलत steps ले लेते हैं गलत policies बना लेते हैं बहुत बार political self interest के लिए कुछ political parties अपने self interest के लिए हैना ऐसा काम करते जो वैसे economy level पे उतना helpful ना हो जिसके वाज़े से resource allocation उतना optimum ना हो फिर भी हमने वो काम कर दे है political self interest के लिए ऐसा हो सकता है बहुत बार कुछ हमारे objectives conflicting हो सकते है then bureaucracy, corruption, rettapism तो ब्रष्टाचार की problems इसमें होती है ये भी क्या है? ये भी एक source है of government failure है ना? corruption, bureaucracy, bureaucracy, rettapism क्या होता है? बहुत बार decision लेने में unnecessary process follow करना पड़ता है जिससे बहुत time चला जाता है है ना? हम तो inefficiency को ठीक करने के लिए policy बनाने में ही time pass कर रहे है अरे भाया कब policy बनाओंगे कब implement करोंगे, कब वो problem ठीक होगी उसमें आधी जिंदगी निकल जाती है क्योंकि bureaucracy and relativism के वज़े से unnecessary process follow करना पड़ता है unnecessary delays होते है and बहुत बार government intervention के बहुत जादा high administrative cost उठाना पड़ता है government को इसके वज़े से भी government failure हो सकता है ठीक है? आगे बढ़ेंगे next मेटा हम बहुत detail में नहीं जाएंगे क्योंकि division lecture है इसलिए next बोलते है government failure is more serious when such intervention has generated new and serious problem ये तो हदी होगी बोले हम तो existing problem को ठीक करना जा रहे थे पर बहुत बार ऐसा भी हो सकता है कि government के intervention के वज़े से और new problems आ गई अरे भाई साथ तो जो existing problems ही वो तो solve हुई नहीं और new problem क्रेट होगी तो तब तो government failure और serious हो जाता है बोल रहे है next ठीक है उसके बाद अब हमें क्या बात करने है अब हमें बात करने है redistribution function and stabilization function की चलो तो अगली बात करेंगे अब हम बात करेंगे बटा किस की हाँ तो अब हम बात करेंगे देखो रिचर्ड मस्ग्रेव का हमने जो है यहाँ पर यह पढ़ लिया है allocation function हमने पढ़ लिया अब क्या पढ़ना है अब हमें पढ़ना है microeconomic function आ जाए तो microeconomic function के अंदर allocation function था है और दूसरा है redistribution function है ना तो देखो redistribution function का मतलब क्या है एक बाद quickly देखेंगे बोलते हैं कि if left to the market the distribution of income and wealth among individuals in the society is likely to be skewed therefore government has to intervene to ensure more desirable and just just मतलब क्या fair equitable distribution है ना तो क्या बोलते हैं अगर हमने market को अपने हाल पे छोड़ दिया तो क्या होगा धीरे धीरे जो है धीरे धीरे जो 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 दिस्टिबिशन of income है मलब कुछ लोग ही ऐसे होंगे जो बहुत ज़ादा अमीर बनते जाएंगे और जो गरीब लोग है वो गरीब होते जाएंगे और तो अगर हमने market को अपने हाल पे छोड़ दिया तो the distribution of income and wealth is likely to be skewed जो अमीर वक्ती है वही और अमीर होते जाएंगा गरीब लोगों को उतना उनका income बढ़ ही नहीं पाएगा कभी अगर हमने market को अपने हाल पे छोड़ दिया तो इसी लिए government को intervene करके redistribution of income करना पड़ता है है जिससे हमारा equitable equitable distribution of income achieve हो सके है ठीक है चलो तो बलते हैं it is related to the question for whom should an economy produce goods and services तो हमारा resources हमें किसके words को पूरा करने के लिए use करने चाहिए इससे related है हमारा redistribution function बोलते हैं इसके अंदर कितने points है चलो वो देखते हैं तो इसके अंदर है चार point है एक दो तीन और यह चार point है ठीक है तो सबसे बेला point है redistributive function in government budgeting then दूसरा point है aim of redistribution function तीसरा point है examples of redistribution function and चौथा point है पूरा conflict between efficiency and equity तो पहला point देखेंगी विकली बोलता है what are redistribution redistributive function in government budgeting तो हम government budgeting के case में redistributive function को कैसे achieve कर सकते है यह सवाल है तो बोलते है देखो government के budget का मतलब क्या government budget का बटा मतलब क्या है मतलब की हम यहाँ पर बात कर रहे है government के expenditure and tax के बारे में तो government expenditure side में क्या कर सकता है बोलता है government क्या कर सकता है कि government free and subsidized education healthcare services यह सारी services जो है deserving people को क्या कर सकता है उनको दे सकता है provide कर सकता है तो जो deserving people है जो low income household वाले है जो low income household वाले लोग है जो BPL sector वाले लोग है below poverty line वाले लोग है इनके पास जो है education, health care ये सारी services नहीं पहुँच पाती है तो government इन लोग को या तो free में या subsidized rates पे क्या कर सकता है ये services प्रोवाइड कर सकता है तो क्या इस पे government का खर्चा होगा ये करने में येस तो expenditure side से ये हरकते करके government redistribution achieve कर सकता है redistribution of income achieve कर सकता है next revenue side से क्या कर सकता है government तो government जो है progressive taxation use कर सकता है जो rich आदमी होगा वो चूकी rich है तो उसको ज्यादा tax लेना उससे और जो poor आदमी होगा उसके income कम है तो income कम तो या तो low tax उस पे लगाओ या तो tax लगाओ ही नहीं उस पे तो जितनी ज्यादा income उतना ज्यादा tax लगा देना तो अमीर लोगों से ज्यादा tax वसुलना और वही tax के पैसों को use करना गरीब लोगों के लिए तो यह आजाता है progressive tax session हम यहाँ पर अचीव करना चाहते है equitable distribution of societal output हमारे economy में जो total production होता है वो equitably लोगों के बीच में बटना चाहिए तो यह हम achieve करना चाहते है equitable distribution of societal output next बोलते है then we have to advance advancing या improving the well-being of members of the society who suffer from deprivations तो जिनके पास क्या बताएए चीजों की कमी है जो low income household वाले लोग है उनकी well-being को हम और improve करना चाहते है redistribution function करके government क्या चाहते है it has to provide equality in income wealth and opportunities तो income के case में wealth के case में equitable distribution होना चाहिए and sufficient opportunities मिलनी चाहिए बहले ही अगर कोई व्यक्ती low income household वाला है फिर भी उसको sufficient opportunities job opportunities business opportunities होगी education के opportunity ये सारी चीजे मिलनी चाहिए पोलता है providing security in terms of fulfillment of basic needs for the people who have hardships तो जो again people who suffer from deprivations or hardships इनके basic needs को fulfill हम कर पाएंगे किससे redistribution function करके and finally we have to ensure that everyone enjoys a minimal standard of living तो सबका minimal standard of living achieve हो ये ensure हम करते है redistribution function करके तो ये आपको आ सकता है question what is the aim of redistribution function next इसके बाद अगली बाद देखेंगे जल्दी से बिटा deprivation में लब क्या कमी जिनके बास कमी है चीजों की जिनका बहुत सारी चीजे अवेलेबल नहीं है नेक्स्ट अब अब हादी हो जाएंगी बिटा आप ऐसे मतलब बूछेंगे इंग्लिश भाषा के तो फिर तो फिर तो फिर है तो फिर मैं क्या बूल आपको कुछ बचाई नहीं बोलने के लिए चल आगए फिर अगला सवर आता है बिटा नेक्स्ट नेक्स्ट सवर आता है एक्जाम्पल्स औफ री डिस्ट्रिबुशन फंक्शन चीकर और इसको इसके बदले ऐसा भी सवर आपको आसकता है मार्केट इंटर्वेंशन फोर सोशो एकनॉमिक रिजन्स तो हाव डस दा गवर्मेंट इंटर्वीन इन दा मार्केट फोर सोशो एकनॉमिक रिजन्स या आपको आसकता है क्वेशन वाट आर दी एक्जाम्पल्स औफ री डिस्ट्रिबुशन फंक्शन तो गवर्मेंट क्या क्या करता है बोलते देखो री डिस्ट्रिबुशन फंक्शन करने के लिए अंडर्टे करने के लिए गवर्मेंट क्या क्या करता है बोलते हैं वो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन की मदल देता है रिच लोगों से जाधा टैक्स वसूलो पूर लोगो को tax उन पे लगाऊ ही मत या low tax रखो जो हम पैसा, progressive tax session से जो पैसा हमें मिलेगा इन पैसो को अब use करो use this amount for financing public services that benefit the low income households then आप employment में reservations कर सकते है कि specific sector वाले लोगों को हम government jobs में 20% reservation है वही है कि 20% seats तो specific sector, specific segment वाले लोगों को मिलेंगा ही मिलेगा तो इससे उनको jobs मिलेगी जिससे वो पैसा कामा पाएंगे minimum amount कुछ कामा पाएंगे हर महीने unemployment benefits आप दे सकते है transfer payments दे सकता है government to provide support to deprived sectors मतलब क्या कि समलेज़ अगर किसी city में बहुत ज़दा unemployment है है न लोगों के पास jobs वगरा नहीं है तो government खुद unemployment benefits cash transfer कर सकता है या basic needs fulfill कर सकता है उन लोगों की है न आगे families below the poverty line are provided with monetary aid या aid in kind तो या तो पैसो से आप help कीजिए below poverty line वाले लोगों को उनको monetary aid दीजे पैसा दीजे या तो फिर aid in kind aid in kind मतलब क्या कुछ acid बगारा दे सकते हैं उनको रहने के लिए घर दे सकते हैं आप लोग उनको खाना दे सकते हैं food हैना clothes donate कर सकता है government कैसा यह सब transfer payments माँगाता है next फिर क्या है यहां पर बताईए अच्छा transfer payments इसको क्यों बोलते हैं क्योंकि इसके बढ़ले सामने वाले से हम कुछ लेते नहीं इसलिए हैना आगे next regulation of manufacture and sale of certain products to ensure health and well-being तो जो products हमारे health के लिए अच्छे नहीं है उनके production and manufacture पर ही क्या रोक लगा सकते है government and special schemes निकाल सकता है for backward region and for vulnerable sections जैसे कि government करता है न क्या बताईए हैना जो backward regions होके उसमें SEZ घुशित कर देता है special economic zone ताकि ज्यादा सा ज्यादा लोग आके इस SEZ में आके काम अपना business करें और उस area में अगर और business organization बढ़ेंगे तो job opportunities अपना बढ़ती है करेक्ट चले तो यह क्या थे examples of redistribution function हाँ शुरूती प्रसर हम भी unemployed है इसले तो आप पढ़ रहे हो न अभी चले आगे next फिर बात करते हैं बेटा क्या बताईए मतलब क्या मतलब क्या देखो गवर्मेंट क्या चाता है कि equitable distribution of income अचीव होना चाहिए तो गवर्मेंट ने क्या बोला ठीक है काम करते हैं हम ना rich लोगों पे ज्यादा tax लगा देते हैं तो उन पे अगर ज्यादा tax लगा देंगे तो rich लोगों के income कम हो जाएगी और वो जो tax है वो पूर लोगों के लिए यूस करेंगे बट इतना ज्यादा tax लगाना may act higher rates of taxes may act as a disincentive to entrepreneurship and work and it would discourage people from making savings and investment and taking risk अगर आप rich लोगों पे दनादन tax ठोकोंगे तो rich लोग तो आगे जाके सोचेंगे यार इतना पैसा कमा के मतलब ही क्या है इतना business करके मतलब ही क्या है ज्य तो इससे क्या होगा future में investment अपने business में कम करेंगे future में production हमार क्या हो जाएगा economic output हमार कम हो जाएगा economic productivity कम हो जाएगी future में growth कम हो जाएगी employment of resources कम हो जाएगा तो यार हमने equitable distribution of income अचीव करने के वजह से हमारी efficiency जो है वो अब lose out हो चुकी है तो इसलिए हाँ पर ऐसा बोलते ह है कि हमें एक optimum budgetary policy बनाने चाहिए balance maintain करके रखना चाहिए हमारे equity and efficiency में ऐसा नहीं होना चाहिए कि ज्यादा equity achieve करने के चक्कर में हमारे efficiency बहुत कम हो जाए ठीक है बस यह इतना सा point है आगे तो हमारा क्या खतम होगा बताईए हमारा जो है यहाँ पे इस तो रिचर्ड मसगर्व के जो three functions है इसमें मैंने आपको क्या बता दिया अभी तक इसमें मैंने आपको अभी तक जो है बिटा यह बता दिया है allocation and read distribution function बता दिया है अब हमें बात करनी है राजा किसकी अब हमें बात करनी है stabilization function की बहुत ही चल्टू बात है यह देखेंगे जल्दी से देखेंगे अभी तो इसमें भी टोटल हमारे पाच है पाच पहुंच है एक दो तीन चार और पाच आए तो एक करके देखेंगे quickly बोलते है stabilization function का मतलब क्या है बोलते है stabilization function का मतलब है कि देखो अगर हमने economy को अपने हाल पर छोड़ दिया तो economy क्या करती है अपने आप self-correct करती है अपने आपको मतलब क्या देखो अगर economy में कभी contraction का period चल रहा है तो हमने तो यह चीज़ पढ़ी है CA foundation business cycle chapter में कि अगर economy में contraction का stage चल रहा है मतलब GDP की वैल्यू गिर रही है एकनौमी में तो कभी ना कभी ये वैल्यू वापस से बढ़ेगी कभी ना कभी expansion तो आएगा ही आएगा ये सुनो लेकिन बेटा जब ये contraction का पीरेड चल रहा है लेकिन जब ये contraction का पीरेड चल रहा है उस समय पे लोगों को बहुत ज़्यादा problems होती है बहुत ज़्यादा कठीनाईया होते एकनौमी में तो अगर government ऐसा बोलेगा चल दे तो अरे contraction है तो कभी expansion आएगा इच तो इससे क्या होता है unnecessarily लोगों को enormous hardship से गुजरना पड़ता है और जो enormous hardships जो कठेनाईया है वो unnecessarily prolonged हो जाती है मनब ज्यादा लंबे समय तक उनको hardship से गुजरना पड़ेगा तो इसलिए economy को तुरंद contraction से बाहर निकालने के लिए stabilize करना ज़रूरी है इससे बहुत है stabilization function of the government तो वो क्या लिखा है it ensures achievement of macro economic stability and maintenance of high levels of employment and price stability तो हम चाहते है कि macro economic level पे economy में stability अचीव हो and हमार जो resources हो वो fully employed रहे and prices हमारी stable रहे चीज़ों की बहुत ज़्यादा inflation नहीं हाना चाहिए बहुत ज़्यादा deflation नहीं हाना चाहिए तो यह ensure करता है government अपने stabilization function के through इसका rational क्या है मतलब क्यों करता है government stabilization function बोलते है अब market economy does not automatically generate full employment and price stability बोलते है अगर हमने economy को अपने हल पे छोड़ दिया तो अपने आप economy में ऐसा GDP अचीव नहीं होता है जिसमें resources fully employed हो मना full employment of resources वाली GDP हम अपने आप अचीव नहीं कर सकते है तो government should pursue deliberate stabilization policies जिससे हमारे economy में full employment and resources अचीव हो सके and macro economic stability अचीव हो सके है तो पूदे देखो in absence of government intervention the instabilities that occur in the economy in form of recessions, inflation may be prolonged for longer periods causing enormous hardships तो इसलिए जो है government को intervene करने की जर्वत होती है यह बोलते है कि यह stabilization का issue और complex हो जाता है जब contagion effect आता है contagion effect का मतलब क्या होता है कि आजकल multiple countries एक दूसरे के साथ international trade के वज़े से connected है तो अगर एक country में recession आता है तो उसका effect हमें बाकी countries में भी देखने को मिलता है इसे contagion effect बोलते है तो जब एक country में जैसे USM अगर recession आएगा तो उसका हमें इंडिया में भी काफी असर देखने को मिल सकता है तो stabilization का issue और complex हो जाता है इस contagion effect के वज़े से ऐसा बोला जा रहा है ठीक है next अगला point देखेंगे जली से इसके बाद बोलते है stabilization function is concerned with है ना तो हम क्या करना चाहते है stabilization function में बोलते देखो हम जो है हम चाहते हैं हमारे labor and capital जो है resources यह fully employed रहे हम चाहते हैं हमारे overall output and income जो है उस level पर जहां पर full employment level हो general price levels हमारे stable रहने चाहिए ऐसा निगी prices बहुत बढ़ जाएंगी तो inflation आ सकता है balance of international payments भी हमार क्या होना चाहिए यह deficit में नहीं होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमारे imports बहुत ज्यादा है exports से तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा बताइए हमारे जो है foreign exchange reserve कम हो जाएगा तो यह अच्छी बात नहीं है तो rate of economic growth भी जो है हमारे यह stable रहना चाहिए तो हम इन सारी चीज़ों में stability पाना चाहते है आगे next फिर आती है next बाग government stabilization intervention बोलते है government अपना stabilization intervention कैसे conduct करती है यह आ सकता है question में very very important ठीक है ध्यान देंगे है हाँ प्लीज जान देंगे तो government जो है कैसे stabilization intervention को क्या कर सकते है मेंटा बताएगी कंड़क कर सकता है बोलता है या तो वो monetary policy यूज कर सकता है या fiscal policy यूज कर सकता है आप सबको पता है monetary policy में government क्या कर सकता है it works through controlling the size of the money supply and interest rates तो जब economy में money supply बहुत ज्यादा हो जाता है तो इसके वज़े से क्या होता है economy में demand बहुत बढ़ जाता है जिससे demand धीरे धीरे supply को exceed करना चालू कर देता है तो इसके वज़े से बेटा हमारे economy में क्या होता है prices पे upward pressure आता है और inflation आता है तो ज्यादा money supply होने के वज़े से inflation आता है economy में तो government क्या करेगा जब ज्यादा money supply होगा ना तो वो interest rates को बढ़ा देगा अगर government ने interest rates को बढ़ा दिया तो इससे क्या होगा इससे क्या होगा बताईए इससे चो है बेटा लोग अब bank से loans कम लेंग तो धीरे धीरे future में money supply कम होना चालो हो जाएगा and हमारे जो price levels है वो वापस से stabilize होना चालो हो जाएगे तो बोल रहे हैं कि government अपना ये stabilization intervention या तो through monetary policy कर सकता है जिसमें government क्या करता है RBI की मदद देता है क्योंकि RBI ही monetary policy set करता है and government क्या कर सकता है दूसरा fiscal policy के थ्रूभी क्या कर सकता है stabilization achieve कर सकता है तो बोलते देखो तो fiscal policy directs the action of individuals and organizations by means of expenditure decisions and taxation decisions तो government expenditure and taxation में changes करके भी हम economic output को affect कर सकते है right and stabilization achieve कर सकते है next next आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है इत्ती जबदद बात है देखो यह हम आगे भी पढ़ने वाले है जब हमारे economy में recession आएगा है तो government अपनी expansionary fiscal policy use करता है recession के समय तो जब economy में recession है contraction है economic contraction से बाहर निकालने के लिए economic contraction से बाहर निकालने के लिए हम expansionary fiscal policy use करते हैं है तो during recession government increases expenditure and cuts down the taxes इसे क्या बोलते है expansionary fiscal policy तो expenditure अगर बढ़ाएंगे taxes अगर कम करेंगे तो लोगों के हाथ में income ज्यादा बचेगी वो ज्यादा चीज़े धीरे धीरे खरीदना चालू करेंगे and economy recession से बाहर निकल सकती है जब हमारे economy में बहुत ज़्यादा high inflation होता है तो इसे control करने के लिए government contractionary fiscal policy यूज कर सकता है जिसमें वो क्या करेगा expenditure को कम करेगा and taxes को increase करेगा जिससे लोगों के हाथ में अब income कम बचेगी तो जो पहले वो बहुत ज़्यादा चीज़े ख़िद रहे थे excess demand के वज़े से जो inflation आया था वो demand अपने आप stabilize होना चालू हो जाएंगे तो हमारा ये पॉइंट कहां से रिलेटेट है ये पॉइंट आक्चली इस से ही रिलेटेट है फिसकल पॉलिसे से ही रिलेटेट है ये वाला पॉइंट ठीक है and finally last point unit 1 का देखेंगे उसके taxes से मनलब government कम tax लगा रहा है लोगों के लिए ज्यादा expenditure कर रहा है तो इससे लोगों के हाथ में balance income ज्यादा बचती है और ज्यादा चीजे को खरी दिते हैं जिससे aggregate demand बढ़ता है तो deficit budget के वजए से हमारी economy stimulate होती है facilitate होती है economic activity क्योंकि aggregate demand यहाँ पर बढ़ता है इसलिए और surplus budget के time क्या होता है हमारे taxes ज्यादा होते है government के expenditure से तो यहाँ पर क्या होगा लोगों के हाथ में balance income disposable income कम बचेगी तो उनका aggregate demand कम होगा तो इससे economic activity में slow down आता है यहाँ पर जो है हमारा unit 1 खतम टाटा बायबाय हो चुका है येस मुझे बताएंगे क्या बात सिन में आगए हमने quickly एकदम इसको revise किया है येस चली बताएगे क्या बात है समझ में आगी क्या बात है समझ में आ गई है यहना तो पहला अध्याय संपुन्न चलो बढ़िया आओगी बात है बढ़िया चलो आजे नेक्स्ट नेक्स बात करेंगे बड़ा देखो हमारे पांच पेजेस पांच चार्ट्स खतम होगे अब हम सिक्स्ट चार्ट पर ठीक है हम ट्राइगे जल्दी से जल्दी चीज़ बावजेः अब हम बात करेंगे ड़ा यू अब यूनेट टू में कितनी चीज़े पहले वह देखो यूनेट ू में तीन मेजर पॉइंट्स है ठीक है? यूनिट 2 में 3 major points है, सर, क्या है? सबसे पहले तो, बेटा, यूनिट 2 का नाम है market failure, सबसे पहली बात, कि यूनिट 2 का नाम क्या है, बेटा, बोलू, यूनिट 2 का नाम है market failure, इसमें 3 major चीज़े हैं, सबसे पहले, आपको बताया जाएगा कि भीया market failure का मतलब क्या होता है then आपको बताया जाएगा यहाँ पे कि what are the two aspects मनलब market failure के दो पहलू क्या है वो आपको बताया जाएगे उसके बाद उसके बाद जो है भीटा आपको बताया जाएगा यहाँ पे कि market मार्केट फेलियर क्यों होता है वाई डू मार्केट फेल जिसके चार कारण आपको दिये रहेंगे मार्केट पावर एक्स्टरनालेटी पब्लिक गुड्स एल इनकंप्लेट इन्फॉरमेशन तो यह क्या है हमारा यूनिट टू की बात है यह ब्रॉड मैंने आपको चीज बत पता है डेफिनेशन में तो आपको इंट्रोडक्शन में इसका डेफिनेशन बिलकुल इखना है हां ध्यान देगे बाटा प्लीज यहां पर देखिए बोदे मार्केट फेलियर is a situation मार्केट फेलर is a situation in which the free market leads to miss allocation of society's scarce resources in the sense that it is either over produced or under produce and it leads to over production or under production of certain goods and services leading to less than optimal outcome तो जो optimum outcome हो सकता था economy का उससे या तो हम कम production करते हैं किसी चीजों का या कुछ चीजों का ज्यादा production करते हैं तो जब कुछ goods का under production या over production होता है as compared to the optimal outcome तो हम बोलते हैं कि economy में market failure हुआ है तो market failure क्या है it is a situation जब हमारे market में हमारे resources misallocate होते हैं inefficiency allocate होते हैं जिसके वज़े से कुछ goods under produce होते हैं और कुछ goods over produce होते हैं ठीक है याद रखेंगे इस चीज़ को बोलते हैं कि अगर perfect competition हर एक market में exist करता तो market हमेशा efficiently ही work करता but generally बोलते हैं most often generally जो है the pre-requisites of perfect competition are unlikely to be present in an economy बोलते हैं अगर हर market में perfect competition होता न तो market failure कभी आता ही नहीं but real life में हर market में perfect competition अचीव नहीं हो सकता है जिसके वज़े से ही market failure की problems आती है अच्छा बोलते हैं market failure के दो पहलू होते हैं एक होता है demand side market failure एक होता है supply side market failure demand side market failure क्या होता है चलिए जल्दी से देखेएंगे आये प्लीच सुनिए बात ध्यान से, Demand Side Market Fader बीटा क्या होता है, फ्लीज ध्यान देंगे, सुन रहे क्या सब लोग, तो Demand Side Market Fader, बोलते हैं कि when the Demand Curves, when the Demand Curves, do not take into account the full willingness of consumer to pay, इसे क्या बोलते हैं, Demand Side Market Fader होना, बोलते हैं, इसका Example, कि, कि देखते हैं दो भी experience a benefit none of us will be willing to pay to view a wayside mountain because we can view it without paying मुझे बताई ही बटा आप जब movie देखने जाते हैं movie तो movie देखके आपको क्या होता क्या मिलता है आपको आपको MLB क्या benefit मिलता है movie देखके तो आप entertained feel करते हैं है ना आपको entertainment मिलता है और क्या इस entertainment के लिए आप जब movie देखने जाते हैं तो क्या आप movie hall में पैसा देते हैं ticket के लिए येस लेकिन मुझे बताईए कि रस्ते पे अगर आपको कोई fountain दिखे जो government ने बनाया हुआ है रस्ते पे आपको कोई fountain दिख रहा है पानी का बहुत ही सुन्दर है उसको देखके लिए आपको अच्छा लग रहा है अंदर से अच्छा feel हो रहा है feel good factor आपको मिल रहा है बट क्या उसके लिए आप किसी को पैसा देते हैं क्या नहीं वैसे तो उसको देखके भी आपने entertain feel क्या है उसको देखके भी आपको कुछ ना feel good factor मिला अंदर से पर उसके लिए आप पैसा देने को तैयार नहीं होते इसे ही बोलते हैं demand side market filler होना कि जब हमारा demand curve सब लोगों के full willingness to pay को जब consider नहीं करता है इसे बोलते है demand side market filler होना इसके बाद बात आती ही supply side market filler बोलते है when the supply curves when the supply curves do not incorporate the full cost of producing the product इसे क्या बोलते है इसे क्या बोलते है supply side market filler ये बिटा connected है externality के साथ तो समझो अगर आपकी एक factory है है ना आपकी एक factory है और इस factory में आप जो product बनाते हैं इस product के वज़े से क्या होता है इस product के वज़े से जो है pollution होता है और इस pollution के होने के वज़े से जो लोग आजू बाजू में आपके factory के आजू बाजू में रहते हैं इन लोगों को बहुत ज़ादा health hazards होते हैं health diseases होती है इन लोगों को जो आपके जो है तो इन लोगों को आपके pollution करने के वज़े से इन लोगों को health के उपर कुछ पैसा खर्चा करना पड़ता है तो जो पैसा खर्चा करना पड़ता है इन लोगों को आपके production activity के वज़े से इसे बोलते है external cost तो जब ये producer अपने decisions लेगा business में जब producer अपने decisions लेगा business में तो वो इन decisions में इस external cost को consider नहीं करता इस external cost को consider नहीं करता यही चीज़ बोल रहे है when supply curve do not incorporate the full cost of producing the product मलब की supply curve में क्या होता है हम full cost को consider नहीं कर रहे हैं हम external cost को consider नहीं कर रहे हैं तो इसके वज़े से होता है supply side market failure समझा गया खतम तो क्या है था बताई फास्ट आपको मैंने इसका meaning समझाया then मैंने इसका आपको two aspects दो पहलू बताए market failure के फिर पात आते हैं तो सर यह market failure होता क्यों है है ना चली अगला देखेंगे प्लिच सूरज जैसे हाँ बिलकुल विराट सूरज जैसे लोग होता है सब यह ना तो सूरज हमारे class में था हमने एक्जाम्पल लिया था अगला सवाल अब उठता है तो सर फिर यह market failure होता क्यों तो यह third point है third aspect है हमारे मरब तीसरा point है हमारे इस unit 2 का और यही last point है वैसे पर इसमें काफी सारे point है तो देखेंगे तो why do markets fail market failure क्यों होता है बोलते हैं सबसे बेला point है market power के वज़े से दूसरा है externalities तीसरा है public goods और चौता है incomplete information तो पहले अभी हम market power की बात करेंगे अभी जो मैं बोल रहा हूं वो बहुत ज़्यादा important है exam में लिखने के लिए आपक market power और monopoly power causes market failure समझा ये question आता है प्लीज ध्यान नहींगे अभी है ना तो मेरी पास समझेंगे market power का मतलब क्या है जो अभी मैं बोल रहा हूं को exactly यही शब्द exam में लिखके आना है अच्छा market failure का मतलब क्या है बोलते है market failure is the ability of a firm is the ability of a firm to charge a price higher than the marginal cost इसे बोलते है market power या monopoly power होना हमने बेटा CA foundation में ऐसी चीज़ पड़ी थी economics chapter 4 में हमने ऐसा पढ़ा था CA foundation में कि जब जब perfect competition exist करता है ना वहाँ पे जो है ना allocative efficiency होती है and perfect competition में productive efficiency भी होती है ऐसा हमने पढ़ा था CA foundation में allocative efficiency का मतलब क्या होता है बोलते है allocative efficiency मतलब क्या कि जितना खर्चा हमें एक product को बनाने में लगता है हम उतना ही पैसा सामने वाले से चार्ज करते है तो average revenue या price equal to marginal cost यह होता है allocative efficiency यह कहां होती है perfect competition में होती है and productive efficiency क्या होता है बोलते है हम resource का बिलकुल भी wastage नहीं करते है minimum से minimum cost पे production करते है तो हम बोलते है the marginal cost is equal to average cost जहां पे हमारा average cost minimum होता है वहां पे हम production करते है perfect competition में but monopoly में बिटा क्या होता है यह allocative efficiency and productive efficiency monopoly के case में exist नहीं करती है monopoly वाले क्या करते है चूकि यह अकेला firm है पूरे market में यह जान बुच के ज्यादा price charge करता है margin cost से तो monopoly के case में prices are greater than mc और यही चीज आपको लिखना है यहां पे कि market power या monopoly power is the ability of a firm is the ability of a monopoly firm to charge a price greater than the marginal cost याद रखेंगे मैं इससे समझा दिया असको ठीक है चलिए वापस हैंगे वापस हैंगे वापस हैंगे बटा कितना जबस पॉइंट है यह हम यह ना हम लोग foundation में बच्चे इसको skip करते थे इस चीज को है ना पर मैंने पुड़ा explain किया था आपको याद आ रहा है अगर आपने मुझसे foundation पढ़ाया तो आपको याद रहा होगा कि सर ने हमको यह चीज बताई थी नेक्स्ट चलो ध्यान दिया तो तो market power है monopoly power क्या है वापस से yes come on जल्दी it is the ability of a firm to profitably raise the price over its marginal cost कि हम marginal cost से ज्यादा price charge करते हैं जिससे हम long run में भी positive economic profits कमा पाते हैं यह monopoly power का मतलब है market power का मतलब है तो अगर हम ज्यादा price charge करेंगे हमारे किस से बताए margin cost से तो long run में भी हमें positive economic profits या super normal profits मिलते हैं तो output कम ही बनाना पड़ेगा अगर यह ज्यादा price charge करना चाहते हैं तो यह output जान बूच के कम बनाते हैं ताकि ज्यादा price charge कर सकें मतलब कि जो product भले ही लोगों को चाहिए economy में ज्यादा चाहिए लेकिन फिर भी monopoly power के वज़े से वो product जो है उसका under production होता है और जब किसी product का under production होता है economy में उसे ही तो बोलते है market failure होना आपको explain करना है monopoly या market power में next अब बात आती है जिसका सब लोगों को था इंतजार अब बात आते हैं जिसको सब लोगों को था इंतजार वो है externalities तो externalities का आप चार्ट देखेंगे ठीक है चलो आईए थोड़ा सा बड़ा चार्ट externalities का ठीक है चलो तो हमने unit 2 मैं अभी तब क्या क्या देख लेंगा quickly बता रहा हूं हमने जो है इसका पहले meaning देखा market failure का then two aspects देखें market failure के then हमने देखा why do markets fail जिसमें 4.8 total इसका पहला point market power भी हमने कर लिया है अब हम इसके दूसरे point पर है वो है बेटा क्या externalities तो externalities में भी मैं आपको क्या बत six बताऊंगा तो type of externality आपको बताऊंगा and then and then हम बताएंगे कि externalities से in efficiency and market failure कैसे होता है हम ये बताएंगे ठीक है चलो तो बात करेंगे जल्दी से externalities का पहले मतलब देखेंगे basic चीज़ पहले देखेंगे बोलते है देखो externalities का मतलब क्या बेटा बोलो करता कोई और है और भुगता कोई और है इसे ही बोलते है क्या बताएंगे externalities कि production या consumption activity करता कोई और है लेकिन उसके negative effects या positive effects किसी और को मिलते है तो sometimes the actions of either consumer or producer result in cost or benefit that do not reflect as a part of market price since these costs and benefits which are not accounted by the market price are external to the market इसलिए इसे हम externality बोलते है तो जब किसी एक व्यक्ति के consumption या production activity के वज़े से किसी दूसरे व्यक्ति को किसी third person को क्या बताई किसी third person को कुछ benefit या cost मिलता है cost incur करना पड़ता है उसे बोलता है externality ठीक है चलो इस ये आपको लिखना नहीं है एक्जाम में ये नहीं लिखना एक्जाम में आगे पिर बात आती बिटा कि externality में देखो इसका और क्या-क्या नाम है बोलते हैं हम externality को spillover effect है ना spillover मलब हरकते किसी एक व्यक्ति नहीं की लेकिन उसका effect बाकी लोगों पे जा रहा है spillover effect या neighborhood effect हम गड़बड किसी और ने किये है पर उसका effect पड़ोसी को हो रहा है neighborhood effect या third party effect करता कोई और है भुकता third party या side effect किसी एक व्यक्ति के consumption या production activity से दूसरे लोगों पे क्या आसर पढ़ रहा है external activity इसके बहुर सारी नाम है न चलब यहां आप देखते हैं बोलते हैं एक्स्टरनालीटी जो है क्या हो सकती या तो रिpra लोकल हो सकती है कि या तो यूनी डिरेक्शनल होती है मतलब कि इनी रिपयार की तरह होता है यह क्यार की तरह होता या तो यह reciprocal हो सकता है या तो यह unidirectional हो सकता है reciprocal का मतलब क्या है बिटा जैसे की क्रिश का reciprocal वाला त्यार है तो क्रिश को बिटा pinky पसंद है और pinky को भी क्रिश पसंद है यह समझमारी आपको बात है लेकिन unidirectional मतलब क्या बताओ यूनि डिरिक्शनल जो है ये क्या है सौरव का ब्यार है सौरव सौरव को रिंकी पसंद है लेकिन रिंकी को सौरव नहीं पसंद है ये समझमारी बात है तो क्या बोड़ रहा है हम चल जाम बोड़ते है एक्स्टरनलिटी जो है ये क्या हो सकती है reciprocal हो सकती है या unidirectional हो सकती है reciprocal मतलब क्या प्लीज ध्यान देंगे हाँ अगला देखेंगे ठीक है अगली बारी पिटा गौर रफ की चलो तो reciprocal का मतलब क्या ध्यान देंगे बोलते हैं देखो suppose suppose a workshop creates ear splitting noise and imposes externality on a baker who produces smoke है ना तो एक workshop है ना इस workshop के अंदर जो है क्या बताईए machinery वगरा चल रही है drilling machine वगरा चल रही है जिससे बहुत ज़्यादा आवाज जिससे बहुत ज़्यादा noise pollution हो रहा है ठीक है और इसके noise pollution के वज़े से जो है जो पास पासी में जो baker की shop है baker क्या करता है जो baking है baking करता है cakes, biscuits वगरा बनाता है तो इसको बहुत ही इससे तकलीफ होती है ये workshop के हरकतों के वज़े से bakery वालों को तकलीफ होनी है noise pollution के वज़े से लेकिन bakery वाला जब cakes बनाता है biscuits बनाता है तो बहुत ही large scale में बनाता है इस सब चीजे तो इससे क्या होता है बहुत ज़दा smoke create होता है तो इसके चिमनी से बहुत ज़दा smoke वगरा निकलता है तो baker क्या करता है वो air pollution करता है मतलब की मतलब की बिटा जो वर्कशॉप वाला है वो भी अपनी हरकतों से परिशान कर रहा है bakery वाले को बेकरी भी अपनी हरकत से परेशान कर रहे हैं व्रक्शाप़ाए अधिया हो गया है crap क्या होता है तो मैंने आपको ओला थे कि समझो एक एक पब है पब है जहां पर डांस चल रहा है एक दम जबर जस्त बहुत जोड़ों से डांस चल रहा है तो इसके वाज़े से जो चार्ड अकांटेंस बैठें इनको बहुत तकलीफ और इस नॉइस प्लूशन से लेकिन सी ए ओफिस वाले पब वालों को कभी भी तकलीफ में नहीं देते कोई बी चीज की मतलब क्या है यूनिडिरेक्शनल है यह एक्टरनालिटी वैसी भी अकांटेंस कित्ते अच्छ हो दो धिक्कार काम झाल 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 येस गाईज चली चली ठीक है नेक्स्ट नेक्स्ट क्या भी पढ़ना है हमें बताईए अब हमें पढ़ना है टाइपस ऑफ एक्सटेनालिटी आएए चली तो टाइपस ऑफ एक्स्टेनालिटी पढ़ेंगे आजए ये जल्दी से तो अब हम आगए है चार्ट नंबर सेवन पे नहीं एट पर आ चुक है चलो चार्ट नमर एट पर आगा बढ़िया तो बोलते हैं एक्स्टरनालिटी जो है एक्स्टरनालिटी यह दो प्रकार के हो सकती है या तो बिटा यह हो सकती है नेगेटिव एक्स्टरनालिटी या तो बिटा या तो है यह हो सकते बटा positive externality ठीक है राइट तो आएए बात करते हैं सबसे पहले हम negative externality की बात करेंगे चलो तो बोलते है यानि ऐसा क्यों कर रहा है चली कोई बात नहीं वह नख्रे कर रहा था हूँ चली ध्यान देंगे तो क्या वह रहा था हमें आपको बताईए तो दो प्रगार की negative externality होते है या तो negative production externality या तो negative consumption externality अब आपको ऐसा सवाल आता है write a short note on the types of externality तो आपको चारों के बारह में लिखना है negative production externality अगर मैं बात कर रहा हूँ negative production externality की तो इसमें सबसे पहले negative का मतलब क्या है कि हमारे किसी activity के वज़े से third party पे कुछ external cost आ रहा है हमारे वैसे किसी third party को कुछ cost बोन करना पड़ रहा है and production का मतलब क्या है कि हम जो है production की activity कर रहे है तो देखें negative production externality मतलब क्या कि हमारे production activity के वज़े से किसी third party को कुछ external cost इंकर करना पड़ रहा है इसे बोलते है negative production externality ठीक है तो देखो क्या बोलेंगे हाफे it is a negative externality initiated in production मला हम हम जो है production activity कर रहे है initiated in production which imposes an external cost on others which may be received by another in consumption या production मतलब कि negative production externality initiate कैसे होती है कहां से start होती है किसी एक व्यक्ति के production activity के वज़े से किसे दूसरी किसी third party को उसके consumption या production activity में cost बोन करना पड़ता है इसे बोलते है negative production externality तो इसमें मैंने examples आपको बताए है कि अगर हम negative production externality receive करते है production में और negative production externality receive करते है consumption में तो उसके examples दिये है तो समझो अगर कोई factory वाला क्या करता है अपने factory वाला क्या करता है कच्रा अपने पासी के river में dump कर देता है तो untreated waste को कच्रे को पानी में dump कर देता है अब वो जो पानी था उसमें obviously fishes होंगे river में तो fishes की जान जा सकते इससे इट affects the fish output अब जो भी fisher होते है fishers जो fishes को पकड़के उन्हें बेचते हैं marketmen पैसा कमाते है अब ये factory वाले के हरकतों के वज़े से क्या हुआ है fish output कम हो गया है river के अंदर अब जब fishermen जाके fishes को निकालेंगे पानी से तो उनको ज्यादा fishes मिलेंग इच नहीं समझवार है तो it would lead to less catch for the fishermen due to loss of fishes मतलब कि एक वेक्टी ने production activity की factory में जिससे कुछ कच्रा आया उस कच्रे को उन्होंने पानी में फेक दिया तो एक वेक्टी ने कुछ production activity की जिससे जो fisherman था उसका भी जो production activity था जिससे वो पैसा कमाता था उसका भी जो business था fishes को बेचने का उसमें उसको loss हो रहा है इस factory के हरकतों के वज़े से तो negative production externality received in production इसे बोलेंगे negative production externality received in consumption का example क्या है same example एक factory वाले ने क्या किया अपना जो untreated waste था वो nearby river में dump कर दिया अब कुछ लोग होंगे जो उस उस नभी का पानी नहाने के लिए या पानी पीने के लिए यूज करते होंगे तो उनके लिए वो पानी अब खराब हो जाएगा तो वो जो पानी नहाने के लिए या पीने के लिए यूज करते है वो उनकी consumption activity है तो इसे बोलेंगे negative production externality received in consumption समझा क्या आगे बढ़ेंगे next आगे बढ़ेंगे next जल्दी से चलो फिर आता है negative consumption externality मतलब क्या सबसे पहले बीच वाला देखना बीच में क्या लिगा है consumption मतलब क्या कि ये जो externality है ये initiate हो रही है किसी के consumption activity के वज़े से मतलब जो initiator है वो कोई consumption activity कर रहा है इसी व्यक्ति के consumption activity के वज़े से third party पे कुछ external cost आ रहा है या तो third party के production में हो सकता है या third party के consumption में हो सकता है तो पढ़ेंगे क्या लिखेंगे इसके लिए बोलते है a negative externality which is initiated in consumption which imposes an external cost on third party or others which may be received by another in consumption या production तो negative consumption externality received in production का example क्या है तो बोलता है देखो जैसे आप लोग करते बहुत बार classes में इतनी बाते करते हैं इतने spam comment करते हैं कि आपको क्या बता है और इसके वज़े से teacher पुरा परिशान हो जाता है teacher पुरा परिशान हो जाता है तो उसको समझ भी नहीं आदे हैं क्या करेंगे कैसे इस class को संभाल है तो teacher जो है अपना production activity करने में बच्चे उनको disturb कर रहे है तो देखो क्या लिखा है the act of undisciplined students talking and creating disturbance in a class preventing the teachers from making effective instruction यह क्या हो जागा negative consumption externality received in production तो बच्चे क्या कर रहे है कोई productive activity नहीं कर रहे है मतलब वो consumption activity कुछ कर रहे है न मतलब अपने मजे के लिए बाते कर रहे है चिला रहे है class में spam comments कर रहे है जिससे teacher जो productive activity करना चाह रहे है उसमें उसे दिकत हो रही है तो negative consumption externality received in production next negative consumption externality received in consumption क्या होगा कि एक व्यक्ति के consumption के वज़े से दूसरे व्यक्ति को cost incur करना पड़ता है consumption में ही मतलब क्या जैसे smoking का इसमें example आता है कि अगर कोई व्यक्ति public place में cigarette smoke करता है तो उसके दूए के वज़े से जो बाकी लोग वहाँ पे खड़े होते हैं वो भी passive smoking करते हैं तो जब आप without cigarette ऐसा जो cigarette का जो दूआ होता है वो ऐसे normally उसको inhale करते हो से passive smoking करना बोलते हैं और passive smoking करना भी बहुत ज़्यादा हानी कारक होता है health के लिए तो cigarette तो बहुत ज़्यादा बुरी बात होती है तो बोलते हैं किसी एक व्यक्ति के cigarette consume करने के वज़े से दूसरे व्यक्ति जो आजू बाजू में रहता है वो passively smoke करते हैं उनको consumption में क्या करना पड़ता है health हजार होते हैं एक खर्चा करना पड़ेगा यह हो जाएगा negative consumption externality received in consumption समझा न आगे हैं फिर बात करेंगे बिटा positive positive externality से यहां पे भी दो है positive production externality positive consumption externality थोड़ा सा quickly देखेंग बिटा आए जल्दी से येस चलो बात कि देखेंगे प्लीज बोलते हैं positive production externality मतलब क्या बीच वाला शब्त क्या है production मतलब क्या कि ये जो externality है ये initiate हुई हूँगी बेटा production प्रोड़क्शन प्रोसेस में correct and positive है मतलब क्या कि इस activity के वज़े से किसी third party को कुछ benefit मिलने वाला है या तो consumption में या तो production में तो देखो क्या लिखा है a positive externality is initiated in production that confers मनलब gives confers external benefit on others तो पहला point कहां से आता है इस शब्द से आता है बीच वाले शब्द से पहला point आया दूसरा point कहां से आता है ये वाले शब्द से दूसरा point आता है तो positive है मतलब क्या third party भी कुछ external benefit होगा ये production externality मतलब क्या किसी के ये initiate हुआ है production activities से तो क्या है बताईए क्या लिखा है बोलो जल्ली से हमने यहां पे लिखा है अब positive externality is initiated in production that confers external benefit on others which may be received in production or consumption ये भी या तो production में receive करता है कोई व्यक्ति या consumption activity में करता है तो कैसे वह हम देखेंगे ठीक है तो compared to negative production externality positive production externality बहुत ही क्या होता है less common होता है uncommon होता है तो यह बहुत कम देखने को मिलता है कि positive production externality हो तो चलो देखता है फिर भी examples बोलता है पीपी ई received in positive production externality received in production मतलब क्या जब एक फर्म अपने employees को training देता है है ना समझो बिटा कि Reliance company ने क्या किया Reliance company ने जो है गौरफ को training दी हाँ Reliance company ने गौरफ को क्या दिर training दी और इसको दनादन मस्तर train कर दिया अब दो साल गौरफ ने काम क्या Reliance company में और फिर इसने Reliance company को धोका दिया छोड़ गया Reliance company और फिर टाटा में जाके वो join हो गया अब टाटा company वालों को गौरफ को वापस से training देनी पड़ेंगी क्या नहीं तो Reliance ने अपने production activity करने के लिए गौरफ को जो training दी थी इसका फाइदा अब टाटा वाले को मिल रहा है क्योंकि अब टाटा वाले को गौरफ को वापस से training देनी के जलवाद नहीं है यह होता है positive production externality received in production and finally positive production externality received in consumption क्या होता है बोलते हैं when an individual raises attractive garden and a person walking by enjoys the garden तो किसी व्यक्ति ने अपने घर के बाहर बहुत बढ़िया garden बनाया है और उस garden को बहुत अच्छे से maintain करता है तो आजू बाजू में जो भी लोग जाते हैं वो उस garden को देखके बहुत अच्छा feel करते हैं तो जब garden बना रहा है व्यक्ति वो अपने consumption activity ले उसने क्या क्या garden को बनाया मतलब कि यह जो externality है यह किसी के consumption activity से initiate हुई और जो सामने जो third party था वो उस garden को देखके बस खुश हो रहा है उसको अच्छा लग रहा है और उसको कहीं पर pay नहीं करना है तो it is positive production externality received in consumption तो आपको देखके ही पता चल रहा होगा कि य अब नेगेटिव प्रॉरक्शन externality जितना कॉमन नहीं होता है ठीक इस लेस्ट कॉमन कंपरिटिव नेक्स्ट अन फाइनली क्या है बताएंगे लास्ट पोजिटिव कंजम्शन externality मतलब क्या it is initiated in consumption that confers external benefit on others which may be received in production or consumption तो पोजिटिव कंजम्शन externality received in a production तो अगर क्या बता ह है है तो हमने यहाँ पर यह उल्टा हो गया है यह वाला है consumption वाला और यह वाला है production वाला ठीक है तो पहले देखेंगे positive consumption externality received in क्या बताएं received in consumption बोलते हैं अगर एक व्यक्ति ने immunize कर लिया खुद को मलब किसी ने vaccine ने लिया दवाई का अब जैसी उसको कोई ऐसी बीमारी होगी communicable disease जैसे कोविड बगरा तो जंकी ठीक हो जाएगा और इससे क्या होगा अब वो बाकी लोगों में इस बीमारी क तो फैला नहीं पाएगा तो बाकी लोगों को benefit मिलेगा तो किसी एक व्यक्ति के consumption से बाकी लोगों को भी benefit मिल रहा है positive consumption externality received in consumption and positive consumption externality received in production क्या होगा कि अगर कोई व्यक्ति जैसे मैंने बोला कि हम बात कर रहे है विराट तो जैसे बिटा विराट ने क्या किया है विराट ने बिटा विराट ने क्या किया उसने health club join किया अपनी जो है health बनाने के लिए अपनी क्या बताए ये fit रहने के लिए उसने health club club join किया इससे क्या होगा कि अगर वो daily fitness club में जाएगा तो उसके fitness level बढ़ेगा और वो जब काम करने जाएगा अपने company में तो और efficiency के साथ वो काम कर पाएग तो विराट के इस fitness service का consumption करने के बज़े से उसकी company वालों को production activity में कुछ benefit मिल रहा है Positive consumption externality received in production तो बस कितना ही है I hope आपको बाते समझ में आगे होंगी हम next chart पर जा रहे है chart number 9 पर जा रहे है अब इसमें आपको जाना है इसमें क्या देखना है इसमें आपको देखना है कि externalities जो है ये inefficiency कैसे create करती है ये आपको समझाना है तो इसका अगर simple भाषा में आपको एक चीज बताओ simple भाषा में एक चीज बताओ तो क्या होते बताइए externalities inefficiencies कैसे create करती है बोलते देखो जो भी external cost होता है वो हम market price में उसको consider नहीं करते जिससे हमें ऐसा लगता है जिससे देखो मैं एक बात समझे जैसे एक producer है एक producer को अपना production करने का जो खर्चा है वो लगा private cost जिसे बोलते है private cost उसको लगा समझे जैं 15 रुपए per unit पर इसके production करने के बज़े से जो third parties है उनको external cost जहलना पड़ा जैसे ये समझे लिजए अगर ये कुछ pollution वगरा करता है जिसके बज़े से third parties को कुछ खर्चा बोन करना पड़ता है समझो वो है 5 रुपए per unit वो है 5 रुपए per unit तो वैसे तो इस product को बनाने का total social cost क्या है 20 रुपए पर जब ये producer अपना decision लेगा कि price मैं क्या रखो हमारे product का price क्या रखो तो ये जो producer है वो सिर्फ private cost को ही consider करता है वो private cost को ही क्या करता है बोलो वो जो है private cost को ही consider करता है private cost को ही internalize करता है इसको ही internalize करता है अपने decision making में इसके हिसाब से अपनी price set करता है तो उसको ऐसा लगता है producer को कि मेरा तो cost कम है actual में 20 रुबे cost है पर उसको वो चूकी external cost को ignore करता है यहना इसको consider नहीं करता तो उसको लगता है कि उसका cost कम है जिसके वज़े से उसको ऐसा लगता है कि हमारा profit तो ज्यादा है भी यह तो एक काम करते है ज्यादा supply करते है तो जरुवत से ज्यादा supply करता है जिससे होता है बेटा over production and over production जब होता है externality के वज़े से तो इसके वज़े से market failure होता है क्या समझा आपको, क्या बोला मैंने, छीक है, चले, तो अब इसमें आपको सवाल आ सकता है, कि Private Cost क्या होता है, Social Cost क्या होता है, तो आपको उसमें ये चीजे लिखनी है, कि Private Cost क्या है, बोलता है, Private Cost is the cost faced by the producer और consumer, directly involved in the transaction, ये बहुत important है, लाएगे, the cost incurred by the producer और the consumer directly involved in a transaction इसे private cost पोलते हैं, हैना private cost में क्या आता है जो भी खर्चा producer incur करता है प्रोडक को बनाने में, जैसे कि labor को wages देते हैं raw metal खरीदने में, energy, electricity का खर्चा बाकि indirect overheads, जो भी खर्चा producer या consumer incur करता है, तो the cost faced by the producer और consumer directly involved in the transaction, अब actual में समझ लो, अगर कोई व्यक्ती aluminium product बना रहा है aluminium product बनाने के लिए उसका private cost 15 रुपए है पर aluminium का product बनाने के वज़े से जो pollution होता है उससे बाकि लोग को जो health hazards हो रहे है health diseases हो रहे है, वो जो पैसा खर्चा कर रहे है एकनी health के उपर वो वाला पैसा है external cost और ये पांच रुपए जो है ये तो ये producer बोन करता नहीं ये producer ये खर्चा नहीं उठा था लोगों का है ना तो ये होता है external cost तो बहुते देखो देखो यहां पर ध्यान देंगे कि social cost refers to the total cost to the society on account of production और consumption activity कोई भी production और consumption activity के वज़े से society के उपर total में कितना खर्चा, total में पूरे society को कितना खर्चा बोन करना पड़ता है तो बोलते है social cost में private cost भी आता है external cost भी आता है तो social cost are private cost born by the individuals directly involved in the transaction plus external cost born by third parties not directly involved in the transaction तो aluminum product बनाते वगत है ये जो private cost है उसमें तो producer directly involved है transaction तो वो खर्चा private cost पर उस aluminum बनाने के वज़े से इनको जो pollution से बिमारिया हुई इनको उसका खर्चा खुद उठाना पड़ रहा है पर वो तो directly involved है ही नहीं aluminum बनाने में उसे बोलते है external cost यह समझा तो private cost, social cost इस पर आता है बिटा सवाल बहुत बार है एक्जाम में कम से कम दो से तीन बार आ चुका है ओल्रेडी चल वैसे ही बिटा होता है private benefit, social benefit इसी एक किसी व्यक्ति के production या consumption activity से जो उसको खुद को benefit मिलता है private benefit, so the benefit received by the producer consumer directly involved in the transaction private benefit किसी एक consumption या production activity के वज़े से जो society को total benefit होते है उसे बोलते है social benefit, तो social benefit होता है private plus external benefit बोलते है कि हमारे economy में social efficiency कब अचीव होती है बोलते है हमारे economy में socially optimal output या social efficiency कब अचीव होती है जब हमारा marginal social benefit हमारे marginal social cost से equal हो जाता है अब हमारा marginal social benefit जो होता है बेटा marginal social benefit ये कैसा आता है हमारा marginal social benefit ये कैसा आता है ये बोलता है ये आता है marginal private benefit plus marginal external benefit हमने आपको जस्ट अभी पढ़ाया था कि generally बीटा किसी के production activity से बाक्यों को कुछ benefit मेरे ये बहुती less common चीज़ है हमने जस्ट पढ़ा था राइट किसी एक व्यक्ति के किसी एक व्यक्ति के बीटा सुन्याबाद ध्यान से किसी एक व्यक्ति के production activity के वज़े से किसी third party को benefit मिले ये बहुती less common चीज़ होती है मतलब की production activity से external benefit मिले इसके chances बहुत कम होते हैं तो इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पे इसको ignore करते हैं हम बोलते कि marginal external benefit मिलना बहुती less common चीज़े इसे ignore करो इसे zero मानो तो इसलिए हम marginal social benefit को ही marginal private benefit मानते है कहाँ पे हमारे इस graph के अंदर ठीक है और ये दर्शा आता है बिटा हमारा demand curve हमको जितना benefit मिले का उसके हिसाब से ही हम पैसा पे करेंगे ना तो यहां पे जो हमारा marginal social benefit है बिटा यहां पे जो हमारा marginal social benefit यह जो हमारा marginal private benefit यह हमारा marginal social benefit भी है क्यों कि हमने marginal external benefit को ignore किया है अब हमारे जो producers होते हैं वो तो marginal private cost को ही consider करते हैं वो तो external cost को consider नहीं करते हैं तो हमारे जो producers होते हैं बिटा वो marginal private benefit जो demand कर्व है और marginal private cost जो supply कर्व है इसके intersection से जो हमारा output आता है हम वो वाला output बनाते हैं और उस price पे चीज़े बेचते हैं बट actual में हमें production के वज़े से कुछ external benefit भी होगा external cost भी उठाना पड़ेगा society को तो marginal social cost होता है MPC plus marginal external cost तो actual में producer को ये consider करना चाहिए था अपना supply कर्व और actual में हमारे producer को इस equilibrium के हिसाब से production करना चाहिए था तो इसके हिसाब से production करना चाहिए था लेकिन हम कर रहे हैं इतना production क्यूंकि हम marginal external cost को ignore करते हैं इसलिए समझा क्या इसको internalize नहीं करता कौन हमारा producer जिसके वज़े से हम over production करते हैं देखो जितनी जरुवत थी उससे ज्यादा का production हम करते हैं तो externality के वज़े से over production होता है जिससे क्या होता है हमारा market failure होता है और यह जो area यहाँ पर दिख रहा है आपको यह वारा यह area बताता है loss of social welfare मतलब क्या है सर इसका loss of social welfare कि जब हमारे economy में equilibrium level of equilibrium के हिसाब से goods and services नहीं बनते हैं तो loss of social welfare होता है इसे बोलते है dead weight losses ठीक है यहाँ पर equilibrium आना चाहिए था पर हम इस equilibrium के हिसाब से production करते हैं इसलिए यह dead weight losses economic को उठाने पड़ते है loss of social welfare होता है यहाँ इतने area जितना चल आगे next फिर बात आती है इसमें चलो next अगला चार्ट देहीं है चार्ट में 10 आगे है चलो next तो हमने externality पढ़ लिया क्या जोड़दा बात है सर externality हो गया अच्छा अब क्या बचासा देखो अरे यार यह उसको बहुत ही चार्ट थोड़े से वह है ना बहुत बड़े चार्ट से ना इसलिए चलो चार्ट नमबर 10 पर हमें जाना है ठीक है हां चलो हमने अभी तक क्या देख लेटा बोलो वाइडू क्या होता है यह समझाते है फ्विक लिधेंगे एक दा आपको प्राइवेट गुड्स को यूज करना है तो आपको उसको खरीदना ही पड़ता है जैसे पबलीक गुड्स में ऐसा नहीं होता पबलीक गुड्स के केस में आपको किसी को डारेक्ट पेमेंट करने की जरवत न प्राइवेट गुड्स के केस में आपको किसी औरेक्ट पेमेंट करने की जरवत नहीं होती है लेकिन प्राइवेट गोर्द में आपको कोई पैसा दिना नहीं नेक्स्ट प्राइवेट गुड्स जो हे मिटा ये rivalrous in nature होते है है ना rivalrous मतलब क्या simultaneous consumption not possible अगर जैसे ये mobile phone मैंने खरीद लिया है तो अब ये mobile phone जब मैं use करूँगा तो इसका usage मैं किसी और को करने नहीं दूँगा उसमया तो rivalrous मतलब simultaneous consumption not possible next excludable का मतलब क्या है कि भहिया अगर private goods को खरीदने के लिए तो किसी व्यक्ति ने पैसा नहीं दिया है तो हम उसे हकाल सकते है तो it is possible to exclude और prevent consumers who have not paid for the product excludable nature of the private goods next they do not have the free rider problem free rider problem मतलब क्या बोलते है कि कुछ लोग क्या सोचते है कि जैसे government roads, bridges ये सब तो बनाएगा ही ना तो हमें अलग से tax देने की जरुवत क्या है कुछ लोग जोग जो tax दे रहे ना वो देते रहे हमको तो फुकड में सम मिल रहा है public park मिल रहे है, electricity मिल रही है है ना मतलब roads वगरा में roads मिल रहे है, bridges मिल रहे है तो बोले जब बाकी लोग खर्चा कर रहे हैं tax facts का हम नहीं करेंगे हम tax pay नहीं करेंगे जब फुकड में सम्मिन तो यूज करो इसे बोलते free rider problem ये free rider problem public goods में देखने को मिलता है private goods में देखने को नहीं मिलता क्यों? क्योंकि private goods को use करने के लिए पैसा देना ही पड़ता है जो पैसा देंगा वही यूज कर पाता है उसको लेकिन चुकि public goods को लोग freely use कर सकते हैं इसलिए उसमें free rider problem होता है next मलब लोग चीजों को use करना चाहते हैं लेकिन पैसा नहीं देना चाहते इसे बोलते हैं free rider problem next देखेंगे owners of private goods can exercise private property rights and can prevent others from using the good अगर ये good मैंने खरीदा है तो ये मेरी private property है मैं आपको रोक सकता हूँ मेरे mobile को use करने से क्योंकि मेरी खुद की property मेरे खुद का good है इसलिए and समझो बेटा कि अगर मैंने mobile खरीदा और मैंने mobile खरीदा बेटा 5000 रोपेगा तो मेरा mobile बनाने के लिए company को 5000 का खर्चा हुआ तो ये मैंने mobile खरीद लिया अब समझो अब समझो लिजए बेटा कि मोहित को हाँ समझो अगर मोहित को mobile phone खरीदना है तो क्या मोहित के लिए company को नया mobile phone बनाना बड़ेगा अलग से अलग से रिसोर्स पे खर्चा करेगा अलग से नया mobile phone बनेगा जिस पे additional resource cost होगा तो इसके रहे वापस से company को 5000 का खर्चा करके बाद में ही वो mobile phone खरीदना बेच पाएंगे मोहित को इसका मतलब है कि for supplying additional private goods सुनना बाद ध्यार से for supplying additional private goods additional resource cost is involved but government ने बिटा road बना दिया और इस road पे government ने समझो 50 करोड रुपे खर्चा कर दिया अब इस road पे मैं जा रहा था मैं तो रस्ते से जा रहा था भेलपूरी खा रहा था फिर बाद में मोहित को मिर्ची लगी तो मोहित भी आ गया यहाँ पे मोहित भी आ गया रस्ते बे चलने के लिए तो क्या जब मोहित अब इस road को यूज करेगा तो क्या government को वापत से 50 करोड रुपे खर्चा करने है क्या मोहित के लिए नहीं मलब की public good के case में हमें हर अलग अलग व्यक्ति के लिए अलग अलग resource cost इंकर करने के जरुवत नहीं होती जबकि private good के case में हर अलग अलग व्यक्ति के लिए अलग अलग product बनाना पड़ता है और उस अलग अलग product के लिए additional resource cost लगता है ये logic समझ मा रहा है चले आगे next हाँ फिर इसके बाद समझा तो आप देखेंगे अभी next character six of public goods देखेंगे चले तो public goods के character six की public goods कैसे होता है ये भी बहुत बार बीटा question आता है exam में बहुत बार आता है आपने कंपल सीरीस में भी देखाऊगा बहुत बार था बहुते कि the consumption of the consumption of public goods is collective in nature collective in nature होता है no direct payment by consumers यहाँ पर consumer पर direct payment नहीं करना है इसको use करने क्ले तो हम public goods को collective consumption या social good भी बोलते हैं ये non-rivalrous in nature होता है मतलब क्या simultaneous consumption possible है अगर एक road पर मैं चल रहा हूँ तो क्या कोई और नहीं चल सकता है दूसरे पर लोग भी तो चल सकते है माला हम public goods को consumption of a public goods by one individual does not reduce the quality और quantity available for others ये बहुत important है आपके technical language next non-excludable अरे भीया अगर समझ लीजे कि मैं road पर चल रहा था मैंने बोला मैंने तो भीया tax भरा है लेकिन क्रिश जब road पर चल रहा था तो मैंने बोला क्रिश तुम तो अभी student हो तुमने तो tax भरा ही नहीं है तो तुम इस road पर नहीं चल सकते हैं ऐसा चलता गया नहीं बोले अगर किसी व्यक्ति ने पैसा पर नहीं किया है किसी public goods को use करने के लिए फिर भी हम उसे हकाल नहीं सकते हैं हम उसको deny नहीं कर सकते हैं तो if the good is provided one individual cannot deny another individual's consumption even if they have not रोक नहीं सकते हैं उसके consumption से and then public goods indivisible nature के होते हैं जैसे क्या हम रोड को ऐसे divide कर सकता गया क्या रोड को हम ऐसे divide कर सकते गया कि इतना part मेरा इतना part क्रिश का इतना सौरफ का इतना मुहित का इतना गौरफ का ऐसे क्या हम इसे divide कर सकते गया नहीं कर सकते तो ये indivisible nature का होता है नेक्स्ट आपको public goods के case में ही externalities inadequate property rights and free rider problems देखने को मिलते हैं inadequate property rights मनलब क्या मनलब कोई भी जो है public goods पे अपना right नहीं जता सकता obviously आप ऐसे जैसे लोग बोलते हैं ऐसे generally कि हमारे घर के सामने वाला जो road है वो हमारा road है तो वहाँ पे अगर तुमने गाड़ी रखा तो हवा निकाल देते हैं बोलते हैं ये हमारा जगा है बेटा वो किसी की जगा होती नहीं हो सब की जगा है आप ऐसे अपनी property rate exercise नहीं कर सकते है ठीक है तो जो public goods होते हैं उसमें property rate exercise नहीं कर सकते है अपना राइट एक बार पब्ली गुड़ प्रोवाइड़ कर दिया तो अब कोई दूसरा व्यक्ति जब उसे यूज करेगा समझो एक बार road बना लिया पचास करण रूपे खर्चा हो गए अब मैंने जब यूज किया road को तो ठीक है जब मोहित ने किया तो कहा है मोहित के लिए वापस से पचास करण खर्चा करने बढ़ेंगे कहा है नहीं तो पब्ली गुड़ के केस में आपको once the good is provided additional resource cost of another person consuming the good is zero इसका ये मतला है ठीक है चली क्या बासन मा के बताई एक फास्ट जली से ओके वेरी बॉन next बोलते देखो पब्ली गुड़ जो है पब्ली गुड़ जो है generally बेटा they do not provide the incentives that will generate optimal market reaction बना जिससे आप उस पे उतना ज़्यादा profit नहीं कमा सकते पब्ली गुड़ पे तो अगर हमने market को अपने हाल पे छोड़ दिया if market is left to itself the public goods will not be produced at all और they will be under produced तो जितनी जरुवत है उतना production public goods का नहीं होगा अगर government ने intervention नहीं किया तो so this leads to market failure तो public goods का भी under production होता है ठीक है चली आगे बात यहाँ पे खतम नहीं होई बिटा अभी इसके अंदर अब आपको और चीजे पढ़नी है public goods के अंदर है हाँ अब आपको इसके अंदर बिटा क्या पढ़ना है चलो वो देखते हैं तो सबसे बिला आपको पढ़ना है इसमें सबसे बिला पढ़ना है आपको classification of public goods फिर आप पढ़ेंगे हाँ फिर आप क्या पढ़ेंगे इसके बाद चलिए अड़े यार चलिए और यार चलिए कोई बात नहीं तो सबसे बिला पढ़ेंगे classification of public goods फिर आप पढ़ेंगे impure public goods या hybrid good फिर आपको मैं पढ़ाओंगा क्या global public goods एंड देन आपको पढ़ाओंगा मैं the free radar problem है ना तो चलो बात करेंगे सबसे बिले classification of public goods है ना तो यहाँ भी देख क्या लिखा है excludable non excludable इसके लिए भी मैं आपको एक समरी बताई थी हाँ मुझे बताईए excludable का मतलब क्या है कि अगर excludable का मतलब होता है बटा कि अगर तुमने पैसा नहीं दिया तो हम तुमको हकाल सकते है मतलब क्या अगर तुमने पैसा नहीं दिया फिर भी हम तुमको हकाल नहीं सकते है मतलब तुमको समद्वारे we cannot deny consumption राइवलरस मतलब क्या simultaneous consumption simultaneous consumption simultaneous consumption अगर कोई ऐसा प्रोडक्ट होता है जो राइवलरस भी है एक्सक्रूडेबल भी है वह होते है वहते है प्यॉर प्रायव फ्रैवेट ब distinctive होते है लेकिन राइवलरस है मतलब कि अगर पैसा नहीं दिया तो हम तोंको हकाल नहीं सकते मलब सबको allowed है उसको यूज करने हैं बट-sil SUV यह और ये कि देना राइवलरस हैं तो fish stock forest resources अगर कोई व्यक्ति एक pond के अंदर fishing कर रहा है तो उस pond में उस lake में आपके sedemus lake में कोई भी जागे fishing कर सकता है अब समझो उस lake के अंदर 100 fishes है और उसमें से krish जो है 50 fishes उसने निकाल ली उसमें से तो अब जो है जो remaining fishes है वही बचेंगी बाकी लोगों के लिए जो 50 fishes krish निकाल के चला गया है वो fishes जो है अब दूसरों को नहीं मिल पाएंगी तो common access resources rivalrous होते हैं बट non-explodable होते हैं next non-rivalrous and explodable मतलब क्या simultaneous consumption possible है लेकिन अगर पैसा नहीं दिया तो हम तुमको use करने नहीं देंगे यह होते हैं आपके club goods जैसे की cinema तो cinema में क्या है multiple लोग साथ में मिलके movie देख सकते हैं येस लेकिन जो ticket खरी देगा उसको ही अंदर जाने देंगे बाकियों को अंदर जाने नहीं देंगे समझा आगे yes then have pure public goods क्या होते हैं non-explodable and non-rivalrous ये तो pure public goods जैसे के defense service मलब military service की बात कर रहा है national defense ठेके next फिर बात आते हैं इसमें चलो दोनों के features होते हैं इसके अंदर जैसे की open access wifi जितने ज्यादा लोग railway station and airport पे open access wifi से connected रहेंगे उतना हर व्यक्ति को कम speed मिलता है correct तो the benefit and individual gets depends on the number of users open access wifi जैसे इसका example है ना बोलता है impure public goods also differ from pure public goods in the sense that they are often excludable to generally impure public goods excludable nature के होते हैं जैसे cable television तो cable television को भी multiple लोग देख सकते हैं लेकिन बीटा क्या बताएगे यह excludable होता है तो देखो क्या लिखा है it is non rival because the use of cable TV by other individuals will no way reduce your enjoyment अगर multiple लोग इसे use कर सकते same time पे cable satellite television को लेकिन जिन लोगों ने cable TV service के लिए पैसा दिया है उनको ही वो connection मिलेगा बाकियों को नहीं मिलेगा तो यह क्या थे impure public goods या hybrid goods अब इसके अंदर टाइपस आते हैं आपके इसके अंदर आपके टाइपस आते हैं तो बुचानन भुला ने बुला था कि इत इस आव्डी गूट्स थीह आपके गूर्ट्स यह और णीगूट्स विचार रेपलीगेबल अगने जैसे अगा इसे सेंसे इंग्रेश सेंविसें मूटिपर लोग प्रोषे हैं तो यह प्रक्राइब निचर के होते हैं, therefore individuals who are excluded from one facility may get similar services from equivalent provider जैसे की gyms, जैसे की gym, fitness center, अगर एक gym में आपको membership नहीं मिली, क्योंकि उसमें full हो गये थी admissions, तो आप दूसरे gym, दूसरे fitness center में जाके ले सकते हैं, तो club goods क्या होते हैं, यह replicable nature क्या होते हैं, बुचा निन ने सबसे बिले इसकी बात की थी, next, फिर क्या है, दूसरा होता है, बिड़ा, variable use public goods, तो यह बताया था किसने, Oakland and Sandmo, ने बताया था, क्या, variable use public goods के बार में, बोलते हैं, once they are provided, everybody can use it, जैसे कि roads, bridges, तो variable use, एक बार इसको provide कर दिया, तो आप multiple लोग उसे use कर सकते हैं, same point of time पे, तो बोलते हैं, यह excludable भी हो सकते हैं, non excludable भी हो सकते हैं, बोलते हैं, अगर यह excludable होंगे, if they are excludable, तो आप इसके congestion को, क्या कर सकते हैं, इसके congestion को control कर पाएंगे, इसके consumption को control कर पाएंगे, है ना, तो if they are extrudable, the frequency of usage can be controlled, है ना, और generally variable use public would non-replicable होते है, मतलब क्या, इसके जैसा same दूसरा वो नहीं बना सकते है, so इसलिए इसका access सबको मिलना चाहिए, इसका ये मतलब है, मतलब क्या बेटा समझो, कि आपके घर से, जैसे मैंने बोला, मनी बात समना बेटा ध्यान से, मैंने ब अमीशा, मैंने बोला, अमीशा के घर से, पिंकी के घर का एक रस्ता था, ये हाइवे था, हाइवे वाला रस्ता, अब अमीशा को ये हाइवे पे, समझ लो, उसने टोल का पैसा नहीं दिया, उसने बोला, मैं टोल का पैसा नहीं दूगी, जैना, अगर मुझे इस हाइवे स से जाने तो मैं टोल टैक्स पे नहीं करूँगी तो आमिशा ने मुला कि अब मैं क्या करूँगी मैं अपना अलग रस्ता बनाऊंगी पिंकी के घर जाने क्लिशा होता गया तो यह जो एक टाइक का बनांगी तो इसा चलता है ईसे चलता है Hoje की होता recib एकसेस है वह सबको मिलना चाहिए इसका यह मतलब इंच्ट इसके बाद अगला देखें इसे next next है quasi public goods जली देखेंगे quasi public goods या mixed good बोलते हैं बहुत ज्यादा important इसे हम near public good भी बोलते हैं ये जो line पड़ रहा हूँ ये आपके paper में दिखनी चाहिए वरना मैं ही आपको फटके लगाऊँगा बोलते हैं the external effect associated with the consumption of a private good वो external benefits जो है उसमें public good जैसे characteristics है समझो अगर आपने measles जैसे पहलो chicken pox में होता है न वो measles तो आपने you got inoculated yourself against measles मतलब क्या अगर एक व्यक्ती ने ऐसी दवाई ले ली जिससे अब उसे measles या chicken pox या corona नहीं होगा समझाए तो उस दवाई से क्या होगा उसको तो benefit मिलेगा ही पर अब वो ये वाली बिमारी को बाकी लोगों में फैला नहीं पाएगा तो इसके इस consumption करने के वज़े से इस private good इस medicine को इस vaccine को consume गरने के वज़े से बाकी लोगों को जो benefit मिल रहा है वो एक public good की तरह है तो इस यक्ति के consumption activity जो है उससे जो benefit मिल रहा है बाकी लोगों को it has characteristics of public good इसमें आप education का भी example लिख सकते हैं कि अगर आप पढ़ाई करेंगे तो आपको तो इससे फाइदा होगा ही future में आप को jobs अच्छी मिलेगी आप अच्छा business करेंगे अच्छा पैसा काम आपएँगे बट इससे future में आप knowledge आपकी बड़ेगी तो इससे आप क्या कर सकते है future में knowledge में contribution कर सकते है आपके subject में कुछ contribution कर सकते है आप कुछ books होगा लिख सकते है जिससे बाकी लोगों भी उसका फाइदा मिले पिर क्या आप है आपका बताएगे common access resources तो बोलते है देखो यह आपर क्या लिखा है बोलते है these are non extrudable in nature क्योंकि अगर किसने पैसा नहीं दिया तो उसको हका नहीं सकते है उसको भी आप मना नहीं कर सकते है consumption करने से है ना non extrudable nature क्यों होते है बट यह rivalrous होते है their consumption lessens the benefit available for others तो जैसे fisheries, forest यह सब क्या है natural resources यह सब common access resources में आते हैं तो generally बिटा यह चूकी free में available होते हैं हमारे पास इसलिए लोग क्या करते हैं इनको overuse करते हैं जिसके वज़े से इनका depletion या degradation होता है future में और जब हम हमारे common access resources को overuse करते हैं जब हम हमारे common access resources को overuse करते हैं जिससे उनका degradation या depletion हो जाता है इसको बोलते है tragedy of the commons तो tragedy of the commons जो है बिटा यह गैरेंट हारडिन करके एक एक इकनॉमिस्ट है इन्होंने अपनी article tragedy of the commons में इसके बारे में लिखा था इन्होंने बुला था कि when rivalrous but non-exprudable goods मतलब क्या common access resources यह यह तो होता है जिको common access resources क्या थे बिटा यह rivalrous थे and non-exprudable थे तो बोलते when rivalrous and non-exprudable goods are overused to the disadvantage of the entire world इसे क्या मोलते है tragedy of the commons ठीक चले तो यह बात सेन में आगे बताए यह fast बाके अब उसमें दीट कर सकते है अगली बात तो अब हम why do market fails इसमें हमने क्या कर दिया market power देख लिए externality देख लिए public goods वाला part हमने देख लिए अब हमने देखना है incomplete information वाला part ठीक है चलो आईए तो जल्दी से देखेंगे अभी आज़ो यार प्रिज आ जाएंगे तो incomplete information सबसे पहले सबसे पहले चलो जल्दी से देखेंगे तो 2 मिट का break भी ले लेंगे इसके बाद ये हो जाने के बाद ठीक है चलो धान दो incomplete information चेक करेंगे क्या वोलते देखो सबसे पहले incomplete information समझने के लिए आपको समझने बढ़ेगा perfect competition क्या होता है sorry perfect information तो incomplete information समझने के लिए आपको बढ़े perfect information क्या होता है ये समझना जरूरी है बोलते है perfect information का मतलब है कि जब हमारे market में buyers and sellers के पास full information होती है about anything that influences that decision making तो जब आप कोई product खरीदे है या आप कोई product को बेचते है तो जब buyers and sellers के बास complete information है उस product के बारे में तो हम बोलते हैं कि perfect information exists कर रही है market में लेकिन real life में बेटा ये assumption is not fully satisfied in real markets क्योंकि generally बेटा कुछ products होते हैं ऐसे बहुत ही complex nature के होते हैं जैसे cardiac surgery अब डॉक्टर चाहा के भी patient को पूरी intricacies नहीं समझा सकता financial products तो जो लोग mutual funds बेचते हैं वो लोग एकदम speed में बोलते हैं mutual funds are subjected to market risk please read all scheme related documents carefully तो अब scheme related documents पर सब चीज़े लिखी रहती पर लोग वो पढ़ते थोड़ी ना है है ना तो mutual fund खरीदने के बेले उनको भी पूरी जानकारी नहीं होती mutual fund के बायों फिर भी उसको खरीदे है है ना तो जनरी भी बोलते हैं कभी कभी nature of products इतने complex होते हैं कि चाहा के भी buyers जो हैं उसका पूरा information नहीं जान पाते हैं उस चीज़ का next बहुत बार consumers are unable to quickly find sufficient information on the best prices and quality of the product अब मैं समयलीजे उस दिन बिटा मैं समयलीजे मोबाइल फोन का cover खरीदने जा रहा था ठीक है अब मेरे पास इतना time नहीं था कि मैं पुरा research करूँ कि कहां पे mobile phone का cover सस्ता मिलेंगा कहां पे अच्छी quality मिलेंगी मैंने एक जगा से 500 रुपे का cover खरीद लिया एक दुकान से कुछ दिनों बात मुझे पता चला कि इससे भी ज्यादा अच्छी quality का cover 200 रुपे में मिल रहा है किसी दुकान में तो मैंने तो खामखा ज्यादा पैसा खर्चा कर गया ना पहले बट बहुत बार क्या होता है हमारा पास इतना समय ही नहीं होता लोगों के पास है ना देखो क्या लिखा है consumers are unable to quickly find sufficient information on the best prices and quality of products जिसके वाज़े से incomplete information है उनके पूरा जानकारी है ही नहीं कि हमारे बढ़ा कहां पे ज्यादा अच्छा मिल सकता है जिसके वाज़े से क्या होता है वो ज्यादा पैसा खर्चा कर देता है ना आगे उनके choices distort हो जाती से बोलते है distort distorting choices से बोलते है next देखो क्या लिखा है आगे people are ignorant बहुत बार people ही ignorant होते है people are ignorant of many matters in the market generally they have inaccurate or incomplete data and they make wrong choices and decisions and the above reasons lead to information failure जब information failure होता है बेटा तो इसके वाज़े से asymmetric information adverse selection and modest hazard जैसी चीज़े होती है so this affects the ability of the market to efficiently allocate the resources अब जिस चीज के लिए आपको 200 रुपे नहीं देने चाहिए थे उसके लिए भी आपने 500 रुपे खर्चा कर दी है यह तो गलत है आपके resources efficiently allocate नहीं हो पाए हमारे है ना so क्या लिए है कि this affects the ability of the market to efficiently allocate the resources and therefore it leads to market failure है ना because the party with better information has a competitive advantage तो यहाँ के आपके आती बाते क्या बताई इसमें तीन बाते आती है the seller knows more than the buyer और vice versa किसी एक transaction में seller के पास ज्यादा जानकरी है buyer से या buyer के पास ज्यादा जानकरी है seller से और वो एक दुसरे के साथ पूरी जानकरी शेर नहीं कर रहे है इसे बोलते हैं imbalancing information होना या asymmetric information होना and this can lead to distort choices and this can distort choices when one party to a transaction knows a material fact that other party does not this phenomenon which is sometimes referred to as the lemons problem is an important source of market failure the lemons problem हम आगे आपके साथ discuss करने वाले है ठीक है आगे next तो बोलते हैं कि जब बेटा asymmetric information होता है ना तो asymmetric information के वज़े से adverse selection करते हैं लोग asymmetric information के वज़े से adverse selection करते हैं लोग तो क्या होता है adverse selection मतलब क्या it is a situation in which one party toward contract possesses information relevant to the contract that the corresponding party does not have जब एक contract के अंदर एक party के पास कुछ ऐसी information है जो relevant है contract के लिए पर वो वाली information दूसरे party के पास available नहीं है इससे asymmetric information आती है इससे asymmetric information create होती है और इसके वज़े से लोग जो है गलत decisions लेते हैं market में जो चीज खरीदनी चाहिए थी वो नहीं खरीदते और जो चीज नहीं खरीदनी चाहिए थी उसे खरीदे लेते हैं समझ मारा है तो बोलता है this leads to adverse selection है ना तो क्या होता है asymmetric information क्या बताइए about quality eliminates the high quality goods from a market and buyers end up either selecting substandard products or leaving the market all together तो जब हमें quality के बारे में पूरी जानकरी नहीं होती है किसी चीज के बारे में तो हम ना चाहते हुए भी low quality products खरीद लेते हैं market में जिसे बोलते हैं lemons problem जिसे बोलते हैं lemons problem तो जब हमें पता नहीं होता कि कि किसी प्रके quality कैसी है तो हम seller के बातों में आ जाते है, seller बोडते हैं हाँ बहुत अच्छा है product लेव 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 तो हमें तो पता आगी था कि actual product की quality अच्छी नहीं है हमारे पास product के quality की पूरी जानकरी नहीं है हमें पता ही नहीं कि actual product अच्छा नहीं है सब स्टेंडर क्वालिटिक है, फिर भी हम उसे खरीद लेते हैं, मला हम एक lemon प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, lemon प्रोड़क्ट खरीदना मतलब क्या? low quality का प्रोड़क्ट खरीदना, तो अगर हम market में low quality प्रोड़क्ट से ज्यादा खरीद जाएंगे, तो अपने आप market से high quality प्र अब उनको अपने clients के health के बारे में पूरी information नहीं होती, कभी भी insurance company वाले जब insurance पेशते हैं, तो पूछते हैं, क्या आपको कोई, क्या आपको कोई बिमारी है, तो सब क्या वेगा, नहीं हमको कोई बिमारी नहीं, कोई थोड़ी नहीं ऐसा बदाएंगा, हाँ हाँ हमको बि insurance company वालों को अपने सारी बिमारीों के बारे में बता देता है, तो insurance company वाले आपसे ज्यादा premium चार्ज करता है, तो इसलिए हर व्यक्ति क्या करता है, insurance premium लेते हैं वक्त अपने पूरी जानकर ही नहीं बताता है, तो इसके वज़ए से insurance, जो insurance company वाले है, वो high risk and low risk लोगों के बीच में डिफ्रेंस सेशन नहीं कर पाता जैसे कि सम्झों बटा एक व्यक्ति है एक्स एक है वाई अब एक्स को बहुत ज्यादा है इसको बहुत जादा डिमारी यह पर यह बताता नहीं इन्शूरांस कम्नीवाले को यह बोलता मैं बिल्कुल ठीक हूं और वाई जो व्यक्ति है इसको डिलकुल से ही इसको कोई विमारी और यह ऐसी ही चीज बताता है कंपनी को कि हम सब्दे कोकी दोनों को इसकीज बता रहे हैं अब क्या होगा दोनों को समझो हमने 10,000 रुपे का प्रीमियम चार्ज किया इंस्वर्णस कमपनी वाले ने 10,000 रुपे का प्रीमियम चार्ज किया अब कुछ समय बाद Mr. X को समय दीजे कुछ बीमारी होगी एक्स्ट्रीम में और उसकी डेथ होगी तो अब क्या होगा इंस्वर्णस कमपनी वाले को Mr. X को क्लेम देना पड़ेगा तो इंस्वर्णस कमपनी वालों को लगेगा यार यह तो रिस्क बहुत बढ़ रहा है है ना तो इसके चलते वो क्या करेंगे बाकी लोगों का भी प्रीमियम का अमाउंट बढ़ाना चालो कर देंगे तो जब सब लोग अपने हेल्थ के बारे में करेक्ट इन्फोर्मेशन इंस्वर्णर को नहीं देते हैं इसके वज़े से इंस्वर्णस कमपनी वाले हाई रिस्क और लो रिस्क पर्सन के बीच में differentiation करना नहीं नहीं differentiate नहीं कर पाते हैं so this forces the price of insurance to rise और भले ही कोई व्यक्ति healthy हो वो भी फिर सोचता है यार इतना महेंगा है insurance छोड़ो मैंनी लेता है न छोड़ो मैंनी लेता है न तो this also further increases the proportion of unhealthy people among the insurance and thus raising the price of insurance even more तो यह कहा है adverse selection ठीक है आगे और फिर बात आते हैं moral hazard यह भी बहुत जब दस पॉन्सेंट मॉरल हजार मॉरल हजार क्या होते हैं वो ते अराइजस में वेन क्या बताएँ it is about an informed persons taking advantage of a less informed person through unabsorbed action तो इसमें भी आपका आता है क्या गाड़ी का comprehensive गाड़ी का comprehensive insurance तो comprehensive insurance का मतलब क्या होता है कि गाड़ी में अगर कुछ भी तूटा फूटा तो insurance कमनी वाले पैसा देंगे आपको और वो आप ठीक करवा सकते हैं तो कुछ लोग ऐसा होते हैं कि वो मस्तपे की कार खड़ीते हैं और उसका comprehensive insurance निकालते हैं और फिर इस कार को जान बूच के एकड़म रफ ली चलाएंगे रफ चलाएंगे एकड़म जान मुझके ज्यादा speed में चलाएंगे क्यों ऐसा क्योंकि उनको मालूम है कि भाईया अगर भले ही कार का accident हो जाए भले ही कार में कुछ तूट फूट जाए ये company है ना insurance वाली वो पैसा दो देंगी ची यह होता है moral हजान तो it is क्या बताएंगे it is about an informed person taking advantage of a less informed person through an unabsorbed action इसे बोलता है moral हजान तो याद रखेंगे ठीक है आपको life insurance वाला याद रखना है ठीक है चलो तो यहां पर हमारे दो यूनिट खतम उचुके हैं अब हमारे unit 3 and unit 4 हमारा बचा है तो हम क्या करेंगे दो मिट का पहले break लेंगे ठीक है दो मिट का break लेंगे एंद फिर हम आगे बढ़ेंगे ठीक है चली तो यहां पर हमारे डो मिट का break लेंगे दो मिट बाद वापस से मिलेंगे आपसे ठीक है चलो बाबाए मिलते हैं कर दो कर दो झाल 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 फिस्कल फंक्शन्स के बारे में तीन फंक्शन्स जो रिचर्ड मजगरेप में बताये थे तीन फंक्शन्स के बारे मार्केट फेलियर क्या होता है और इसके हमें इसके हमने चार रीजन्स भी पड़े अब यूणिट थरी में बीटा हम पढ़ने वाले हैं कि ये मार्केट फेलियर को रेजोल्फ करने के लिए ठीक करने के लिए गवर्बनेट कैसे इंटरविन कर सकता है brightness में इसे ठीक کرने कें लिए समझ मार्बनेट कैसे इं प्राइली बात आते हैं कि government कैसे intervene करेगा market power को कम करने के लिए दूसरी बात इसमें आती है कि government कैसे intervene करेगा externalities को correct करने के लिए merit de-merit goods के case में government कैसे intervene करेगा government जो है public goods के case में कैसे intervene करेगा then क्या दिया है price intervention through non-market pricing इसमें क्या करता है government कैसे prices जो है set करता है चीज़ों के कुछ कुछ that information failure को correct कैसे करेगा and equitable distribution कैसे achieve करेगा यह हम बात देखें का पर बताई हमारे इस unit में चली तो सबसे बले इसमें बात करेंगे government market power को minimize कैसे करेगा हमें यह देखना है ठीक चली चली ध्यान देंगे बड़ा प्लिच ध्यान देंगे चली तो सबसे बिले है market power क्या होता है तो आप सबको बता है market power क्या है the ability of a firm to profitably raise the price over its marginal cost in such a way that they can earn positive economic profits यह था market power यहादर है अच्छा market power के वज़े से क्यों होती है बताई है आपकी market फिलर क्यों होता है क्योंकि जिनका पास market power होता है वो लोग ज्यादा prices charge करते हैं and जान भुष के कम output बनाते हैं and under production करते हैं correct तो देखे तो मतलब monopoly के वज़े से बहुत problems होती है monopoly जब होते तब ही market power होता है तो government क्या कर सकता है government can intervene by establishing rules and regulation designed to promote competition and prohibit the actions that are likely to restraint competition तो जो चीज़े competition के खिलाफ है जो activities उसे रोको उसे कम करो और competition को promote करो बोलते हैं यह जो हमारे legislation होते हैं यह country to country differ करते हैं जैसे इंडिया में competition act होता है है जो हमारे mergers acquisition के समय पे competition commission इंडिया से हमें permission लिने पड़ती है तो यह लोग ensure करते कि market में competition बना रहना चाहिए USC antitrust laws होते हैं यहीं सेम काम करता है वह competition act जैसा है और government क्या क्या कर सकते है देखो क्या दिया है आपर yeah or government क्या क्या कर सकता है देखो Market power के लिए देखो क्या दिया है yes बोलते गी government क्या कर सकता है market liberalization कर सकता है बार introducing competition in the previously monopolistic sector such as energy telecommunication जैसे बिटा 1991 के पहले before 1991 टेलीकॉम सेक्टर में टेलीकॉम सेक्टर में एनर्जी सेक्टर में सिर्फ गवर्मेंट ही अलाउड था बिजनस करने के लिए लेकिन बाद में गवर्मेंट नहीं क्या आखिए इस सेक्टर को LPG के थुरू लिबरीयल के थुरू प्रयवेट हैं और गलोब्लाइशेशन brandया तो इन सेक्टर को ओपन अब कर जैसे अंब आते वाप बिसिनस नहीं कर सकते हैं इस से कॉम्पेटिशन बढ़ेगा अपने आप मोनोपली कम होगी नहीं कगव्रमेंट क्या कर सकता है mergers and acquisition पे control लगा सकता है जिससे अगर कोई दो बड़ी कमनी ही merge हो गई तो competition ही खतम हो जाएगा अगर flip card और Amazon ही merge हो गया तो फिर e-commerce में कुछ competition बचे गई है ना तो फिर ऐसे merger acquisition को होने से रोकता है government ताकि competition खतम नहीं नाचे market में है ना patronage to consumer associations तो जो consumer associations होते हैं उनको financial support देगा government ताकि consumer के hit के लिए वो लोग काम कर सके अगर कोई organization cartelization कर रहा है unfair practices कर रहा है market में cartelization में क्या grouping कर रहे है तो market में 2-3 organizations क्या कर लिए अपना group बना लिया है और वो लोग मिल बाटके ही prices वगरा decide करते है गलत होता है competition के खिलाफ होता है तो अगर कोई cartelization कर रहा है unfair practices यूज कर रहा है market में तो उस पर investigation करो कोई predatory pricing यूज कर रहा है मनब selling below cost competition बाकी competitors को market के market से निकालने के लिए कुछ organizations जान बूच के cost के भी below बेचते हैं चीजों को ताकि क्या हो जाए कि बाकी जो competitors है हो इतने सस्ते में तो बेची ने पाएंगे तो वो लोग धीरे-धीरे market के बाहर हो जाएंगे और फिर जो बच जाएगा organization वो आप धीरे-धीरे अपनी prices बढ़ाएगा तो इक गलत होता है competition के खिलाफ होता है reduction in import controls अगर आपने imports पे ज्यादा control करके रखा तो बाहर वाले country से इंडिया में goods आएंगे ही नहीं तो foreign competition इंडिया में बढ़ेगा ही नहीं तो अगर market किसी market में monopoly बनते जाए किसी organization की तो उस market में क्या कर दो imports से related जो controls आना वो कम कर दो तो क्या होगा कि वो product अब foreign country से भी इंडिया में आना चालो हो जाएगा और उसमें competition बढ़ना चालो हो जाएगा nationalization कर सकते हो कोई organization अगर बहुत उसका monopoly create हो चुका है तो उसको nationalize कर दो बात खत्म हैं उसको ले लो अंदर वर्लब क्या government अब उसको government कम नीच बना दो nationalize कर दो तो खतम हो गया government जो है भले ही government का monopoly हो पर वो कभी भी लोगों के welfare के लिए ही काम करते है then price capping या price regulation लगा सकते हैं कि आप आपकी prices को एक level से नीचे कम नहीं रख सकते हैं या एक level के उपर नहीं बढ़ा सकते हैं तो आप price capping करवा सकते हैं profit और rate of return regulation लगा सकते हैं government तो government बोलेगा कि government regulatory agency determines an acceptable price so as to ensure a competitive और fair rate of return हाँ तो government चेक करेगा past data में जाके कि किसी एक market में generally prices क्या चलते हैं प्रोडक्सी तो वही prices सबको रखनी चाहिए उसके आसपास है ना तो यहाँ पर rate of return regulation कर रहा है मतलब क्या कि monopoly वाले क्या करते हैं जान मुझके ज्यादा price charge करके ज्यादा profit कमाते हैं तो उनके profits के rate पे रोक लगाना उसको regulate करना का काम हम कर सकते हैं कौन government profit और rate of return regulation के थ्रूप यह maximum price ही set कर दी कि इसके उपर अगर तुम price रखी नहीं सकते हैं तो अपना उनका profit जो बहुत ज्यादा आ रहा था पहले वह अपना कम हो जागा ठीक है तो यह सब क्या है बताइए जो steps government ले सकता है तो minimize market power next क्या है कि externalities को ठीक करने के लिए government क्या कर सकता है ठीक है चलो आजो वो next chart में देखेंगे हम chart number 14 के आ चुके है तो अब हम देखेंगे कि government जो है externalities को गरेक्ट करने के लिए क्या कर सकता है तो इसमें भी दो बाते होगी, पहले हम बोलेंगे कि government negative externality को correct करने के लिए क्या करेगा फिर हम देखेंगे कि government जो है positive externalities को correct करने के लिए क्या करेगा, समझा, तो फ़रे हम negative का देखेंगे अब समझो एक इसका basic logic आपको समझना है, इसका basic logic आपको समझा रहे हूँ कि negative externality को ठीक कैसे करते हैं तो देखो negative externality का मतलब क्या है किसी एक व्यक्ति के production या consumption activity के वज़े से third party को third party को क्या करना पड़ता है cost incur करना पड़ रहा है और ये जो cost है ये cost ये producer या consumer अपने decision making में इसको consider नहीं करते है इसे ignore करते है मतलब कि किसी व्यक्ति के production या consumption activity से जो external cost आता है वो लोग इस external cost को internalize नहीं करते इसे ignore करते है अपने decision making में consider नहीं करते इसे internalize नहीं करते तो government को क्या करना चाहिए अगर negative externality को ठीक करना है तो government को ऐसे steps लेने चाहिए जिससे लोग इस external cost को वापस से consider करना चालू कर दे वापस से इसे internalize करना चालू कर दे यह जेबा दुम को बाते में क्या बोड़ रहा हूँ हाँ तो government ऐसे steps लेगा जिससे यह external cost जो है न वो भी अब लोग consider करना चालू कर दे ऐसे steps लेगा तो इसमें दो चीज़े है एक है direct controls और एक है market based policies तो direct controls में क्या क्या आते एक पहले देखेंगे हाँ तो direct controls में देखो हम direct controls को बेटा command solutions भी बोलते हैं हम देखो क्या दिया है हम direct controls को जो है command solutions भी बोलते हैं गोलते है it prohibits activities that create negative externalities और requires that negative externalities to be limited to a certain level तो यह क्या करता है ऐसी activities को prohibit करता है रोक लगाता है जिन activities से negative externalities create हो सकती थी तो जैसे for example limiting the amount of pollutants released in water and air by the firms और make it mandatory to use pollution control device सबको बोल देंगा और्गनाजिशन को भीया तुम pollution controlling device लगाओ और अपने factory के अंदर तो वो device को खरीदने पर खर्चा लगेगा मनब जो वो pollution करने वाला था उससे जो external cost होने वाला था वो खर्चा अब ये इस machinery को खरीदने में लगा रहा है तो जो external cost है वो internalize होना चालो हो जाएगा है ना government क्या बोल सकता है licensing या production quotas limit set कर सकता है कि कोई product का आप इतना ही limited production कर सकते एक साल में हैना और mandates regarding acceptable production process तो ऐसे rules and regulation बना सकता है कि आपको इस production process के हिसाब से ही production करना चाहिए अगर आपने कुछ और चीज़े use की production में इससे pollution ज़्यादा हो सकता है तो वैसे हरकते नहीं करना हैना production use or sale of some commodities can be banned तो जैसे smoking at public places आप बैन कर सकते है तो इससे negative consumption externalities आएंगी चीज नहीं smoking की आप जो है इसे laws पास कर सकते हैं जिससे negative externalities जो है इसको आप क्या कर सके ठीक कर सके है तो environmental protection act वगरा पास करते हैं जिससे में जो है जो factories वगरा है अगर उनने बहुत ज़्यादा pollution किया तो उनके penalties वगरा ठोक सकते हैं ऐसा चलिए देखेंगे बोलते हैं the government through legislation may fix emission standards which is a legal limit on how much pollutant a firm can emit तो हमें लिमिट दिदेंगे समगो कि आप इतने लिमिट तक ही pollution कर सकते हैं अगर आपने इससे ज़्यादा pollution किया तो हम तुम्हे penalty ठोक देंगे हम firms को बोलेंगे कि आप pollution abatement mechanism install करो जिससे क्या होगा कि आपको अगर ये आपने device install के factory में तो pollution इससे कम होता है बट ये device खरीदने के लिए आपको additional खर्चा करना बढ़ेंगा organizations को तो जो हमारा external cost था जो पहले consider नहीं होता था वो अब consider होना चालू हो जाएगा production process में समझा government can charge an emission fees which is levied on each unit of firms emission जितना आप pollution emit करोंगे उतना आप पे fees लगा देंगे emission fees government जो ऐसी special bodies या boards form कर सकते हैं जो इस problem को address करें जैसे की ministry of environment forest pollution control board या state control boards यह सब बना सकते ठीक है तो यह क्या है बताईए यह थे बिटा direct controls की आप ऐसी activities पर रोक लगा दो आप ऐसी activities पर ही रोक लगा तो जिन activities के वज़े से यह क्या negative vaccinated होती है उस पर ठीक है next आदे बिटा आपका क्या बोलो next आदा आपका market based policies तो market based policies क्या है जो market में prices को आपके affect करें तो यह है market based policy ऐसी policies बनाएंगे जिससे हमारी market price affect होगी तो बहुत है देखो क्या लिखा है market based policies provide economic incentives so that self-interest of market participants would achieve the socially optimum solution बोलता है ऐसी policies मनाएंगे कि लोग अपने आप ही अपने self-interest के लिए इन policies के हिसाब से जो है prices जब decide करेंगे तो उसमें external cost अपने आप consider हो जाएगा कैसे देखो इसके दो अप्रोच है या तो government prices को directly set कर सकता है by imposing pollution tax या prices को directly influence कर सकता है by cap and trade system तो देखो the key to internalizing and externality हमने क्या बोला कि externality का जो खर्चा या benefit है अगर उसको ही तुमने internalize करवा दिया उसको ही consider करवा दिया तुमने इनिशेटर क्यों तो इससे क्या होगा इसका problem अपने आप ठी हो जाएगा तो बिलते हैं the key to internalizing and externality is to ensure that those who create the externality include them while making a decision तो pollution tax इसमें आता है and second approach क्या होता आपका tradable emission permit का तो इसमें दो चीज़ा आती है अब हमें इसके अंदर जाना है किसके अंदर जाना भी अब हमें जाना है इसके अंदर यह pollution tax and tradable emission permits के अंदर अब जाना है आप चलो बात करेंगे जल्दी से तो अब बात करेंगे बिटा किसके बता है pollution tax के बोलते है pollution tax यह किस ने दिया था यह दिया था यह दिया था बिटा इन्होंने pollution tax ही बाते की थी इन्होंने बोला था कि लातों की भूत बातों से नहीं मानते क्या बोला मैंने मैंने क्या बता ही फास्ट इन्होंने बोला कि लातों की भूत बातों से नहीं मानते बोले आप जो है ना यह सब यह सब contractual negotiation को छोड़ो आप जो है ना बार बार जा को हो जितना परियूशन करते हैं लिद राक्स आएका कि प्लूशन काम करना एसा देट duy को नहीं करते किस फ्रArthur एक करें दो स्थीं आट को प्लूशन का इसे लिए हमगा स्लमा by making the polluter पे, जो polluter है, जो firm है, जो pollution करना है, जितना pollution करेगा, उतना उस पे tax होगो, तो pollution के वज़े से जो external cost होने वाला था, वो इस tax के वज़े से internalize होना चालू हो जाएगा, वो इस tax के वज़े से लोग अप उस खर्चे को consider करना चालू कर देंगे अपने क्या prices में, ऐसा, आगे, फिर बोलता है, tax increases the private cost and thus decreases the output of the good which creates negative externality, है न तो देखो, हम market में, प्लीज ध्य यह क्या है, marginal social benefit में लब क्या, यह हमारा demand curve है, यह हमारा market का demand curve है, ठीक है, यह क्या है हमारा market का supply curve, यह क्या है, यह हमारा supply curve है, यह क्या हमारा supply curve है, तो पहले ऐसी हरकते चल रही थी, पहले ऐसी हरकते चल रही थी, और हम इस point के हिसाब से, इतना production, क्यों जितना production हम कर रहे थी है लेकिन बाद में government ने क्या किया तुम जितना क्या कर रहे हैं जितना तुम्हारा external cost है ना उतना तुम पे tax ठोग धिया तो टैक्स लगाने को जाय से तुम्हारा क्या हो का होगा कॉस्टा बडेगा समझ華 cax लगाने के तुम supply कम करूंगे ना तो देखो तुम्हारे supply curve में leftward shift आया और हमारा नया supply curve हमें मिला ये वाला ये वाला नया supply curve और हम ये नया supply curve और ये पुराने demand curve के हिसाब से अब करेंगे production और अब हम इतने ही unit बनाएंगे तो जो over production पहले हो रहा था वो अब ये tax लगाने के वज़े से नहीं होगा over production और इसके वज़े से हमारा externality ठीक हो जाएगा तो taxes के वज़े से ऐसे ठीक होता है आपका या market failure ठीक है चलो आगे next फिर आता है इसमें important जो काफी बार exam में भी आया हुआ है arguments against pollution taxes लगाने के disadvantages in short चलो quickly देखें ही बड़ा चलो आजाओ हाँ तो क्या लिखा है बोलते है बोलते है generally pollution taxes are difficult to determine है न हम exact amount कैसे determine करें कि कि कितना हमें tax लगाना है हम exact amount determine नहीं कर पाते हैं बहुत बार बोल रहे है next है न तो it is difficult to discover the right level of taxation next अगर समझो हमारे product की demand inelastic है जो product जिस product से pollution हो रहा है अगर उस product की demand inelastic है तो tax लगाने से क्या होगा उस product की price बढ़ जाएगी अरे पर price बढ़ने से customer तो फिर भी उसको खरी देंगे न क्योंकि inelastic demand है तो demand उतनी कम होंगी च नहीं तो हमारा seller क्या करेगा यह ज्यादा price charge कर देंगा अपने customer से customer को बोलेगा अरे tax बढ़ गया तो price बढ़ गया है ज्यादा price देदो हमको तो इससे कोई ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा यह ना pollution tax लगाने से हमारा seller जो है वो ट्रांसफर कर देंगा burden the seller will shift the tax burden in the form of higher product prices और फिर भी लोग इसे खरी देंगी क्योंकि inelastic demand थी इसलिए तो inelastic demand होती है तो pollution tax काम नहीं आता it involves use of complex and costly administrative procedures तो government को बहुत जदा admin procedures पर खर्चा होता है तो कि यह चेक करना कि कितना pollution हुआ उसके सबसे tax निकल और भाइस सा बहुत नाइक बास होता है this method does not provide any genuine solution to the problem अरे भीया pollution tax लगाने से क्या pollution ठीक हो जाता गया नहीं बस जो pollution हो रहा है अब बस आप उसके लिए पैसा चार्ज कर रहे है इससे pollution थोड़ी ना ठीक हो रहा है तो बोलते है it only establishes an incentive system इससे pollution सही में ठीक नहीं हो जाता and finally बोलता है कि they may also have negative consequences बहुत बार लोग अगर किसी country में pollution tax लगाना चलो कर देता है न तो लोग सोचते यार इंडिया को छोड़ो हम USA में जाके production करेंगे वहां पर तो pollution tax नहीं देना पड़ रहा है तो इससे क्या होगा हमारे ही country का production कम हो जाएगा और हमारे country का GDP कम हो जाएगा तो pollution tax का negative consequence भी हो सकता है on employment and investment because producers may shift their production facilities to those countries with lower taxes यह बहुत important है बटा प्लीज याद रखेंगे next यह होगा हमारे next देखेंगे then हमारे क्या है यहापे tradable emission permits यह भी बहुत जोड़दार बात है इसे ही बोलते हैं it is often called as cap and trade system यहाँ पर क्या होता है कि government एक tradable permit issue करता है यह license की तरह होता है which allows a company to release a unit of pollution in the environment over some period of time तो tradable emission permit के अंदर लिखा रहता है if for example आप hundred units of pollution कर सकते है for the next six months ऐसा तो यह mentioned होता है उसके उपर organization को या तो government से या तो किसी दूसरे organization से और ट्रेडेबल परमिट्स ट्रेडेबल emission permits को purchase करना पड़ेगा जो व्यक्ति pollution ज्यादा करता होगा उससे ज्यादा ट्रेडेबल emission permits खरीदने पड़ेंगे जिससे उनका ज्यादा खर्चा होगा इन सब चीजों में और जो पल्यूशन करने का cost था वो consider होना चालू हो जाएगा क्या prices में है और जो organizations कम pollution करते हैं वो अपने ट्रेडेबल emission permits को trade कर सकते हैं बेच सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं तो उनको क्या बताएगे उनका cost अपने आप कम हो जाएगा और उनको incentives मिलेंगे तो यह क्या है organization है तो कम उसे tradable emission permits बेच के पैसा कमा सकता है तो क्या होगा it rewards efficiency जो ज्यादा efficient production करेगा कम pollution करेगा उसका cost कम होगा the cap puts a clear upper limit on the quantity of pollution that may be generated in each period तो जितना license में आपके पास available है available limit है उतनी ही limit का pollution कर सकते उससे ज्यादा नहीं कर सकते the market for permits enable a clear price for pollution तो market में tradable emission permits जो है इसके demand supply forces जो है उसके हिसाब से अपना price decide होती है बोलते है तो अगर pollution ज्यादा हो रहा होंगा तो अपने आप tradable emission permits का demand बढ़ जाएगा market में पर supply तो लिमिटेड ही है तो जब बहुत ज्यादा pollution होगा तो demand बढ़ेगा इसका supply limited है तो अपने आप इसकी prices पे upward pressure आएगा तो जब pollution ज्यादा होगा economy में तो इसकी prices भी अपने आप होगे कितनी जब्रदस बात है तो इट अनेबल्स अ क्लियर प्राइस फर प्लूशन और हेल्प्स इंटर लाइसिंग दा कॉस्ट ऑफ प्लूशन समझा आगे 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 देख द प्राइस ऑप्रमिट्स कैन बी इंक्रीश्ट ओवर टाइम बार रिडूशिंग द नमर इसको एड्मिनिस्टर करना थोड़ा सा सस्ता बढ़ता है simple to implement है यह क्या है it is a strong incentive for innovation तो हरे वेक्टी सोचेगा हम कैसे innovation करें कम से कम pollution में कैसे हम production करें जादे-जादा consumers में benefit if extra profits made by low pollution firms are passed on to them in the form of lower prices तो बोलते है अगर जो organizations low pollution करते हैं उनको तो tradable emission permit sell करके वो मस्त पैसा कमा सकते हैं जिससे उनका cost कम होगा और अगर उनका cost कम है तो ये इसका benefit customers को transfer कर सकते हैं कैसे अपनी prices को कम करके customers को भी इसका फायदा मिल सकता है ऐसा बोला जा रहा है ठीक है next बात देखिएंगे मटा disadvantages चली जली से अगला देखिएंगे disadvantages of क्या tradable emission permits बोलते हैं ये भी actual में they do not in reality stop firms from polluting the environment ये बस एक incentive देते हैं कि आप pollution को कम किजे पर इससे भी pollution का problem actual में solve नहीं होता है and again अगर हमारे product की demand inelastic है तो अगर ज्यादा tradable emission permit खरीदने भी पड़े तो हम prices को बढ़ा के customer पे उसका burden shift कर सकते हैं तो उससे ज्यादा कोई फायदा होगा नहीं ऐसा बोला जा रहा है ठीक है और यहां पर देखेंगे the above two the above two interventions mentioned the two interventions mentioned above that is permits and taxes make the use of market forces to encourage the consumers and producers to take externalities into account when planning their consumption and production in other words the polluters are forced to consider pollution as a private cost ठीक है तो इससे आपकी externality ठीक हो जाती है बस हो गया इसका भी ठीक है तो हमारा भी क्या होगे बताईए government जो है negative externalities को correct करने के लिए क्या क्या कर सकता है तो हमने बोला direct controls या command solutions and market based policies correct फिर हम बात करेंगे बिटा किसी बताईए फिर हम बात करेंगे इसके लिए हमारा अगला चार्ट आजाएगा यह है यह है हमारा next चार्ट तो government intervention to correct positive externality है तो generally बिटा क्या होता है positive externality में अगर positive consumption externality है जैसे कि education के वज़े से होता है अगर आपने vaccination लिया तो इससे क्या होगा बाकी लोगों को भी इससे benefit मिलता है external benefit आपने अच्छी पढ़ाई की तो आप बाकी लोगों में knowledge share कर सकते है इसका external benefit मिलता है यह ना तो इन सब चीजों में बेटा external benefit exist करता है तो क्या होता है आपका की marginal social benefit कैसे आता है marginal external benefit प्लस marginal private benefit तो चूकि इन सारी चीजों में यह marginal external benefit की positive value होती है इसलिए हमारे in cases में या positive consumption externality के case में हमारा marginal social benefit marginal private benefit से ज्यादा होता है और एसी चीजे जब external benefit इसके बहुत ज्यादा है फिर भी यह market में correct मात्रा में नहीं produce होते है अंडर produce होते है और पॉजिटिव production externality तो जैसे आर एंडी एजूकेशन हेल्थ केर या similar merit goods के वज़े से भी positive production externality मिल सकती है तो जिससे क्या होता है आपका कि देखो marginal social cost होता है marginal private cost प्लस marginal external cost अब चूकी बेटा यह positive production externality है मला हमारे production करने के वज़े से बाकी लोगों कुछ benefit मिल रहा है मनद external cost यहाँ पर negative होगा तो समझो अगर marginal social cost है 100 private cost है 120 तो यह होगा माइनस 20 तो क्या होता है हमारा यहाँ पर हमारा marginal social cost is less than marginal private cost यह जेबा का कैसे लिखा है आप है तो तो merit goods भी under produce होते है market में राइट तो देखो क्या लिखा है positive externalities lead to market failure because if left to the market there will be less than optimal output यह समझमारी बात है यह सो नो यह बात है से मारी बोलते है in a free market without government intervention there will be under consumption and under production of goods with positive consumption externalities तो government इसे ठीक कर सकता attempt to solve the problem through corrective subsidies to producer बुले producers को subsidy बाटो जिससे वो ऐसे goods ज्यादा produce करे जिसमें positive externalities हो government जो है consumer को भी subsidy बाट सकता है जिससे वो ऐसे goods ज्यादा consume करे जिसमें positive externalities हो ठीक है तो अब बोलते है भी भीया अब बोलते है देखो यह जो हमारा अब बोलते हैं कि what would be the outcome of government intervention through subsidy तो subsidy बाटने से क्या होता है यह बोल रहा है बोलते देखो subsidy बाटने से क्या होता है सबसे पहले जो suppliers होते हैं उनका marginal private cost reduce होता है क्योंकि government पैसा दे रहा है तो उनका cost reduce होगा जिससे supply उनका increase करेंगे वो और supply curve में rightward shift देखने को मिलता है and it reduces the price तो rightward shift हैगा prices reduce होंगी market में क्योंकि consumers को भी क्या मिल रहा है बताइए subsidy मिलेगा and supplier को भी subsidy मिला है तो कम price पे बेचेंगा market which will lead to increase in the quantity demanded of subsidized goods and a higher output that would equate the marginal social benefit and marginal social cost is socially optimal तो subsidy के थूँ क्या होता है हमारा जो पॉज जो प्रोड़क्ट्स सुनो बात द्यान से जिन फ्रोड़क्स में हमें positive externality मिल रही थी उसका under production होता है market में उसका under production होता है market में तो government क्या करता है ऐसी चीजों के लिए subsidy बाढ़ता है जिससे लोग इसका consumption बढ़ाएंगे production बढ़ाएंगे तो अपने यह जो under production होगा वो नहीं होगा और हमारा MSB equal to MSC के level पर production होगा और हमारा optimum outcome अचीव हो जाएगा economy में क्या बात समझ में आ रही है मैं क्या बोल रहा हूँ क्या बास अनमारी में क्या बोलो बताईए फास्ट ठीक है यस और नो राइट तो देखो subsidy मिलने से विटा क्या होता है तो देखो पहले यहाँ पे देखो क्या लिखा है प्लीज सुनेंगे बाद यहाँ पे जो है हमारी पहले यह price चल रही थी तो हम पहले यह है हमारा मार्चल private benefit और यह है हमारा Supply curve तो हम पहले इसके हिसाब से ही कर रहे थे production अंडर production कर रहे थे इतने unit बनने चाहिए थे पर हम सब इतने ही बना रहे थे units तो इसका under production हो रहा था इतने से production क्म हो रहा था इस है, इतने से production कम हो रहा था is this तो गवर्मेंटने क्या कर सकता है कि सबसीडी बाट सकता है जिससे क्या होगा अब इसके बदले इतना ही प्राइस देना पड़ेगा तो इतना जो है सबसीडी बाट सकता है गवर्मेंट तो सबसीडी बाटने से बिटा क्या होगा बताईए हाँ इससे क्या होगा बताईए आ आपका जो है यहाँ पर देखो अब आप ज्यादा चीज़े खरीद पाएंगे तो आपका जो है डिमांड करव में राइट वर्ड शिफ्ट यहाँ पर बता है अब इससे यह हो जाएगा नया डिमांड करव और यह तो सप्ला करव वही का वही है तो अब क्या होगा बताईए अब हम ज्यादा यहाँ पर क्या बताईए इतना कॉंटिटी बनाएंगे जितना जरूरी था तो सबसिडी किट्टी बाटेंगे बोलते हैं वैसे तो यह कॉंटिटी इतने प्राइस पर बिकनी चाहिए थी तो हम इतनी सबसिडी बाट देंगे वैसे तो यह कॉंटिटी जो जो हो रहा था वो अब नहीं होगा ठीक है तो यह क्या है सबसेडिय की बात है next next point क्या था आपर देखो merit and de-merit goods में क्या करेंगा government आजाओ इसकी बात करेंगे तो देखो क्या लिखा है merit goods तो government intervention in case of merit goods देखेंगे चली आजएगे हाँ प्लीज ध्यान देखो merit goods can be provided through market butter यह भी under produce होते हैं या under consume होते हैं क्योंकि इससे positive action analytics मिलती है लेकिन लोग market जोई से sufficient quantity में produce नहीं करता है तो what are the reasons for government provision of merit goods बोलते हैं बहुत बार लोगों को पता ही नहीं होता कि यह सारे goods को use करके हमको benefit मिल सकता है तो बहुत से लोगों अभी भी आज भी इससे बहुत sectors है इंडिया में जहां पर लोग को पता ही नहीं कि एक्च्व में education से हम कितना जदा आगे बढ़ सकते हैं तो ऐसे बहुत सारे पूर लोग इंकम हाउसर वाले लोग रहता है जिनको पता ही नहीं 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 है कि इजूकेशन मिले सिनकी लाइफ कितनी सुधर सकती है तो इस information failure के वज़े से लोग इन चीज़ों को यूज नहीं करते हैं जैसे वैक्सीन दवाईओं के के वज़े से लोग मेरिट गुट्स को यूज नहीं करते हैं एक्विटी कंसिडरेशन हैना health and education सब के लिए होना चाहिए ऐसा नहीं कि सिर्व रिच लोगों को यह मिल रहा है और लो इंकम हाउसर वालों को नहीं मिल रहा है तो चूकि यह प्रॉब्लम्स होती है इसके वज गवर्मेंट जो है रेगुलेशन लगा सकता है गवर्मेंट बोलेगा देखो गवर्मेंट के प्रोहीबिट some type of goods and activities set standards and issue mandates for making others obliged जैसे education government regulate कर सकता है जैसे की CBSC क्या government regulate करता है का CBSC का syllabus हा तो आप उसको regular करो government decide करें कि बच्चों को क्या-kया चीज़े पढ़ा है चाहिए कौनसे standard में compulsory करतो immunization vaccine लेना ही पढ़ेगा इसको compulsory कर सकता है गवर्मेंट को बोलना पड़ता है कि हेलमेट पेनो सीड मेंट पेनो फिर भी लोग पेनते नहीं थे तो गवर्मेंट ने बोला ओके अगर तुमने हेलमेट नहीं पेना तो तुम पे 500 रूपे की चालान फटेगा तुम्हारा तो लोग धना-धन पेनना चालू करते हैं सीड बेड अगर कार में नहीं लगाया तो हजार रूपा चालान भरो तो अब इससे क्या हो जाएंगा अब लोग इसको यूज करेंगे ही करेंगे तो गवर्मेंट कैन एनफोर्स दा कंजंप्शन ऑफ गुट्स विज जनरेट पॉजिटिटिव एक्टेन अगे गवर्मेंट और क्या अगर सकता है इट प्रोवाइड फ्री इंफोर्मेशन टू कंजूमर्स टू कंपंसेट फ़र इंफोर्मेशन फेलियर तो जैसे गवर्मेंट ने अभी वह मोबाइल फोन्स में किया था जो कोरोना के बारे में पुरी जानकारी देते थे फ्री में बाटरे सब तक आगे इट कैन कंपेल इंडिविजुल्स टू कंजूम पर्टिवर गुड़ा सर्विस हम कंपेल कर सकते लोग को किसी चीज को यूज करने के लिए जैसे कि कोरोना के समय अगर आपको आपको कोरोना की बिमारी हुई है तो आपके लिए कंपल सरी था पहले कि मेडिकल ट्री जैसे ही पता चले कि कोई व्यक्ति पॉजिटिव आया है तो दन्नस से उसके घर पे फोन आता था कॉल आता था कि तुमको कोरोना हो गया है तो तुम इलाज करवा अपना चली फिर बात करने के बटा डारेक्ट प्रोविजन डारेक्ट गवर्मेंट प्रोविजन बोलता है जिससे कम प्राइसे में वो प्रॉड़क को प्रोवाइड कर पाएंगे लोगों को है ना आगे नेक्स्ट फिर आगे बढ़ेंगे गवर्मेंट केन ऑल्सो प्रोवाइड मेरिट वूट्स कंप्लेटली फ्री आड़ी पॉइंट पॉइंट अफ कंजम्शन यह तो सबसे बे फिर लोग उसे जरूर यूस करेंगे तो बलते जब वेन मेरिट गुट्स है ना वेन मेरिट गुट्स आर डिरेकली प्रोवाइड फ्री ओफ कॉस्ट बाइड गवर्मेंट देर विल बी सब्स्टेंशल दिमांड फॉर था सेम एड इफ गुट्स आ प्रोवाइड एड जि बढ़ जाती है और सप्लाइ तो के प्रातिध इमांड हमारा काफी बढ़ जाती है तो जब हम किसी प्राड़ को फ्री में प्रोवाइड करते हैं उसका दिमांड कर millor खोट्शन आया तो गुट्स के लिए या तो government क्या कर सकता है private participants के साथ दिलके यह product provide कर सकता है market में next अगली बात देखेंगे बटा तो हमने जो है merit goods में अभी बात कर लिया government intervention in case of merit goods अब हमें बात करना है बटा यह हमारा होगी यह बात है ठीक है अब हमें बात करना है government de-merit goods में कैसे intervention करता है ठीक है अब हमें यह देखना है तो de-merit goods में क्या होता है यह generally socially undesirable nature क्या होते है जैसे कि cigarette alcohol intoxicating drugs तो इसके consumption के वज़े से क्या होता है बहुत जदा negative externalities आती है economy पे लोगों पे है ना तो marginal social cost is greater than marginal private cost क्योंकि MSC क्या होता है marginal private cost plus marginal external cost और इसमें इसकी value positive आती है तो इसले MSC is greater than MBC ठीक है next तो बोलते है the production and the consumption of de-merit goods are likely to be more than optimal under free market तो जरूर से ज्यादा लोग इसे consume करते हैं है ना तो यहां पर दो क्या बोलता है तो इट लीट्स तो ओवर production and thus causing mis allocation of society scarce resources है ना तो अच्छा और एक सी जहां पर आपको याद रखना है कि however it should be kept in mind that all goods with negative externalities are not essentially de-merit goods समझो बड़ा steel बनाने से pollution होता है तो क्या steel de-merit हो गया क्या नहीं बोले हर एक good जिससे negative externalities आती है वो हर एक good de-merit good नहीं होता यह बोल रहा है वो इदर ठीक है इस पर छोटा सा सवाल आ सकता है ठीक है चलो आगे तो टी-merit goods पर government क्या कर सकता यह देखते है जल्दी से गर्वर्मेंट क्या लिखा है कि क्या कर सकता है आप यह आते पिटे पिटेक्वेशन और लो को मना सकता है पर्सुएट कर सकता है आइस एगसापल सामने ऐसे एक गचेक है मुकेश की इस शेहर को यह हुआ क्या है हर जगा बस दुवा ही दुवा हर जगा बस राक और दुवा ही दुवा तो ऐसी negative advertising campaigns कर सकता है जिसमें वो emphasize करें the dangers associated with consumption of B-minute goods और government क्या कर सकता है जैसे कि alcohol की ad में आप बता नहीं सकते कि alcohol है तो उसमें ऐसा बोलते है कि music CD की ad है ऐसा बोलते है अलकॉल की ads जब आती है तो उसमें बोलते है आप बताए कि वो अलकॉल है तो जैसे वो बोलो जुबा केसरी अब क्या सही में थोड़ी ना केसर के दाने अंदर ठीक है आगे next फिर का है आप देखो आगे क्या है देन है मिटा strict regulations to limit the access of good especially by vulnerable groups such as children or adolescents है ना तो आप जैसे आपको ऐसे शौप समकरा में जाते है तो वहाँ पे जन्न ऐसे लिखा रहे थे कि यह जो चीजे है यह 25 साल तक के उसके कम उमर के लोग नहीं यूज कर सकते है या 21 साल के कम उमर के लोग इसे यूज नहीं कर सकते है फिर आगे बोलते है special restrictions वालब spaces related मतलब क्या government बोल सकते है कि public places में smoking allowed नहीं आप टोबै को तंबा को नहीं बेख सकते schools के पास अगर तंबा को बेखने है तो schools से दूर आपकी shop होनी चाहिए यहना क्योंकि अच्छी बात नहीं होती हैना complete ban लगा सकते हो हो आप drugs वगरा के cases मे पर generally बोलते हैं कि जब आप ऐसा total ban वगरा लगाते हो ना तो उसका seldom ही कभी उसका benefit देखना को बिलता है क्योंकि बहुत बार लोग क्या करते हैं ऐसी drugs वगरा के case में these goods are then secretly driven underground and traded in a hidden market तो लोग क्या करते हैं illegally फिर बीज को trade करते हैं अच्छा बहुत बार्वर्मेंट बहुत जदा taxes impose कर सकता है भाया महेंगा कर दो demerit good को उसको महेंगा कर दिया तो लोग उसको खरी देंगी छी लेकिन क्या होता है generally cigarette and alcohol के case में बहले ही आप प्राइस बढ़ा दो पर यह बहुत ही inelastic nature के होते हैं तो अगर प्राइस बढ़ भी गया फिर भी लोग इसको खरीते हैं वैसे तो market में ये वाला प्राइस चल रहा था कौन सा वाला ये वाला वैसे तो market में ये वाला प्राइस चल रहा था इतनी quantity बन रही तो government ने बोला नहीं government ने बोला नहीं आपको क्या करना पड़ेगा minimum भया इतना price तो set करो अच्छा रुको कुछ तो भी हमने ये किया गया तो रुको वापस से बना रहा हूं देखो सुनो बाग ध्यान से हमारा demand क्या है marginal private benefit होगा न क्यूंकि social benefit नहीं लेता है हम external benefit को ignore कर रहे है न external cost जो होने व यहां पर यह लेंगे आपका supply कर तो अभी market में ये वाली price चल रही है और हम इस demerit good का जो है हम इस demerit good का over consumption over production कर रहे हैं तो government बोलेगा कि इसका आपको minimum इतना price रखना पड़ेगा तो जब आप इतना price रखेंगे तो अपने आप क्या होगा कि अब इसकी demand अपने आप कम ह हो जाएगी और इसका जो over production था वो नहीं होगा तो minimum price set कर सकता है government ऐसी चीज़ों में ठीक है फिर next चलो हम आगए है बिटा चार्ट नमबर 20 बे आगए बस 19 बे आगए बस पाच्छे चार्ज बचेए जल्दी से देखेंगे चली तो हमने जो है merit demerit goods की बाते कर ली देखो क्या क्या हमने देख लिए हमने minimize market power externality merit demerit देख लिए अब हमें देखना है government intervention in case of public goods चलो तो public goods के case में क्या कर सकता है government चली देखेंगे बोलते है public goods क्या होते है ये non-excludable nature क्या होते है and they are highly prone to free rider problem तो again public goods भी market जो है वो under produce करता है तो क्या कर सकता है government बोलते है देखो अगर किसी public good के case में आप entry fee charge नहीं कर सकते तो government क्या कर सकता है खुद उन goods को provide कर सकता है direct provision of goods by the government through use of general government tax revenues अगर कोई public good है जिसमें आप entry fee charge नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं उस product को आप government के tax revenue से finance करके प्रड़क को बनाना चालू करते है और क्या कर सकता है अगर कोई ऐसा public good है जो excludable nature का है कोई excludable public good है तो government क्या कर सकता है उसमें entry fees के the public on payment of an entry fee और government जो है इस entry fee के level को फिर क्या करता है उसको regulate करता है कि बहुत ज्यादा भी entry fee charge नहीं करना लोगों को next some public goods are provided by voluntary contribution और private donation by corporate entities या NGO's तो NGO's भी voluntary contribution कर सकते हैं खुद public goods कुछ provide कर सकते हैं कुछ ऐसे self-interested firms या organizations भी होते हैं जो public good provide कर सकते हैं आगे the most important public goods such as defense establishment of legal system fire production disease prevention ये तो जंड ये तो क्या बताएए invariably provided by government लब government को ही provide करने पड़ते हैं चीजे और आगे certain goods are produced and consumed as public goods despite the fact they can be produced and consumed as private goods तो कुछ ऐसे goods होते हैं जो हम as private goods उसको बना सकते हैं private participants को हम permission दे सकते हैं बनाने के लिए लेकिन वो क्या बताएए वो लोगों के लिए अच्छा नहीं अगर private participants के हाथ उसका power आएगा तो सब के लिए अच्छा नहीं होगा तो इसलिए government जो हो खुद वो प्रोडक्स बना लेते हैं जैसे कि scientific approval of drugs production of strategic products such as atomic energy provision of security at airports तो यह हम यह private participants provide कर सकते हैं इन चीजों को लेकिन फिर भी government बोलता है कि नहीं हम इन चीजों को provide करेंगे ऐसा ठीक है तो यह क्या है public goods के case में intervention next बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट बेटा जो मैं अभी बताने वाला हूं यह आपको MC क्यों आता है write a short note on the price controls which are put by the government to influence the prices in the market government price controls क्या बड़े अंडर्टेक कर सकते हैं market में बोलते देखो price controls are put in place by the government to influence the outcomes of the market very often there is a strong political demand हमेशा बेटा politics में ऐसा होते रहता है कि क्या बताईए हाँ एक MC क्यों बोला कामने sorry question हो क्या economics के वज़े से MC क्यों बोलने की यादर है हाँ चल अगला रहे हैं तो बहुत बादा politics में क्या होता है कि एक opposition party जो power में होगी party उसके pressure डालते हैं कि आर यह जो basic necessities है जैसे petrol हो गया lemons हो गया निम्बू प्याज हो गया जो necessity वाली चीज है यह इतनी महंगी कैसे हो रही है इसके price को ठीक करो तो बहुत बाद strong political demand होते ही for governments to intervene in the market for various goods on the ground of fairness and equity price intervention generally takes form in the price in the form of price controls which are legal restrictions on the prices बोलते है या तो आप क्या कर सकते हैं या तो आप price floor लगा सकते हैं या price ceiling तो government या तो price floor लगाएगा या price ceiling लगाएगा अब price floor का मतलब क्या है प्लीज सुनेंगे ध्यांस है जैसे कि minimum support price आपने सुना होगा तो जब हमारे farmers का produce नहीं बिखता है बाहर market में तो government उनसे वो produce उनका खरीद लेता है at minimum support price तो यह होता है price floor कि जब market में हमें अच्छी price नहीं मिल पा रही तो हम government एक minimum price set करता है which is above the market clearing price यह याद रखेंगे price floors are set above the market clearing price क्योंकि market में जो price चल रही है वो price उतनी अच्छी नहीं है हमारे लिए मलब लोगों के लिए जो वो products बना रहे हैं लोग उनके लिए वो price उतनी अच्छी नहीं है तो इसके लिए government बोलता है ठीक है हमें price floor लगा देंगे जो की जो की हमारे current market price से उपर उससे ज्यादा होता है तो इस price floor लगाने के वज़े से क्या होता है यह भी आता है आगे पूरे लिखना बढ़ेगा कि price floor लगाने के वज़े से आपका quantity demanded या आपका quantity supplied जो है it will become it will start to exceed the quantity demanded देखो इस price पे आपका quantity demanded है यह and quantity supplied है यह तो price floors are set price floors are set above the market clearing price and suppliers are encouraged to oversupply and there would be excess of supply over demand क्योंकि price बड़ी है तो supplier ज्यादा supply करेंगे ना market में इसलिए and price ceiling का कम होता है तो जब हमें जब market में जो price चल रही है वो बहुत ज्यादा चल रही है उसको हमें थोड़ा कम करना है तो हम price ceiling लगाते है तो maximum price sellers are allowed to charge for a good order service जैसे fixing of minimum wages rent control के cases में यह यूज होता है बोलता है price ceiling is set below the prevailing market price है तो अगर market में ये price अभी चल रही है तो हम price ceiling लगाएंगे current market price के निचे तो इससे क्या होता है इससे हमारा ये है नया supply और ये है हमारा नया quantity demanded तो इसके वाज़े से price ceiling के लगाने के वज़े से it generates excess demand over supply तो price ceiling और price floor पर आता है question तो यही चीज़े आपको लिखनी है ठीक है चलो next हाँ तो अब हमने क्या देख लिया है यूनिट 3 में क्या क्या देख लिया है कि government intervene करके कैसे market power को ठीक कर सकता है कैसे externalities ठीक कर सकता है कैसे merit goods को ठीक कर सकता है उसके problems को अपली goods में क्या करेगा price intervention कैसे करेगा यह देख लिया अब हमें देखना है बटा क्या बताई कि information failure को कैसे करेगा government and then finally हम देखेंगे या equitable distribution ठीक है चलो चेक करेंगे जल्दी से बस यह दो बचे है फिर हमारा नया unit चालो हो रहा है यह ना नया unit चालो है unit 4 फिर हमारे बस 5 charts बचेंगे ठीक है चलो जल्दी से देखेंगे इसको चली तो बात करेंगे जल्दी से बिटा येस आज़ा तो government कैसे information failure से जो market failure होता है उसे कैसे correct करेगा तो लोगों के पास जब information नहीं होती correct तो उनको correct information पहुचा यह कैसे होते है government can make it mandatory to have accurate labeling and content disclosure by the producers आप जबी भी कोई product बना दे जैसे कि cigarette उसके label पर ही छाप दो कि cigarette पीना हानिकारत है हमारे क्या life के लिए हैना हमारे जीवन के लिए तो आप जब labeling में ही वो चीज़ दाल देंगे तो लोगों को information वहाँ से तो मिल जाएगी कि यह हमें नहीं use करना ची नह उनकी problem है फिर आप food packages में उनका correct nutritional information दे दो जिससे लोगों को पुरी information मेलेगी product के बारे में से भी बोलता है कि आप जबी भी आपके shares stock shares पहली बार issue करते है market में तो आपको prospectus issue करना चाहिए अपने company के बारे में पुरी information देनी चाहिए bias को government can make it mandatory to disclose information public dissemination of information to improve knowledge and subsidizing of initiative in that direction तो government ऐसे बहुत सारा steps ले सकता है जिससे लोगों तक information पहुँचे चीजों के बारे में जैसे इसमें हम वो उमेश यादा वगरा के add आती ना के है क्राहूल की इसके वो जन हित में जारी आरवे द्वारा जन हित में जारी वो अपने ATM cards वगरा के आती कि pin किसी के साथ share नहीं करना है ना फिर इसमें बीच में कोविड वैक्सीन की वगरा add आती थी हैना कोरोना के बारे में add आती थी तो लोगों तक हम information पहुचा रहे है सारी चीजों के बारे में हैना और क्या कर सकता है government it can regulate the advertisements and setting advertising standards to make advertising more responsible informative and less persuasive तो अगर कोई products अच्छे नहीं है तो जैसे alcohol वगरा तो उसकी add up नहीं कर सकते है cigarette की कभी add दिखीगा आपने tv में नहीं उसकी add up कर ही नहीं सकते है इसलिए ठीक है इससे information फिल्यक्रेक्ट होगा next फिर है कैसे ensure करोंगे आप equitable distribution बोलते है आप progressive income tax है rich लोगों को ज्यादा tax लगाओ और poor को tax लगाओ मत progressive taxation से equitable distribution अच्छी होगा targeted budgetary allocations तो आप जब budget बनेंगे government तो ऐसा आप कीजे कि जो low income household वाले लोग होंगे उन पे ज्यादा खर्चा करो unemployment compensation दे सकते हैं transfer payments, subsidies, social security schemes या job reservation कर सकते हैं क्या बताइए priority sectors के लिए ठीक है तो यहाँ पे हमारा तीन unit खतम हो चुके हैं अब हमें बात करनी है fourth unit की again हम क्या करेंगे दो minute का break लेंगे try करेंगे कि जल्दी से जल्दी चीज़ खतम हो जाए ठीक है तो two minutes का यह last break है अब हमारे आखरी पाच चार्ट बचे हुए है ठीक है आखरी पाच चार्ट बचे है जो कि मुझे लगता है जल्दी हो जाएगा ठीक है चलिए तो unit 4 की हमें बात करनी है fiscal policy दो minute में बात करेंगे ठीक है चलो yes चलिए okay झालो झाल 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 येस गाइस चलिए सो बात करेंगे यूनिट फोर की आ जाओ ठीक है चलो चलिए सो बात करेंगे बड़ा लास्ट यूनिट की देखते हैं कि कब तर ये होता है जल्दी हम कर देंगे ठीक है प्राय तो वही कर रहेंगे जल्दी हो जाए लेट्स चलिए सो देखेंगे एफफ चाप्टर टू यूनिट फोर ठीक है अपने रिटेज़ आपके जाएगे चलए बड़िया आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको fiscal policy में क्या क्या points बढ़ने है पहले तो ये देखता है ठीक है? तो देखेते हमें पिछ हान तो सबसे पहले बेटा इसमें हमें देखना है basics देखने हैं सबसे पहले ठीक है? कि fiscal policy क्या होते है? इसको objectives क्या है? देट नॉन Discretionary and Discretionary Fiscal Policy हमें देखना है, फिर उसके बाद हमें क्या देखना है, फिर देखना है, Tools of Fiscal Policy, Types of Fiscal Policy, Fiscal Policy for Long Run Growth, then Fiscal Policy, Reduction in Equalities of Income and Wealth, and then हमें देखना है, Limitations of Fiscal Policy, यह सारे चीसे हमें देखनी है, अभी, ठीक है, चलो आजाओ, तो सबसे पहले हम बात करेंगे, उनिट 4 में, Basics की, Fiscal Policy के Basics की, तो इसमें सबसे पहले बात क्या आती है, आपकी बताईए, Meaning आता है, और फिर Objectives, Meaning क्या है, बोलते हैं, देखो, Fiscal Policy means, the use of governments, spending, government expenditure, spending, taxation and borrowing, to influence the pattern of economic activity, and the level of growth of aggregate demand, output and employment, एक्टम, simple definition, वापस एक बाद आपके लिए पढ़ रहा हूं है, Fiscal Policy is the use of governments, spending, taxation and borrowing, to influence क्या, the pattern of economic activity, and the level of growth of aggregate demand, output and employment, Simple, Fiscal Policy क्या होता है, कैसा हम spending, taxation and borrowing को use करते हैं, government की, जिससे हम influence कर सकते हैं, economic activity and growth of aggregate demand को, Next, आदेवड़ा, ये काफी बार आता है, आपको question, what are the objectives of Fiscal Policy, तो चार major objectives है, achievement and maintenance of full employment of resources, price stability maintain करना, हमारा जो economic development हो रहा है, जिस rate से हो रहा है, उस rate को accelerate करना, and equitable distribution of income and wealth को achieve करना, वापस से, full employment और resources को achieve करना, उसे maintain करना, price stability को maintain रखना, economic development, जिस rate से हो रहा है, उस rate को accelerate करना, and income and wealth के, income and wealth के distribution में equitable, equitable होना चाहिए हमारा income and wealth का equilibrium distribution होना चाहिए, यह हम achieve करना चाहते है, through fiscal policy, ठीक है, आगे, बोलते हैं, obviously, the order of priority, and the importance of these objectives, vary from country to country, obviously, बात है, अलग-अलग country में, अलग-अलग type के circumstances होते हैं, तो कुछ countries में से, कुछ countries के लिए, जैसे के मैं बोलू अगर, कि developed nations के लिए, इन सारे objectives में से, ज्यादा important objective क्या होगा, stability and equality achieve करना, क्योंकि उनके यहाँ पे, full employment resources हो रहा होगा, production अच्छे level पे चल रहा है वहाँ पे, बस अब उन्हें stability maintain रखनी है, and income and wealth में equitable distribution अचीव करना है, और developing countries के लिए, कौन से objective important होगे, वो बोलिंगा, रहे भहिया, पहले तो हमारा economic growth हो जाए, वही important है, पहले तो हमारा resources ही fully employer हो जाए, यह important है, and equity हम achieve कर ले, हमारे जो है, income and wealth में equitable distribution होना चीव, यह achieve करना चाहेगा, developing country, तो बस आपको चार objective दी है, and नीचे गया दिया, आपको priority दी है, कि developed nations के लिए क्या priority होंगे इसमें से, and developing nations के लिए क्या priority होंगे इसमें से, वह आपको दिया हुआ है, ठीक है, simple, तो basic समार हो गया इसका, next बात करेंगे इसके बाद, अगली बात क्या है बताईए, हाँ, अगली बात है बटा, discretionary versus non-discretionary fiscal policy, तो non-discretionary fiscal policy, या इसे automatic stabilizers बोलता है, बोलते हैं, बोलते हैं, they are the part of the structure of economy, which are built in the fiscal mechanism, that operate automatically, to reduce the expansion and contraction, क्या जबतास बाद है, तो जो हमारे, जो हमारे mechanisms already built, built-in है, economy में, जो अपने आप work करते हैं, expansion and contractions को कम ज़्यादा करने में, वो होते हैं, automatic stabilizers या non-discretionary fiscal policy, मतलब क्या असर देखो, recession के समय, देखो simple बात है, recession के समय क्या होता है, अपने आप, लोगों को job से निकाला जाता है, तो लोगों की income अपने आप कम हो जाती है, अगर लोग की income कम हो जाएगी, तो उनको अपने आप tax payment कम देना पड़ेगा, क्योंकि generally हम progressive taxation की policy बना के रखते हैं, तो हमने जो progressive taxation की policy बना के रखी है, economy में, यह already बना के लखे, इसको मैं कुछ change नहीं कर रहा हूँ, जैसे ही लोगों की income कम होगी न, अपने आप उनको tax का payment कम करना पड़ेगा, समझ मा रहा हैं, तो अपने आप उनके हातों में balance income ज्यादा बचेगी, तो future में वो धीरे धीरे अब ज्यादा चीज़े खरीदना चालू करेंगे, और economical recession के बाहर निकालेंगे, मतलब की जब recession चल रहा था, उस समय पे क्या government ने अलग से कुछ किया क्या, नहीं, जो हमने policy already बना के रखी है, वो अपने आप work कर रही है, अपने आप recession के बाहर निकल रहे हैं, अच्छा, recession के समय और क्या होता है, बोलता है, government expenditure increase हो चाथा है, due to increased transfer payment, कैसे, हमने transfer payment की policy बना के रखी थी, for example, मैंने बोला, कि जो भी unemployed व्यक्ति होगा, उनको हम हर महीने 2000 रुपए देंगे, example, government ने ऐसे policy बनाए, तो जब recession आएगा, तो अपने आप unemployment का level बढ़ेगा, तो जिससे अपने आप government ने जो policy already बना के रखी है, इसके हिसाब से उनको unemployment benefits ये 2000 रुपए ज्यादा लोगों को देने पढ़ेंगे, तो transfer payments अपने आप बढ़ जाएंगे, government के, अपने आप government expenditure बढ़ गया, जिससे लोगों के हाथ में income ज्यादा बचेगी, जिससे वो ज्यादा demand करेंगे future में, एड एकनोमिक और रिसेशन के बाहर निकालेंगे, automatic stabilizers, ये जो policy बना कर रखी हैं, वो अपने आप work करती है, economic को recession से बाहर निकालती है, अच्छा, जब हमारे economy में समझ लो, boom आ गया है, expansion आ गया है, तो इसमें problem नहीं है, लेकिन later stages of expansion में, later stages of expansion में बेटा आता है inflation, क्या आता है, inflation आता है, जिससे चीजें बहुत मेहंगी हो जाती है, तो क्या होता है, expansion के case में, लोगों को बहुत ज़्यादा jobs बगड़ा आसानी से available है market में, तो उनको income ज़्यादा रहती है, तो देखो हैं यहापर क्या होता है, कि employment increases, जिससे सब लोग ज़्यादा income कमारें, सब के पास काफी ज़्यादा पैसा है, तो अगर ज़्यादा income कमाऊंगे, तो जो हमने progressive tax की policy बनाएक रखी है, उसमें अपने आप ज़्यादा income कमाऊंगे, तो ज़्यादा tax देना पड़ेगा, समझा, अगर आपको आसानी से job मिल रही है, तो unemployment कम होगा economy में, तो government को transfer payment करने की जरुवत नहीं है, तो अपने आप government expenditure कम हो जाएगा, तो इससे क्या होगा, इन दोनों चीज़ों से क्या होगा, कि लोगों के हाथ में disposable income अब कम पचेगी, तो future में वो जो खर्चा है, वो कम करेंगे, demand कम करेंगे, और हमार जो excess demand के वज़े से जब inflation आता है, excess demand के वज़े से वो अपने आप control में हो जाएगा, तो expansion के later changes में लोगों के बास बहुत ज़्यदा पैसा आ जाता है, जिससे लोग चीज़ों को demand करना चालू कर देते हैं, और demand supply से exceed करना चालू कर देता है, जिससे prices पे upward pressure आता है, और inflation आता है, तो ये steps के वज़े से अपने आप लोगों की disposal income कम होगी, और future में वो जो access demand थी, वो अपना उसे कम कर देंगे, तो जो instability थी, वो ठीक हो जाएगा, ये थे automatic stabilizer, इसमें government ने कुछ अलग से नहीं किया, जो policy बनाई हुई थी, वही अपना work कर रही है, और चीज़ों को ठीक कर रही है, लेकिन discretionary fiscal policy में मिटा क्या होता है, यहाँ पे अब government को deliberate changes करने पड़ते है, तो deliberate policy actions on the part of government to change the level of expenditure, change the level of taxes to influence the level of output employment prices, तो जब government taxes के level को change करता है, expenditure के level को खुद deliberately change कर रहा है, तो फिर बोलेंगे discretionary fiscal policy, जैसे की बोलता है, government can influence the economy by changing the level and the type of taxes, तो कर लेवल of tax बढ़ा गिया, तो लोगो के हात में कम income बचेगी, extent and composition of spending के कहां कहां पर पैसा खर्चा करना चाहते है, quantity and form of borrowing, correct quantity and form of borrowing के कहां कहां हम कितना पैसा debt में लेना चाहता है, government, क्या debt repay करना है, या और debt लेना है, ये भी affect करता है, इसके बारे में हम अभी discussion करने वाले आगे, है ना, तो बोलते, government जो है, it can affect the GDP, it can affect the economic activity, directly and indirectly, कैसे, देखो, बोलते, GDP आता कैसे है, expenditure method से, consumption expenditure, plus investment expenditure, plus government expenditure, plus net export, correct, तो इसमें जो है, government, इस G को तो खुद, directly influence कर सकता है, तो इट can control the G directly, and बाकी चीज़ों को ये इन directly influence कर सकता है, through the changes in the taxes, payment and expenditure, ये है आपका discretionary fiscal policy, तो यहाँ पे हम government खुद deliberate changes कर रहा है, ठीक है, आगे, तो ये सब हमारा होगा, अब आगे बढ़ना है, next है, tools of fiscal policy, अगला point है, ठीक है, tools, तो tools में क्या क्या आता है, वो देखना है ठीक है, ठीक है, चलो, जल्दी देखेंगे, तो tools में बेटा सबसे मिले क्या आता है, आपका, government expenditure है, one of the tools है, of, क्या, fiscal policy, next, next आता है आपका taxes, उसके बाद आपका आता है, public debt and government budget, चलो देखेंगे इसको दन्न से, तो हम chart number 22 में है, बस हम अंतिम, ये chapter अपनी अंतिम सां से ग में क्या है, बोलता है, public expenditures are generally income generating and they include current expenditures, तो जो खर्चा government day-to-day expense, day-to-day running के लिए करता है, current expenditure, capital expenditure, जो government capital equipment, machinery, infrastructure बनाने में खर्चा करता है, capital expenditure, and transfer payments क्या होता है, जो government खर्चा करता है, जिसके बदले वो in return, कोई receive, in return, कोई service या good receive नहीं करता, transfer payments, so they do not contribute to the GDP, because the income is only transferred from one group of people to another, without any contribution from receiver, ठीक है, तो ये तीन टाइप के government के खर्चे होते है, बोलते है, recession के समय क्या करेगा, government बताओ, recession के समय, already economy में aggregate demand बहुत कम है, लोगों के पास पैसा नहीं है, चीजसे खरीदने के लिए, तो government क्या गड़ेगा, it may initiate fresh wave of new public works, government बुलेगा, चलो हम road बनाते हैं, metro बनाते हैं, irrigation facilities, ports, electrification करते हैं, new areas का, जिससे लोगों को अपने आप और jobs मिलेगी, और चीजसे बिकेगी, और aggregate demand धीरे धीरे pick up होना चलो होगा, inflation के समय government क्या कर सकता है, तो in order to reduce the severity of inflation, government क्या कर सकता है, अपने expenditure को reduce कर सकता है, तो government expenditure reduce करेगा, तो लोगों की income भी reduced होगी, क्योंको काम कम मिलेगा government के तरफ से, and it will eliminate the excess aggregate demand, जिसके वज़े से पहले inflation होड़ा था, ठीक है, आगे next, फिर अगली बार देखेंगे आपर, next time बेटा, types of government expenditure, ये बहुत बार question आता है, ठीक है, तो बोलता है, pump priming and compensatory spending, pump priming क्या होता है, one shot injection, pump priming बेटा क्या होता है, one shot injection in the government expenditure into a depressed economy, तो जब हमारे economy बहुत ज्यादा depression या recession में आ चुकी है, एकदम से economy को boost करने के लिए, क्या करती है, one shot, एक साथ government बहुत बढ़े amount का injection करती है, economy में, बहुत बढ़ा amount का expenditure करती है, जिससे economy एकदम से recover कर सके, तो the aim is of boosting the business confidence and encouraging larger private investment, generally बेटा, post war area में, post war era, जब किसी country में war चलता है, जैसे Russia, Ukraine में चल रहा है, जब ये war खतम हो जाएगा, तो दोनों countries में, बहुत खतरनाक depression का level आने वाला है, तो अपनी economy को वापस उठाने के लिए, उनको भी pump prime करना पड़ेगा, government को काफी खर्चा करना पड़ेगा, लोगों के गए, जब किसी sector में private individuals उतना पैसा investment नहीं कर रहे हैं, तो फिर government उनकी deficiency को पूरा करने के लिए, उनकी deficiency को compensate करने के लिए, government उस sector में खर्चा करता है, तो when government spending is deliberately carried out with the intention to compensate for the deficiency in private investment, इसे मोलते है, compensatory spending, next, very very important बेटा, next बात क्या है, government spending multiplier, जिसको हम बोलते है, कीनीजियन multiplier या fiscal policy multiplier या spending multiplier भी इसको बोलते हैं, बोलते देखो, जब आप government expenditure बढ़ाओंगे, तो इससे क्या आपका income, national income भी उतने ही amount से बढ़ेगा क्यां, इसका answer है नहीं, अगर आपने 100 करोड से government expenditure बढ़ाया, तो ऐसा हो सकता है कि आपका national income 500 करोड से बढ़े, तो government expenditure बढ़ाने से उसका multiplied effect देखने को मिलता है हमें, हमारे national income पे, या हमारे national output पे, तो हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे हमारा five times, क्या है, what is five, this is our government spending multiplier, कि मैं जब government expenditure बढ़ाता हूँ, तो इससे हमारा national income कितना times बढ़ता है, यह बताता है, government spending multiplier, इसको हम लिख सकते हैं, ऐसे भी, it is same as, यह हमारे investment multiplier की तरह ही होता है, तो it is equal to one upon MPS, या one upon one minus MPC, या one upon one minus B, ठीक है, इसका भी logic में मैं जानी हो, इतना ही बतारो, next, next बात आदी बिटा, आपका क्या बता है, अगला point है taxes, taxes, तो इतना, taxes के case में भी क्या होता है बताई है, government जो है, tools of fiscal policy, तो taxes भी एक tool है, fiscal policy का, बोलता है, taxes में क्या आता है, it, it consists of changes in the government's revenue, और the rates of taxes are aimed at encouraging, और restricting the private expenditure on consumption and investment, है ना, तो इसमें government revenue कम जादा होता है, देखो, recession के समय क्या करेगा government, अगर recession है, तो economy में already aggregate demand कम है, तो government चाहेगा कि लोग ज्यादा चीजे खरीदे, ज्यादा चीजों पर खर्चा करे, तो government जो है, income tax को कम करेगा, जिससे हमारे private individuals का disposable income ज्यादा बचेगा, जिससे वो ज्यादा चीजे demand कर पाएंगे future में, और economy को recession से बा ज्यादा है, जिससे हमारे organizations, जो firm है, business sector है, उनके profits बढ़ेंगे, जिससे वो future में और investment करेंगे अपने business में, right, आगे next, फिर, फिर बेटा, inflation के समय क्या करेंगे, अब ये सब आपको क्या common sense की बाते लग रहीगे आप, क्या ये सब common sense की बाते लग रहीगे अप, inflation में क्या ह होगा, already excess demand का situation है, already excess demand का situation, इसे कम करना excess demand को, तो government या तो नए taxes लेके आ जेएगी, या existing tax rates को बढ़ा देगी, जिससे क्या होगा, लोगों के पास disposable income कम बचेगी, जिससे future में aggregate demand कम कर देगे, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान देना है, कि बहुत बार excessive taxation, excessive taxation acts as a disincentive for new investment, तो बहुत बार आप बहुत बार अगर ज्यादा tax लगा देते हैं, तो नए investment आना रुप जाते है future में, business sector बोलता है, इतना ज्यादा tax देंगे, तो मतलब क्या business करने का, यह इस country में business करों ही मत, तो इसलिए government has to be cautious about a policy of tax increase, ठीक है, and इसमें finally, इस चार्ट में जो आखरी multiplied का, तो tax multiplied भी क्या है, बोलता है, जब आप आपके taxes को बढ़ाते हैं, economy में, तो आपका equilibrium income पे क्या असर पड़ता है, national income में क्या असर पड़ता है, समझो अगर मैंने 200 करोड से taxes बढ़ा दिये, तो इससे हमारे national income पे इसका multiplied effect देखना को मिलता है, लेकिन बेटा इसका negative effect दे government expenditure बढ़ाया, तो national income बढ़ता है, government expenditure कम करूँगा, तो national income गिरता है, लेकिन बेटा taxes के case में इसका उल्टा होता है, अगर हमने taxes को बढ़ाया, तो national income कम होगा, taxes को कम किया, तो national income ज्यादा होता है, तो यहाँ पे tax के बढ़ाने से income पे multiplied effect दिखता है, लेकिन inverse way में, negative way में, तो अगर 200 करोड से आपने taxes बढ़ा दिये, तो आपका income 600 करोड से कम हो सकता है, इसका मतलब है कि 3 times हमारा है tax multiplier, समझा, tax multiplier 3 times है, कि हमारे income के बढ़ने, tax के बढ़ने से GDP या national income पे क्या आफर पढ़ता है, इसे बोलता है tax multiplier, इसका formula है change in income upon change in taxes, या इसे बोल सकते है minus B upon 1 minus B, तो अब अगर मैं tax multiplier and government spending multiplier को मिला दू, तो मुझे मिल जाता है balanced budget multiplier, क्या मिल जाता है मुझे? मुझे मिलता है balanced budget multiplier, इसका मतलब क्या है, बोलता है कि the government budget is set to be in balance, when जितना हमने tax बढ़ाया, उतना ही हमने खर्चा बढ़ाया economy में, तो when change in government expenditure is equal to change in taxes, तो हम बोलता है कि balanced budget है, और balanced budget multiplier हमेशा it is equal to 1, कैसे बोलता है balanced budget multiplier is equal to government spending multiplier plus tax multiplier, तो इसका formula था 1 upon 1 minus B, और इसका formula है minus B upon 1 minus B, तो यह हो जाता है 1 minus B upon 1 minus B, तो इसकी value आती है 1, तो बोलता है balance budget multiplier is always equal to 1, याद रखेंगे बहुत important exam के लिए, यह नया amendment आया था कुछ समय पहले, चलो, तो हमारा chart number 22 भी खतम हो गया है, अब हम आते है chart number 23 पे आ चुटे है, क्या बात है, क्या बात है 23, बस तीन charts बचे आख आपर चलो, next tool देख रहे हैं, fiscal policy का, हमने अब इदे concept tool देख लिये है, हमने अब इदे government expenditure taxes ये देख लिया है, अब हम बात कर रहे है, public debt वाले tool की, चली, ध्यान देगे, तो public debt वाले tool में बिठा क्या ओता है, प्लीज देखो, जल्दी से, तो public debt, इसमें क्या आते, चलो देखें, बोलते public debt का मतलब क्या है, बोलते है, public debt जो है, दो प्रकार के हो सकते है, या तो internal, या तो external, जब government borrow करता है, from its own people in the country, उसे internal debt बोलते है, जब government borrow करता है, from outside sources, इसे बोलते है, external debt, ठीक है, आगे, फिर बोलता है, हमारा जो है, हम, या तो market loan ले सकता है, government, या तो small savings कर सकता है, मतलब क्या, market loan मतलब क्या, जब government, जो है, when government issues treasury bills, and government securities of varying denominations and duration, which are traded in the debt market, जब government ऐसी securities issue करता है, public को, जो securities market में trade की जाती है, उसे बोलते है, market loan लेना, government security issue करेगा, तो लोग पैसा देंगे, government loan ले रहा है, लोगों से, market loan लेना, तो जब हम, जब हम, जब हम, डेट market में, जो securities trade होती है, वो securities government जब issue करता है, उसे बोलते है, market loan, क्या करना, उसे बोलते है, market loan लेना, तो government, capital projects, long term projects को finance करने के लिए, long term capital bonds issue करता है, and government, short term government expenditure के लिए, treasury bills issue करता है, ठीक है, next, small savings, मतलब क्या, this represents the public borrowings, which are not negotiable, and not bought and sold in the market, तो ऐसे securities, जो market में, जिसके trading नहीं होती, वो small savings माला loan होता है, government का, जैसे कि schemes introduced for mobilizing small savings, जैसे कि national savings certificate, government लोगों से पैसा लेता है, उसके बदे उनको national savings certificate देता है, तो ये NSC, national savings certificate जो है, ये market में इसके trading नहीं होती, तो market loan small savings, next, बोलते हैं, effect of borrowing और repayment of debt, ये सोचने वाली बात है, बहुत बड़िया बात है, जब government बिटा borrow करता है, लोगों से, तो government security देंगा, लोगों से पैसा लेंगा, तो क्या होगा, लोगों के हाथ में पैसा कम बचेगा, तो लोग जो है, future में चीज़े कम खरीद पाएंगे, तो borrowing from the public, through sale of bond and securities, curtails, मतलब क्या, restrict कम करता है, curtails the aggregate demand, and repayment of debts, अगर government ने debt को repay किया, जो security पहले issue की थी, वो पैसा repay किया लोगों को, तो लोगों के हाथ में पैसा आएंगा, तो ज्यादा चीज़े खरीद पाएंगे future में, तो repayment of debts, increases the availability of money, and it increases demand in the future, यह याद रखेंगे, बहुत conceptual चीज़े है, जबरदस चीज़े है, ठीक है, आगे, next, तो public debt वाला point होगे है, next, देखेंगे, अगला point क्या है, government budget, है ना, government budget वाला point है, क्या है, हम tools of fiscal policy पढ़ रहे है, यह चौथा tool है बटा, fiscal policy का, बोलते है, budget क्या होता है, बोलते है, budget is a statement of revenues earned from taxes, and the other sources, and expenditure made by a nation's government, है ना, तो बोलते है, जो भी net effect होता है, budget का, उसका असर पढ़ता है, पीटा, aggregate demand में, है ना, तो देखो कैसे, उते देखो, जब हमारा, जब government का, balanced budget होता है, मतलब क्या, जितना revenue उन्होंने कमाया, उतना ही वो खर्चा कर रहे हैं, लोगों पे, तो इसका कोई भी असर नहीं पढ़ता, aggregate demand में, बेटा, देखो, जो taxes होते हैं, यह क्या होते हैं, यह होते हैं, पैसा बहार जा रहा है, यह goods and services पे पैसा खर्चा नहीं हो रहा, तो taxes are leakages, and जो government expenditure होता है, यह injection होता है, इससे और goods and services पे खर्चा बढ़ता है, तो injection होता है, तो जब हमारे leakages और injection equal है, तो इसका कोई असर पढ़ेंगा ही नहीं, aggregate demand पे, next, budget surplus, मतलब की taxes हमने ज्यादा चार्च के government ने और expenditure कम किया है, तो leakage ज्यादा है, injection कम है, तो इससे aggregate demand जो है, आपका गिरेगा, negative effect आता है, इसका aggregate demand में, क्योंकि leakage ज्यादा है, injection कम है, इसलिए, और इससे बेटा आपका national debt जो है, यह reduce होता है, अगर हमारे पास revenue ज्यादा है, expenditure से, तो जो ज्यादा surplus का पैसा बचा है ना, हम उसको use करके government अपने पुराने loans को repay कर सकता है, तो budget surplus से हमारा national debt reduce होता है, समझा, आगे next, budget deficit, जब government का revenue उसके expenditure से कम होता है, मतलब leakages कम है, injection ज्यादा है, तो इससे आपका positive effect आता है aggregate demand में, और जब आप ज्यादा खर्चा करते हैं, taxes से भी ज्यादा खर्चा आप कर रहे हैं, government तो फिर क्या होगा, उनको और loan लेना पड़ेगा, revenue कम पड़ रहा है खर्चा करने लिए, तो loan लेना पड़ेगा, तो national debt बढ़ता है, budget deficit के बज़े से क्या जोड़दा summary बनाई है बताई है ना, चली, तो ये बात होगे government budget की next, अब हमें बात करनी है बेटा, क्या types of fiscal policy के अब हमें बात करनी है, ठीक है, हमारा हो गया, tools of fiscal policy यही था, 4 pointed tools of fiscal policy में क्या क्या थे, बताओ, इसमें थे आपके government expenditure, taxes, public debt and government budget, ये थे tools of fiscal policy, correct, आगे, अ अब हमें बेटा, बात करनी है, हमने ये बाते कर ली है, unit 4 में, हम chart number 24, second last chart पे है बेटा, अभी, खतम होगया, बस, चली, ध्यान देंगे, अब बात करेंगे, types of fiscal policy की, very very important, very very important, please ध्यान देंगे, yes, so types of fiscal policy, सबसे पहले क्या दिया, बताईए, expansionary fiscal policy and, आपका, contractionary fiscal policy, चली, ध Yes, तो मैं बात करूँगा सबसे बले, कि expansionary fiscal policy आप कभ यूज करते है, यह मैंने आपको समझाया था उस दिन मी, compiler series में, मैंने बुला था कि देखो, it is designed to stimulate the economy during contractionary phase, तो जब economy में contractionary phase चल रहा है, तब economy को contraction के phase से बाहर निकालने के लिए, हम expansionary fiscal policy यूज करते है तो contraction है economy में, मलब aggregate demand कम है अभी economy में, तो government को क्या करना चाहिए, government को खर्चों को बढ़ाना चाहिए, taxes को कम करना चाहिए, जिससे aggregate demand future में बढ़ सके, तो अगर government बिटा, खर्चों को बढ़ाएगा, and taxes को कम करेगा, तो इससे क्या होगा, इससे future में हमारा budget deficit भी बढ़ेगा It leads to larger government deficit and smaller budget surplus, ठीक है, आगे, बोलता है, EFP, Expansionary Fiscal Policy is resorted to close the contractionary gap in the economy, contractionary gap का मतलब क्या है, कि जब हमारे economy में, जितना aggregated demand की जरुरत थी, Full employment और resources के लिए, उससे कम हमारा aggregate demand है economy में, तो उसे contractionary gap बोलता है, और contractionary gap को close करने के लिए, हम Expansionary Fiscal Policy use करते हैं, समझा, आगे, हम contractionary fiscal policy कम use करेंगे, बोलता है, जब हमारे economy में, क्या है, inflationary phase चल रहा है, तो economy को इस inflationary phase से बाहर निकालने के लिए, हम contractionary fiscal policy की मदद लेते हैं, economy में already excess demand का situation है, तो इसको ठीक करना है, तो demand को कम करना चाहते हैं, contractionary fiscal policy में, तो हम government अपना expenditure कम करेगी, taxes को बढ़ाएगी, अगर government expenditure को कम करती है, taxes को बढ़ाती है, तो इनका surplus भी तो बढ़ेगा, तो it leads to smaller budget deficit and larger budget surplus, और ये हरकतों के वाज़े से future में aggregate demand अपना decrease होना चाहाँ हो जाएगा, ठीक है, आगे, तो contractionary fiscal policy is resorted to close the inflationary gap, inflationary gap का मतलब क्या है, कि जितना aggregate demand हमें चाहिए था, जितना aggregate demand हमें चाहिए था, full employment level of resources को अचीव करने के लिए, यह है potential aggregate demand, हमारा जो actual में aggregate demand है, वो potential aggregate demand से ज्यादा है, तो when aggregate demand rises beyond what the economy can potentially produce, by fully employing the resources, it gives rise to inflationary pressure in the economy, और इस gap को close करने के लिए, हम contractionary fiscal policy use करते हैं, I hope आपका मेटा constant बहुत अच्छे से clear हो रहा होगा यहापे, next बात करेंगे, fiscal policy for long run economic growth, बोलते हैं कि अगर आप आपके economy में long run economic growth चाहते हैं, तो सिर्फ demand side policy बनाने से नहीं चलेगा, आपको supply side policy बनाना भी जरूरी है, अरे भीया, तुम expenditure को बढ़ा रहे हो, taxes को कम कर रहे हो, इससे तो सिर्फ demand effect होगी, तो supply का क्या, तुम बस demand को ही अगर बढ़ाते जाओंगे economy में, तो supply भी तो साथ साथ बढ़ना चाहिए, क्योंकि अब supply साथ साथ नहीं बढ़ा, तो demand बढ़ जाने से long run में थोड़ी ना economic growth अचीव होगी, तो बहुत है, demand side policies, if they are unacompanied by policy stimulating aggregate supply, जो cannot produce long run growth, मतलब क्या, demand side policies के साथ, अगर supply side policies तुमने नहीं बनाई, तो आपका long run economic growth आपको नहीं मिल सकता, तो बहुत है, fiscal policies such as those involving infrastructure spending, they generally have a positive supply side effect, तो जब government infrastructure बे खर्चा करता है, तो उससे supply side काफी बढ़ता है, इससे supply काफी बढ़ता है, तो बहुत है, a well-designed tax policy that rewards innovation and entrepreneurship, without discouraging incentives, will promote private business, who wish to invest and thereby help the economy grow, तो इस प्रकार से आप tax policy design कीजिए, जो innovation को, entrepreneurship को reward भी दे, है ना, और जो है, आन क्या बताएए, जो private investment को discourage भी नहीं करना चाहिए, तो अच्छी tax policy बनानी चाहिए, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग आए business करने के लिए, और जो existing लोग है, वो discourage भी नहीं होने चाहिए business करने से, क्या है, पताएए, fiscal policy बनान लोग रफ economic growth, and finally बिटा, last chart, हैना, आखरी चाहिए लास चाहिट आफ फिस्कल पॉलिसी, हैना, हमारे इस chapter का, आखरी चाहिट बिटाएए, ठीक है, तो इसमें हमें दो चीजे पढ़ नहीं है, fiscal policies for reduction in inequalities of income and wealth, and आखरी चीज़ है पिटा, limitations of fiscal policy, बस, last chart में पिटा, आचुके हैं, प्राणाली बुरिस है, big fan of yours, blessed to have you, thank you, thank you पिटा प्राणाली, चलिए, सो बात करेंगे, I hope, I hope कि इतना, ये चाहट बनाना सफल रहा, हैना, और आपको सही में, health को इस session से, ठीक है, चलिए, सो government, जो है, inequalities of income and wealth, को reduce करने के लिए, क्या क्या कर सकता है, अपने fiscal policy में बोल रहा है, ये बहुत important है, ये question exam में आया हुआ है, तो government, fiscal policy के थूँ, कैसे reduce कर सकता है, inequality of income and wealth, तो बोलता है, government जो है, progressive direct tax system लगा सकता है, कि जो ज्यादा rich आदमी है, उससे ज्यादा tax वसूल हो, and, तो इससे क्या होगा, अपने आप equitable distribution of income, अच्छी हो सकता है, and indirect taxes can be differential, मतलब कि जो luxury goods होंगे न, जो अमीर लोग खरीते हैं luxury goods, उस पे तुम GST ज्यादा लगाना, तो अपने आप अमीर लोग, जब luxury goods खरी देंगे, तो उनको ज्यादा tax दिना पड़ेगा, और जो necessity वाले goods होंगे न, जो mass consumption के goods है, उस पे tax तुम कम लगाओ, या उस पे tax लगाओ इचमत, तो अपने आप जो poor लोग होंगे, जो low income household वाले लोग होंगे, वो अपने आप जब necessities खरी देंगे, तो उनको कम tax दिना पड़ेगा, GST के रूप में, क्या जबदस बात है, तो fiscal policy में government क्या कर सकता है, in order to ensure equitable distribution on income and wealth, बोलते हैं progressive direct tax system लेके आओ, या तो फिर आप differential indirect taxes को use करो, क्या समझागे बाद बताईए fast, ठीक है next, आगे, हाँ, फिर जो हैं यहाँ पर देखेंगे, spending programs targeted on welfare measures for the disadvantage, तो बते हैं government ऐसे कौन से spending programs कर सकता है, जिससे हमारे जो disadvantage sector होते हैं, जो deprived sector होते हैं, जो low income household वाले लोग होते हैं, उनके welfare के लिए हम क्या क्या spending programs कर सकता है, गर्मेंट ये पूछा है, तो बोगता है government क्या कर सकता है, poverty alleviation programs, मलब जिससे लोग poverty से भार आ सकता है, तो poverty alleviation programs कर सकता है, लोगों को जो priority sector है, जो deserving sector है, उनको medical care, education free, या subsidized rates पर provide कर सकता है, यहना infrastructure provide कर सकता है, उन selective basis, जो low income household वाले लोग है, उनके लिए अलग से किसी एक जगा पर पूरी building बना के दो, उस building में अलगल लोगों को घर allocate करो, ऐसा होता है, subsidized production करवाओ, जो products mass consumption के लिए है, जो product ज्यादा से ज्यादा लोग use करते हैं, अपने daily basis पे, तो उन products के production में, आप subsidy बाटो government, ताकि वो चीज़ा सस्ते में लोगों को मिल सके, public production और grant of subsidy to ensure sufficient supply of essential goods, तो लोगों के essential goods मिलने चाहिए, तो government याद तुम खुद produce करो, या जो लोग produce करते हैं, उनको subsidy बाटो, and strengthening of human capital for enhancing employability, लोगों में तुम skills develop करके दे दो, तो इससे क्या होगा, उनकी employability अपने आप बढ़ेगी, अपने आप उनके jobs ज्यादा बढ़ेगे, ठीक है, समझाएं का बढ़े बताईगे, आगे next, फिर बात करेंगे last, last time last देखेंगे, आखरी चीज है लास्ट, लास्ट है लास्ट चीज है, क्या बताईए है हमका, limitations of fiscal policy, तो सबसे पहले बढ़े, पहली बात तो बतादू, ये तीनों ही limitation है, ठीक है, अच्छा, और यहां पर crowding out, वो तो उस पे तो अलग से ही सवार आता है, crowding out पे तो अलग से ही सवार आता है, ठीक है, तो सबसे बले देखेंगे, limitation of fiscal policy, बोलते हैं कि fiscal policy में अलग-अलग तरीके के lags देखने को मिलते हैं, क्या, बोलते हैं, सबसे मिले तो हमें recognition lag मिलता है, मतलब क्या, हमें बहुत बार यह समझ में नहीं आता, कि कब हमें policy change करने चाहिए, तो कब policy change करने की जरुवत है, यह need को recognize करने में समय लग जाता है, recognition lag, this is one of the limitation of fiscal policy, then है decision lag, delays in deciding on the most appropriate policy, हमने decide कर लिया, कि economy में aggregate demand बहुत बढ़ चुका है, इसलिए inflation आ रहा है, तो इससे related policy बनाना है, यह हमने recognize कर लिया, बट अब हमें यह नहीं समझ रहा है, कि हमें जो है taxes को कम करना चाहिए, sorry, taxes को बढ़ाना चाहिए, जिससे demand कम हो, अगर taxes को बढ़ाना है, तो कौन से tax को बढ़ाए, कौन से product पे GST को बढ़ाए, क्या government expenditure को कम करना चाहिए, तो कहां कहां पे expenditure कम करे, यह सोचने में, decide करने में time लग जाता है, तो decision lag, फिर अगर समझो, हमने decision ले लिया, अब हमारी policy को implement करने में time लग जाता है, law में changes करने को time लग जाता है, implementation lag and then हमने हमने recognize कर लिये need, हमने decide कर लिया, क्या policy बना ली है, हमने उस policy को implement कर दिया, लेकिन समझो बटा, आपने taxes को बढ़ा दिया, तो क्या इसका तुरंथ effect दिखेंगा क्या economy में मैगी नूडल्स बना रहे हैं कि दो मिर्ट में एकदम से वो नूडल्स है ना क्या हो जाएंगे मस्तर ना soft soft हो जाएंगे और नूडल बन जाएंगे ऐसा होता क्या, ये क्या मैगी नूडल्स थोड़े ना मना रहे है, taxes बढ़ाएंगे तो एकदम से inflation ठीक हो जाएंगा क्या नहीं, एकदम से ठीक नहीं होता तो outcome of a policy are not visible for some time तो impact lag, बहुत policy को लागू करने के बाद उसका impact देखने बेशाएंगे समझता है impact lag, समझा क्या आगे next, फिर बात आती विटा और क्या other limitations है बोलते हैं, बहुत बार bad timing हो जाती है है ना, तो हमने सोचा था कि देखो या, हमारी economy में ना contraction चल रहा था हम कब से सोच रहे थे, कि ऐसी policy बनाते हैं, जिससे aggregate demand हमारी बढ़ सके तो हमने लगा, ओके, हम expansionary fiscal policy यूज़ करते हैं बट जब तक हमने इस policy को लागू किया, तब तक पता चला कि already हमारी economy recovery के phase में थी अरे भाइसा, तो bad timing हो जाती है बहुत बार, यहना policy को initiate करने में ही timing गलत हो जाती है, difficulties in instantaneously changing government spending and taxation policy बोले हमको expansionary fiscal policy करना है तो यार, MVCET में तो पढ़ा है EFF में, कि यार क्या बताओ government expenditure को बढ़ा दो taxes को कम कर दो, अरे भाइया यह पढ़ना तो आसान है real life में कहा कहा पे खर्चा कम करूँ कौनसा कौनसा tax कम करूँ यह सोचने में टाइम लगता और इसको क्या तुनद थोड़ीना change कर सकते हैं मज़ा थोड़ीना है इसके लिए government का approval लेना पड़ेगा अलग-लग process के follow करना पड़ेगा तब जाके चीजों होती है तो difficulties in instantaneously changing the expenditure and taxation policies बहुत बार क्या होता है हमने मुला यार, economy में बहुत expansion है जिसके वज़े से inflationary effect आ रहा है government खर्चा कम करो अरे भाया खर्चा कम करो बट कुछ ऐसे sectors होते हैं जहां पर आप खर्चा कम करी नहीं सकते जैसे कि defense ऐसा थोड़ी ना बोलेगी कि आधि मिलिटरी को आप दे दो है ना चुट्टी दे थोड़ी सामिक लिए इसा थोड़ी होता है वह तो बहुत important चीज है हमारे country के लिए तो हम defense में खर्चा कम करी नहीं सकते हैं हम ऐसे बहुत ज़्यादा huge capital projects होते हैं जैसे metro ये capital project है बहुत बड़ा amount involved in metro बनाने में गवर्मेंट ने बुला expenditure को कम करना है तो क्या metro को आदा अधुरा छोड़ देंगे क्या तो huge capital projects को midway में छोड़ना possible नहीं होता है बहुत बाद difficulties in forecasting when period of inflation and deflation was setting जाना कब inflation आएगा कब deflation आएगा ये exact तरीके से forecast करना difficult हो जाता है conflict between different objectives of fiscal policy हमने सोचा expansionary fiscal policy ले गाएंगे पर पता चला expansionary fiscal policy से contraction तो ठीव हो गया बड़ अब inflation का problem आगया अरे भाई साहा क्या जोड़ा रहा है है ना next certain fiscal measures will cause disincentive बोले तुमने taxes बढ़ा दिया तो this में also act as a disincentive for the existing business organizations और वो future में investment कम कर देंगे है ना and finally बटा आगे final last देखें जली से crowding out effect इस पर तो इतनी बार सवाल आ चुका है कि मैं आपको क्या बताओ इस पर तो इतनी बार सवाल आ चुका है कि मैं आपको क्या ही बताओ भाया जी very very important है ना तो देखो मैंने यहाँ पर बहुत अच्छे से इस चीज़ को आप इसका स्ट्रीशोड भी ले सकते है ठीके crowding out को मैंने बहुत अच्छे से explain किया यहाँ पर है है ना देखो सुनो बात ध्यांस से कुछ आउफ्यसिस्ट इंस्ट्रीट का मैंने लैंग्वज लिया है कुछ मैंने एंड के initially देखो देखो क्या होता है ड्यूरिंग रिसेशन का समय चाल रहा था ठीके तो government बोलता कि हमें expansionary fiscal policy को resort करना चाहिए उसको यूज करना चाहिए जिससे रिसेशन से एकनों भी बाहर आ सकती है करेक्ट तो हमने बुला कि हमें जो है ना government expenditure को increase करना चाहिए अब government expenditure को increase करने के लिए पैसा लगेंगा पैसा कहां से लाए तो बोले देखो आपके बास जो taxes है ना government वो taxes वाला पैसा यूज कर लो पर अगर that if the taxes are not sufficient for the increased spending तो government फिर क्या करेंगा तो बोलता है government को अगर फिर भी खर्चा करना है तो अब उन्हें borrow करना पड़ेगा markets so the government will increase its spending by borrowing from the loanable funds from the market अब जब government बेटा इतने बड़े amount का loan लेता है market में तो market में जो है loans का demand दनादन बढ़ जाता है क्योंकि बहुत बड़ा amount चाहिए government को loan के लिए तो demand बढ़ जाता है पर supply तो limited होता है इसका तो धीरे-धीरे loans के cases में exceed करना चालू कर देता है क्योंकि government को बहुत बड़े amount को loan चाहिए पैसा चाहिए तब जाकि वो government खर्चा करतागा economy में economy को recession से बाहर निकाल पाएगा बट जब loans का demand supply से exceed करना चालू कर देता है तो loans का interest rate market में बढ़ जाता है अब जो हमारे private participants होते हैं जो private firms होते हैं जो private sector वाले लोग होते हैं वो अपने business करने के लिए जब loan लेने जाते हैं तो उनको पता चलता है कि अब उन्हें ज्यादा interest rate पे loan लेना पड़ेगा तो उनको लगता है यहार यह क्या बात वहीं इतना ज्यादा interest जान दो मैं अभी पैसा नहीं लेता अभी investment नहीं करता business में मतलब की government की इस fiscal policy के वज़े से private sector जो है वो loan नहीं ले पारा बहार से क्योंकि उनको loan ज्यादा interest rate में मिल रहा है तो private participants अपने business में future में investment कम कर देते हैं future में production और कम हो जाता है अरे यार हमने ये expansionary fiscal policy government ने क्यों use की क्योंकि economy में already demand कम था already production कम था तो इस production को बढ़ाने के लिए इस aggregate demand को बढ़ाने के लिए ही तो हमने loan मगर लिया था पर उस loan लेने के वज़े से interest rates बढ़ गए जिससे अब private participants loan नहीं ले रहे हैं और future में production कम कर रहे हैं मतलब की government जो अपनी हरकतों के वज़े से production government जो है expansionary fiscal policy से जितना हमारा production बढ़ने वाला था exactly उतना ही production private sector वाले कम कर देते हैं मतलब की देखो इसके लिए शब देखो क्या इसके लिए शब देखो क्या लिखा है fiscal policy becomes ineffective as the decline in the private spending partially और completely offsets the expansion in demand resulting from increase in government expenditure government expenditure के बढ़ने से जो demand बढ़ने वाली थी वो offset हो जाती है private sector के कम investment करने के वज़े से thus crowding outcome अचलब क्या है an increase in the size of government spending during recession will crowd out the private spending in the economy and it will lead to reduction in the economy's ability to self-correct from the recession तो अगर private sector ही production कम कर देगा तो अपना economy बाहर नहीं निकल पाएंगी किस से हमारे recession से तो हम crowding out को क्या बोलते हैं crowding out effect को बोलते हैं ineffective fiscal policy का example आपको question आ सकता है write a short note on ineffective fiscal policy मतलब क्या वो crowding out effect की बात पुछ रहा है आपको ठीक है and this leads to it leads to it possibly reduces the economy's prospect of long run economic growth तो है क्या है crowding out effect ठीक है तो यहां पे हम क्या कर रहे हैं बेटा बोलो यहां पे जो हम हमारे आज के session को खतम करते हैं I hope कि आपको बेटा आया होगा मजा पूरे 25 charts में इसको पढ़ा है इस chapter को ठीक है मुझे अभी भी याद हमने plus classes में इसमें काफी साथा समय लगा था around मुझे यादे 14-15 hours कुछ लगा थे detail में पढ़ने के लिए पर यहां पे पूरे chapter को हमने अच्छे से detail में पूरा revise का लिए ठीक है So I hope कि आपको मजा आओगा मुझे से पढ़के and जो है आप क्या कर सकते हैं हमारे batches को जोइन कर सकते हैं हमारे नया batch हारे गुरूप दूगा तो अगर आपको मुझे से बढ़के सही में अच्छा लगा है तो आप उमने दोस्तों को बताईए उनको बली क्यों एक आगरता टूप यह batch को जोइन करे नवेंबर 22 नवेंबर 22 एक्जाम के सीए इंटर नंवर 22 के लिए स्टार्ट होड़ा है जून से बैस स्टार्ट हो रहा है मैं मंडे टू तूसदेस में आने वाला हूं ढाई बचे सा अज़े-चार बचे आपको fm efs पढ़ाने करेक्ट चली तो हमने अभी क्या कर लिया है आपका बता देता हूं ठीक है जले तो अगर मैं आपको बताओ bit.ly.s.mv.academy देखो इस लिंक पर आपको जाना है यहां पर आपको नीचे टाब्स दिखेंगे फाउंडेशन इंटर सब्सक्रिप्शन लिंक फाउंडेशन इंटर तो इंटर वाले टैप पे जाना यहां में देखो मैंने क्या क्या आपको करवा दिया है प्लीज ध्याद देगे हमारा EFF का compiler series यह पूरा complete हो चुका है इसमें हर एक chapter के पास्चर exam questions मैंने करवा दिया है ठीक है आगे next हां उसके बाद जो है येस उसके बाद जो है बिटा हमने आपको EFF का full revision करवा है chapter 1 का chapter 4 का और अब chapter 2 का भी करवा दिया है chapter 3 के लिए देखेंगे हम क्या कर सकते है ठीक है then FM की बात करेंगे FM मैं अभी हमारा compiler series चल रहा है daily मैं इसमें आता हूँ सुबह 8.30 बजे और 3.30 बजे तो कल भी हमारा 8.30 बजे साड़े 3.30 बजे session है FM compiler series का ज़रूर इसमा आईए chapter 10 हमारा कल खतम हो जाएगा ठीक है then मैंने FM chapter 4 and 5 का भी full revision एक ही वीडियो में लिया था chapter 1 का revision लिया है chapter 6 का revision लिया है यह आप देख सकता है ठीक है यह सारी चीजों के classes की links आपको इस एक link मिल जाती है जो है bit.ly slash mb sirunacademy ठीक है so यह है बटा वो link कहा गई को टेक लिए रे अच्छा इसमें नहीं चल रोग कोई बात ने तो यह link है याद रखेंगे कोई भी browser पर जाके आप इससे search करके देख सकते है so thank you guys yes and अब जो है कल आप साड़े आठ बजए आएंगे इस youtube channel के लाइफ and साड़े तीन बजए ठीक है तो कल हम FM chapter 10 खतम कर देंगे FM chapter 10 के मैं अभी आपको PYQ तो हो गए है खतम MTP के सवाल अब करवाऊंगा आपको कब बताएए कल सुभह साड़े अबज़े साड़े तीन बज़े इस ही youtube channel पर ठीक है so thank you so much guys and अगर आपको मुझसे बढ़के अच्छा लगा है तो अनक्याडमी का subscription आप जबी भी लेंगे तो MV sir code को use करना subscription लेते वक्त तो आपको additional discounts बन जाएंगे ठीक है so like करे, share करे, subscribe करे चैनल को जरूर comment करके बताना आपको मुझसे बढ़के कैसे लगना है thanks so much bye bye and good night